आज की इस कक्षा में आपका चैप्टर 13 जिसका नाम है प्रोबैबिलिटी शुरू कर रहे हैं और मैं प्रोबैबिलिटी में बिटा मैं आपको सबसे पहले कुछ ग्यारवी कक्षा की बाते आप लोगों को याद कराना चाहूंगा जब आपबोलते हैं प्रोबैबिलिटी तो प्रोबैबिलिटी पिटा आप कह सखते है कि किसी भी event के होने के chances Chances हम कह सकते है एकसपेक्टेशन हम यहाँ पे कह सकते है The chances of occurrence of an event This is probability किसी भी घटना के घटित होने की समभावना प्रायक्ता है ठीक है अब इस probability के बारे में आप लोगों ने पढ़ रखा है कि अगर मालो अच्छा probability की बाद में करते हैं यह बताईए क्या आप लोगों को मालूम है बिटा random experiment क्या आप इस शब्द से परिचित है random experiment random experiment प्रारंब करें सर रैंडम experiment सो बटा यहां पर आप कह सेखते हैं कि ऐसा कोई भी experiment ऐसा कोई भी experiment जिसमें more than one possible outcomes है सबसे पहले तो बटा more than one possible outcomes टिक है and जो final result है final result जो main result आएगा किसी भी experiment को perform करके so जो final result होगा cannot be cannot be predicted यह बाद ठीक है बच्चों अलब ऐसा नहीं होगा कि किसी बाबा की भावशिवानी हां की हां जी तुम अगर dice को fake होगे तो six ही आएगा भाई अगर six ही आ रहा है तो उसको random experiment नहीं हो सकते भाई ठीक है ना बच्चे सो वो random experiment नहीं है मैं बोलू कि coin को toss करेंगे तो आप बोलेंगे head भी आ सकता है tail भी आ सकता है लेकिन अगर मैं एक्दम शौहरों की बोलरों कि head ही आएगा सिक्के में तो समझ जा वेटा उस सिक्के में कोई गढ़वड है वो हमारे लिए situation में वो random experiment नहीं है ठीक है अच्छा यहां पर यह जो शब्त आरा outcomes outcomes का मतलब क्या है आउटकम्स का मतलब यहां पर यहां पर हम कह सकते हैं possible possible results जब भी कोई experiment आप perform करते हैं तो result क्या-क्या मिल सकते हैं क्या-क्या result यहां पर मिल सकते हैं वो हमारे लिए क्या है वो है outcomes ठीक है बच्चे फिर events की हम बात करते हैं क्या आप लोगों को याद है events event क्या था event event के बारे में आप लोग बोला करते थे कि यह होते हैं क्या यह हमारे होते हैं subset of subset of sample space sample space के जो भी subset है उन subsets को हम लोग event बोलते थे फिर आपके मने में आएगा कि sample space क्या चीज़ है तो sample space के बारे में आप लोग बोला करते थे कि collection collection of collection of all possible outcomes जितने भी possible outcomes होते हैं उसका जो collection है उससे जो set बनेगा उस set को हम बोलेंगे sample space उस sample space की जो subset होते हैं उन्हें बोलते हैं event उन्हीं events में जैसे मैं आप से बोलूँ कि a coin is tossed once एक सिक्के को एक बार उछाला जाए तो आप क्या बोलेंगे कि head भी आ सकता है tail भी आ सकता है their possible results their outcomes ओके बीटा इसको अगर एक set के अंदर बन कर दिया जाएं तब ही हमारे लिए बन जाता है sample space sample space बन गया अब मैं आप से बोलूँ कि इसके subsets क्या क्या होंगे subsets तो आप बोलेंगे एक subset हमारा होगा head एक होगा tail एक होगा खाली और एक होगा ht तो यह जितने भी subset है बिटा यहीं हमारे लिए होती है events यहीं हमारे लिए होती है empty event कह सकते है impossible event कह सकते है impossible event और जो impossible event है उसकी probability 0 होती है ठीक है अच्छा यहाँ पर इस वाली event के आप बात करें मिटा तो यह जो event है जब भी कभी कोई event equal to क्या बन जाती है equal to a sample space बन जाती है जब भी कभी कोई event sample space के ही equal आजाए sample space के equal आजाए तो भाई उस तरह की event को बोला जाता है shore event जो होना ही होना है confirm होना है ठीक ही एक dice को फेकूंगा ना तो पक्का 7 से छोटा number आएगा बोलो भाई शौर इवेंट है की नहीं है मानते हो की नहीं मानते हो साथ से छोड़ा नंबर यानी 123456 इसने तो एकदम sample space की बराबरी कर दी मानते हो मेरे बाईयों या नहीं मानते हो यस तर मानते हैं बिलकुल अच्छा कुछ इवेंट ऐसे होती है जो होती है elementary event elementary event अर्थात simple event के नाम से भी इनको जाना जाता है सर इनकी परिभाशा क्या है परिभाशा भाई ये है they have more than one element more than one element they have only one element ये मैंने क्या लिख दिया है they have only one element only in में केवल एक ही element होता है सर एक बार back page दिखा तो वो net issue हो गया था back page पर तो बटा कुछ भी नहीं है back page पर तो मेरी बहना कुछ भी नहीं है मैंने कुछ भी नहीं बताया है अभी तक तो ठीक है महाँ पर मैंने random experiment के बारे भी बताया कि ऐसा experiment जिसमें एक से ज़्यादा possible outcomes होते हैं और जिसका final result हम पहले से ही हम predict नहीं कर सकते हैं तो this is random experiment outcomes का मनलब possible results event का मनलब subset of sample space और sample space का मनलब collection of all possible outcomes okay sir फिर मैं आपको बता रहा था sample space के बारे में तो बच्चे मैंने एक experiment बोला कि a coin is tossed once सिक्के को एक बार उच्छाला तो head भी आएगा tail भी आएगा इन दोनों को set के अंदर बंद करते हैं तो ये जो चीज है ये जो set है इस set को हम बोला करते हैं sample space this is sample space अब इसके subset क्या बनेंगे तो आप बलेंगे H भी बनेगा T भी बनेगा खाली set empty set भी बनेगा और H, T वो पूरा उसकी भी बराबरी करेगा सो बच्चे यहाँ पर क्या था यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि इस H में इस T में इस E1 में इस E2 में सिर्फ एक एक element है इन्हें elementary event या फिर simple event के नाम से जानते है इसके अंदर एक भी element नहीं है इसको empty event या फिर impossible event के नाम से जानते है इसके अंदर ये जो event है इसके अंदर H, T ये दोनों element आगए तो ये जो ये वाले जो event है बेटा ये sample space की बराबरी कर रहा तो इस तरह की event को शौर event बोलते है फिर मैंने एक शब्द बड़ा गलती से निगाल दिया था अपने मुझ से compound event इसको हम compound event भी बोल सकते है एक ऐसी event which has which has more than one element which has more than one element ठीक है अच्चे आप देशिकते हैं इसमें बताओ एक से ज़्याद़ element है की निए बच्चों एक से ज़्याद़ element तो यह जो event है इसको हम क्या बोल सकते हैं this is compound event तो यह बताओ compound event आप लोग को कुस समझ में आया कि कैसी event को हम compound event बोला करेंगे बोलो बाई यह ठीक है यह एक बार repeat कर देजे एक बार repeat कर देता हूँ मैं बोलता हूँ बिटा आपसे a dice is thrown once बताओ dice को ठोड़ो करोगे तो sample space बनेगा 1,2,3,4,5,6 मैं आपसे एक event बोलता हूँ e even prime even prime बोला बिटा मैंने तो आप समझ जाओगे 2 मैं बोलता हूँ odd prime आप समझ जाओगे 3 and 5 मैं बोलता हूँ even number तो आप समझ जाओगे 2,4,6 मैं आपसे बोलता हूँ less than 7 आप समझ जाओगे 1,2,3,4,5 and 6 अब देखो बिटा बताओ बई क्या इसको हम simple event बोल सकते हैं बच्चो क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही element है इन दोनों को बिटा हम देख सकते हैं ध्यान से हम इसको कह सकते हैं compound event compound क्यों क्योंकि यहाँ पर एक से जाद़ element है compound event ये भी है ये भी compound event है बच्चों ठीक है compound event ये भी है ये भी है ये ये भी है क्योंकि इन में एक से जाद़ element है पर ये वाली जो event है इसको मैं शौर event भी कह सकता हूँ बोला भाई मानते हो कि नहीं मानते हो आप क्लियर रहा भाई mutually exclusive events कौन बच्छा बताएगा mutually exclusive events mutually exclusive events किसी को याद है वंचिकार आईजा कहा है यार कितर रही है क्या होती है में उचली exclusive event इवेंट इसमें दो इवेंट इसमें कुछ भी कावन कामन ना मतलब याई intersection भी फायो बच्छे two or more event if two or more events are mutually exclusive if their intersection is empty set बच्छों ध्यान से देखिएगा यह हमारा universal है और याद रखिए probability में हम universal sample space को बोला करते हैं एक event है e1 एक event है e2 इन दोनों में कुछ भी common नहीं है भाई इन दोनों में कुछ भी common अभी याँ पर नहीं है तो common नहीं है वाई common है 5 यह क्या है यह है mutually exclusive events यहाँ बरिश्या जो ग्यारवी में मुझसे पढ़े होंगे आप लोगको मैंने शाहत बताया होगा selection of one selection of one results rejection of others rejection of others अधिकर भाई बासु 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 नहीं है बच्चों यहाँ पर हाँ selection of one results rejection of others देख अक्षे भाई एक्षे यह यह अग्षे साहा जो है बड़े सब्सक्राइब क्या बना चाहते हो कि अब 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 आपके माता-पिता बोल रहे हैं कि अब यहां पर लाइन ही लगिए लाइन है ठीके जी किसकी गड़कियों की समझभारा बात को अब बता भाई क्या सबसे एक साथी कर लेगा क्या नो सब्सक्राइब करेगा तो वह सब क्या हो जाएंगी इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्या हो जाएंगी एक बार में तो सब सेलेक्ट नहीं हो सकता ना वाई यह जो सिच्वेशन है यह है दीदी भी रहेगी तिरनमूर कॉंग्रेस वाली आमाधी पार्टन मंत्री ठीके जी और हमारे मोधी जी भी रहेंगे राहूल जी भी रहेंगे ठीके जी राहूल जी पर क्लिक करूंगा तो बागी सब अरे बाप रहें बहुत बढ़या सब गए बड़ा फिर खतम ठीके ना फिर वापर आलू सोना निगलेगा बड़ा फिर ठीके ठीक अशी ने बड़ा जाए तो वही जीन किसी एक को सेलेट किया तो बागी सब रिजेक्ट और मैज की वाश्चा में इसको क्या बोलेंगे कि इंका जो intersection है, वो क्या है, वो है 5, कोई दिक्कत वाली बात है, आगे बड़ा जाएं, ओकी बटा, सो यह होता है, mutually exclusive, ऐसी बच्छे, एक चीज आती है, mutually exhaustive, mutually exhaustive, mutually exhaustive events, यहाँ पर क्या होता है, mutually exhaustive की जब हम बात करते हैं, तो इधर देखो क्या है, two or more sets, two or more sets, are mutually exhaustive, if their union is sample space, उनका जो union है, वो क्या होना चीए, वो sample space हो जाना चीए, जैसे, मेरे दोस्त, क्या नाम है, अक्षिस साह, अक्षिस साह, यस सै, मैं आप से खोथ, चला अक्षिस साहा तू रहने, वंशिकर अराईजा, आपके माधी मसे पूरी क्लास को समझा रहे हैं, वंशिकर अराईजा, धसिरोधी पालती है गिए झालाग्रेस और समाजवाधी तो आद राजना हो अब यह दीदी पुलने मपना लग जाने कि हाँ यह पर ुकर कुछ और भी लिखते हो ठीके नहीं together देखएगा अरेज भीस बहुत भांड़ेगे बश्य एक दू के अब बच्चर मैं आप से बहुत हूं एक सेट में बटा मैंने लिख दिया ए ए पी बी जे पी, एक सेट में मैंने लिख दिया, कांग्रेस और एस बी, और एक सेट में मैंने लिख दिया, आर जे डी, इतना ही लिख दिया बढ़ा हम ने, ठीक है, अब बताओ, क्या इन सब को मिला लू, तो क्या यह सेंपल स्पेस की बराबरी कर रहा है, बच्छे, बोलो भाई, य सेटी भी लिख देता हूँ, अब बताओ, क्या पोरे सेंपल स्पेस की बराबरी कर रहा है कि नहीं कर रहा है, अब अगर यूनियन करके, अगर यूनियन करके सेंपल स्पेस बन जाता है, तो समझाओ क्या है, वो mutually exhaustive है, यूनियन में कोई भी एक बंदा भी छूटना नहीं है, यूनियन करके यह सब चीजे कवर हो जाने चाहिए, इतना याद रहेगा भाई, इतना याद रहेगा, यह concept जब मैं आपको 13.3 base serum समझाओंगा, तो वहां पर इसकी जरुत पड़ेगी, चले, यह आप लोगों को समझे में आ चुका है, अब बढ़ेगे आगे आगे तर सब्सक्राइब, यह एक कांगरेशन है हमारे, ठीक है, बढ़े आगे बढ़े, यह सर, आपका फिपरेट पार्टी भी जाइए, इसलिए, वो हसाते है, बढ़ी है ना वो फेवरेट है मेरे हो, रावल गांधी जी जो है ना वो फेवरेट है बढ़ेट है, ठीक है, अब अलगले एक्षिन मेरे मैंने अलगला पार्टीस को में वोट कर रहा वाई ठीक है तो वह जीदा यार चलेंगे बढ़ेंगants आगे बढ़ते हैं तो अब ऐसा है ना इतना हम लोगों को यहां तक हमने बारवी क्लास की अब हम बात करेंगे हैं आप बारवी क्लास की जनरली विटा अगर आपसे बोला जाएं कि किसी event की probability निकाल नहीं है कोई event है e तो आप क्या देखते हों कि total तोटल फेंवल ओट लैंड एफार ऑपशिबग्ड में और डिनॉमिनेटर में टोटल नमर और पॉसिबल और फॉसिबल आपकोंस किणमें बच्चोँ, यही है ऐख जैसना विदुखते हैं दंगितित अबपा किए यह ने में जिनम और प्च Maar यहिए बाज आपकी वीडियो सही नहीं आ रही है जाले ओके ठीक है आपकी अब ऐसा है न यहाँ पर आपने क्लास 11 पर पढ़ाता कि जैसे कर मैं बोलू कि एक सेट है एक सेट है बी ठीक है मैं आपसे बोलू कि इस पूरे युनिवर्सल के अंदर कुल मला के मालूब 50 लोग हैं एके अंदर 30 लोग हैं और बी के अंदर 15 लोग हैं ठीक है बच्चे सो आपसे पूछ लिया जाएं कि बता बाई एकी प्रोबैबिटी क्या बोलोगे तो उस सिच्वेशन में आप लोग एकी प्रोबैबिटी क्या बोलोगे तो आप लोग जवाब देते हो अगर हमको एकी प् है 30 और यूनिवर्सल में हमारे एलेमेंट है 50 आप सिंपली इसमें 3 by 5 बोल रहते हैं तो यही तरीका होता है अच्छे एक चीज में आप लोग को पता ना भूल जा यार ज़र वह चीज में देख लो फैसे आती है आप लोग को चीज आपको यह मालूम है ना बिटा कि A और B क मतलब क्या होता है जब और आये तो समझाना यूनियन तो यहां इसको फाइंड करने के लिए A में प्लस करते हैं B और माइनस कर देते हैं A इंडिसेक्शन B यह अगर सबको मालूम है तो ठेंगा दिखा कर अब आप लोग बता सकते हैं यह सर मालूम है ठेंगा दिखा कर और इसका वेंड डाइग्राम कुछ इस तरह सिवा करता है कि यह A है यह हमारा B है और वो इससा यह हमारा हो जाता है हमारा A union B यह बाटीक है ना यह बाटीक है बच्छो यह है A union B ऐसे क्या होता है माइनस होगा माइनस होगा माइनस होगा माइनस होगा यह बिल्कुल ऐसी बीटा अगर हमारे पास आ जाए A and B यहां पर रहेगा A intersection B इसके लिए प्लूमला है A में प्लस करेंगे B और यहां से माइनस कर लेते हैं A union B बता भाई अरित्रो क्या अब सही है की नहीं है जलसी ब और यह इसा जो दोन में common है भाई ठीक है ना यह सेंबल स्पेस है अरित्रो सही है यह से अरित्रो या तेरे से बहुत टाइम से बात नहीं करी हमने यार हाथ से यह तो बहुत गलत बात हो गई ना चल्ड़ा आज तेरे से बात करेंगे फिर अ यह बट नॉट बी यहां भी क बोलते हैं इससे A intersection B का compliment भी बोलते हैं और इसको find करने के लिए formula होता है A minus A intersection B या फिर A union B minus में B arrow डागरम के तुरू अगरे बटा एक बार में आप लोग को बताऊं तो शयाद आपको ज्यादा बढ़िया से समझ में आएगा यह A है यह B है हमीची यह A but not B वो हिस्सा जो A चैने जो जो A में आता हो अब इसको find करना है तो तरीका क्या है पूरे A में से हम इस intersection को कर देंगे minus पूरे A मेंसे हम इस interaction को कर देंगे माइनस अरित्रो सही है ये सर्ट या फिर पूरे यूनियन में से क्यों ना हम इस बी को अड़ा दे यूनियन में से तब भी पिट हमें वही मिलेगा यह ठीक है रोस्त ये सर्ट अब एसी इसमें आता बिटा नाइदर ए नौर बी कुछ ना लिका हो वे तो मानके चलते हैं बीच में एंड है नाइदर एंड नौर बी ओके ऑर के लिए एंड के लिए है और के लिए हैं यूनियन ठीक है भाई अब अगर आपने लेवन अपने पड़ा होगा तो आपको याद होगा यह चीज है यह एक्च्वल में एंड बी का कॉंपलिमेंट है और इसको फाइंट करना है तो पहले तो इसका ऐरो डाग्राम देखो क इसका यह A है और वह इसा जो ना तो A में है ना ही B में है फो इंके बाहर है है अरी आरितावच अंदिख रहा है ये से क्थे दिक्कत नहीं हो ही ना माइकुन करने में नो से बाद आदे कोई दिक्कत है तो इसको फाइंड करना है तो वन में से माइनस कर दो इस पूरे सेंपल स्पेस की प्रोवैबिटी वन होती है वन में से आप इस यूनियन को हटा दो वही तो आप लोगों को यह मिल जाएगा अब जैसे हमने यह किया है दोस्त जैसे हमारे पास है नाइधर ए नौर भी इसमें हमारे पर आजाता है नौट ए और नौट भी नौट ए और नौट भी इस पार यहां पे उनियन है तो वन में से यूनियन मैनस कर दिया करेंगे इसका भी अगर मैं आपको एरो डियाग्रम बताओ बाओ तो बच्चे intersection को छोड़ दो बस बाई सब ले बाई रित्रो सही है ये सै वान में से इस intersection को अड़ा दो बाई जो भी बाट बच गया वो not a और not b है ते ये बट not b वालो concept नहीं समझाया a but not b वाला समझ में नहीं आया नहीं देख मेरे दोस्त a but not b की जब हम बात करते हैं तो इसका मलब होता है a के वो element जो b में नहीं देख वाई ये पूरा a है हाँ बट इसका कुछ इसा b के आपास भी है b के आपास भी है इसको छोड़ दे तो जो रह गया वो a not a but not b है इसको a minus b से भी रिप्रेजेंट करते हैं इसको a intersection b complement से भी रिप्रेजेंट करते हैं और इसको find करने के लिए हम इस पूरे a में से उस हिस्से को अटा देते हैं जो b के आपास भी है तो common वाला party तो जो जो आपास है ना हां तो उसको अटाब माई सकते हैं तो फिलाल विड़ा मैं आप आ जाता हूं यहां पर यह इतनी चीज़ें भी आप लोग को याद रखनी भाई यह जितने भी इसा फॉर में जो आपके काम आने वाले भाई यह ज़रूर याद रखिएगा आप देखो भाई यह ऐसा है ना आप बच्चे मैं आपको बता रहा था कि अगर मान लो एक ही probability निकालनी है तो आप यह देखते हो कि ए में elements कितने हैं बना पॉसिबल elements जो है ए में कितने हैं और total यूनिवर्सल में कितने elements क्योंकि A की probability निकालनी थी तो आपने यह देखा कि A में कितने elements हैं और यूनिवर्सल में कितने elements हैं अगर मैं बोलू अगर मैं बोलू A और B के intersection की probability बताओ तो आप बोलोगे intersection तो यह हैं तो intersection में कितने element हैं नमबर ओफ elements in intersection divided by यूनिवर्सल में कितने element हैं वंशी का है रायजा यह बात सही है हाँ जी सर्थ इस पर कोई दिक्कत तो नहीं है ना मैं नहीं सर्थ अब देख मेरी मैं अब देख मेरी मैं एन लिखेंगे एन पी तो यह लिखाई है उसकी probability निकालने कैसे निकाल लेगा अच्छा अच्छा में तो ठीक है चले आगे बढ़ें ओके अरित्रो ये सर्थ कैसा भाई बहुत अच्छे है सर्थ बहुत अच्छे है अब अरित्रो ऐसा है ना हम एक बात आपसे बोलना चाहते हैं क्या आपने कंडिशन शम्द सुनाय कभी हाँ सर्थ और कंडिशनल प्रुबैबिल्टी में कंडिशन लगाती जाएगे बिटाव ये क्लास 12 का टॉपिक है भाई हमारी 13.1, 13.2 और 13.3 वो इस पर बेस्ट है भाई कंडिशनल प्रुबैबिल्टी बच्चे अब तक हम लोग जब बोलते थे पी ए फाइंट करो तो यहां पर हम क्या बोलते थे कि तू फाइंड था अब हमें बोलेगा ए वाई बी की प्रुबैबिल्टी गणाओ तो इसका मीनिंग क्या है पहले वो देखो प्रुबैबिल्टी ओफ ए तो फाइंड प्रुबैबिल्टी ओफ ए वेर इवेंट बी है अल्रेडी अकड़ क्या मतलब है इसका अरे तो रहो क्या मतलब है इसका बी हो चुका है और उसके बाद ये को होना है बी हो चुका है और अब हम चाहते कि ए हो और उस ए के होने के ही चांसिस अब हम लोग यहां पर फाइंड करना चाहरे हैं find the probability of a when where event b has already occurred ठीक है यह ऐसे ना बोलकर बाई ऐसे क्या बोल सकता है to find the probability of a where event b is given ठीक है या फिर probability of a with respect to event b यह तीनों ही तेरी की से बड़ी चीज हमारे सामने आ सकती है और पी a by b probability of a by b निगालने के लिए simple सा एक फॉर्मला है बाई simple सा फॉर्मला क्या है ए और बी का intersection ए और बी का intersection ओके और अपॉन में probability of b अपॉन में probability of b ठीक है बच्चे है यह सर्ट ए बाई b, b हो चुका है जो हो चुका है उसकी probability नीचे आ जाएगी ठीक है दोस्त और numerator में क्या आएगा numerator में इस a और उस b का आय करेगा intersection मैं आपको अगर book के question दिखाओं तो आप बोलोगे sir exercise के सारे question तो आप बन जाएंगे बड़ मैं भी logic पर भी आऊँगा जैसे मेरे दोस्त अरित्रो मेरे बाई question number one हमें given that e and f are events such that e की probability कितनी है 0.6 f की probability कितनी है 0.3 और intersection की probability कितनी है 0.2 हमसे पहले पार्ट में क्या निकालनी रहे बोलता करा e by f निकालो e की probability find करनी है रुको जरा ठोड़ा रुको जरा ठोड़ा रुकना है विटा e की probability निकालनी है और event f हो चुकी है जो event हो चुकी है वो denominator में लिके लोगो numerator में इसका और इसका आ जाएगा intersection e और f का intersection कितना है विटा वो है 0.2 और f वो है 0.3 और बिल्कुल जिस भी दोस्तने बोला था 2 y 3 एकदम सही है ऐसी बोला इसने f के अपॉन में e f के अपॉन में e ठीक है तो f के अपॉन में e तो event e हो चुकी है और event f की probability find करनी है जो चीज यार किसके background में बच्चा है यार वो mic off रखोना है जो event हो चुकी है वाई उसको denominator मिलाओ probability of e probability of a intersection बिल्कुल भाई अरित्रो intersection क्या भाई 0.2 यस सेर और event e क्या है 0.6 ये टीक है ये सेर कोई दिकर तो नहीं इस में नो सेर अब अरित्रो भाई ऐसा है ना अब कोचिन को बदलते हैं या और dice is thrown once चलो बई जल्ली से बताओ सबी बच्चे एक easy question बड़ा आप सबके सामने मैंने रखा है जल्ली से इस प्रश्कन का answer बताईए सबका वन बाइट्री ना वन बाइट्व यह एक वन बाइट्व एक वन बाइट्व औरे बहुत बढ़े है बटा रितेश चलो देखा बई a dice is thrown once find the probability of getting even number भाई जब तुमने बोला dice को throw किया भाई ठीक है dice को throw कर रहे हैं दोस्तों तो बताओ तुम्हारे माइड में क्या क्या number आते हैं जल्ली से बताओ sir one two three four five six okay मैं चाहता हूं इक बार अरित्रो माइं कौन करें अरित्रो थोड़ा बढ़िया बंदा यार सभी अच्छे हैं अरित्रो थोड़ा जारा बढ़िया अरित्रो हां सर कहा है यार तू सिर्फ घड़ पे हैं ओके अरित्रों केरों dice को throw किया हमने तो dice को throw करते मैंने बोला dice को throw किया तो तेरे दिमाग में क्या क्या नंबर आ रहे है one two three four five six आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो यह जो तेरे दिमाग में जो पॉसिबल नंबर आ रहे है वह बन रहा है सैंपल स्पेस यह बन गया सैंपल स्पेस अब किस चीज की probability पूछी गई ह है find the probability of getting even number तो even number तो 24 और क्या बोलते है यह 6 यह event बन गया अजी सी टेडी मेरी सी ठीक है अमीवा बन गया मेरे क्याते है तो even number तो तुने बोल गया 246 ठीक है और probability of e जो है वह कितना 3 by 6 तो आंसर कितना आगया भाई 1 by 2 यह ठीक है यह सर्थ ओके अब दोस्त मैं question बदल रहा हूँ a dice is thrown once बता भाई तेरे दिमाग में क्या के number आई इतना सुनते ही जल्दी बता सर्थ 3456 123456 मैंने dice को throw किया भाई ठीक है और मैंने अरित्रों से पूछा है अरित्रों भाई कि एक even number आने की probability क्या होने चीए तो वैसे तो तू क्या बोलेगा तू बोलेगा 3 by 6 यानि 1 by 2 लेकिन मैं अब इस question में तुझे एक additional information देने वाला हूँ मैंने बोला एक dice को throw किया गया एक बार तो अभी तेरे दिमाग में यही चल रहा है but मैंने तेरे को आगे फिर इतना और भी बदा दिया dice shows a number less than 4 ठीक रित्रों मैंने experiment क्या किया था कि dice को throw किया है dice को throw किया वाई तो तेरे दिमाग में यह चल रहा है तेरे दिमाग में एक sample space बन गया sample space क्या बन गया one two three four five six मानता इस बात को ये सर्ट लेकिन मैंने उसके तुरंद बात तेरे को एक बात और बता दी कि भाई अरित्रों तू even number की क्वेल्टिफाइंड करना चाहते है ठीक लेएं मैं तुरको इतना भी बता देता हूं कि डाइस जो मैंने फेकी है ना उस डाइस पर जो number आया है वह चार से छोटा number आया है अब क्या मेरा सेंपल स्पेस जो पहले इतना बड़ा था क्या मैं कह सब तो क्यों सेंपल स्पेस अब थोड़ा सिकूट जाएगा यह सांत है अब दोस्त मैं तरे से पूछता हूं find the probability of getting find the probability of getting even number अब बता मेरे दोस्त अब तो even number की probability क्या बोलेगा बोलो बच्चों अब even number की probability क्या होनी चीए सबी बच्चे कॉमेंट करके बताईए one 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 by six one by three one by three one by six वाला कौन हो वा बचावना नाम बताओ फटावट से कि सर मैं प्यूश प्यूश दुवा प्यूश दुवा एक बात पुस्ता हूं तिर से इया फोग मत अर्नाइट आठ्थ नौ और दस यह दसक्यूशन है ठीक है अर यह दसक्यूशन भाई तेरे को नहीं आते है बहले तेरा ही कोई दोस्त है माले अरित्रो जो मेरे मेरे घर पर की अबताएं सब्सक्राइब पूछता है वह नहीं बतांगा था हैा था इसको बोलता है कि तू मेरा दोस्त है तो बताना पड़ेगा ऑरित्र तो भी मेरा दोस्तमेत्र को इतना बदा देता हूं कि क्या नहीं आ रहा है ये छे कोशन ये पांच कोशन नहीं आ रहा है तो अब मेरे को बता पहले तो दस कोशन की प्रैक्टिस करता दस कोशन की रखते लगाता अब तो अब तो कितना कोशन के रखते लगाएगा भाई पांच इस बात को मानता है जो पहले तो इतना त्यार करता भाईया जो इतनी possibilities थीक exam में ये 10 आ सकती है अब वो possibilities 10 ना होके अब कितनी रह गी है पांच रह गी है भाई सेम चीट मेरे भाई यहाँ पर है भाई जब मैंने यहाँ पर आया है वो चार से छोटा नंबर है क्या आया है वो नहीं बता रहे है पर चार चोटा है तो बता क्या 456 तेरे माइंड में रहेगा पर आपका जो sample space है बच्चों वो हो जाएगा कम, वो हो जाएगा छोटा, तो बटा अब आप लोगों के लिए sample space बन जाएगा, अब मैं आपसे पुछता हूँ कि even number की probability क्या होगी, even number की probability, तो यहाँ पर बटा अब आप जो जवाब देंगे ना, आप जवाब देंगे 2, यानि की 1 upon me 3, बोलो बच्चों, मानते हो की नहीं मानते हो, बोले बच्चा लो, क्या इस बात को आप लोग मानते हो या नहीं मानते हो भई, ये मानते हैं, तो बच्चे, ये तो हो गया answer 1 by 3, बट exam में जब question यह आएगा ना, तो आपको ऐसे नहीं लिखना है, answer 1 by 3 है, answer 1 by 3 है, ठीक है, बट exam में आपको इसे नहीं लिखना है, वो तरीका बेटा में आप लोगों को अब यहाँ पर बता रहा हो, देखेगा, sample space लिखना चाहो तो लिख सकते हो, लेकिन हर बार ज़रोत नहीं पड़ती है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 foot हमारी पास है, sample space, question में हमेशा यह देखो, कि क्या चीज़ find करनी है, और क्या चीज़ question में given है, क्या find करना है, और क्या question में given है, क्या question में given क्या है, जो भी चीज़ आपको find करनी होगी, याद रखेगा, वो हमेशा e होगा, और जो भी चीज़ question में given होगी, याद रखेगा, वो हमेशा f होगा, बच्चे, इस question में हम लोगों क्या find करना है, find the probability of getting even number, even number, तो बोलो मेरे बच्चों, इस sample space के according, इस sample space के according बटा, even number क्या क्या है इसमें, आप बोलो बच्चों, इस sample space के according क्या given है, क्या given है, given है मल्लम क्या चीज हो चुकी है, क्या हो चुका है, तो आपने बोला हमने एक dice पेकी थी, और उस dice पे 4 से छोटा number आ चुका है, अरित्रो मानते इस बात को, जो dice हमने फेकी है, उस dice पे 4 से छोटा number आ चुका है, या फिर हमें ये given है कि 4 से छोटा number आया है, 4 से छोटा number, number less than, number less than 4, यानि क्या हम कह सकते हैं, कि 1, 2, 3 होगा, इस बात को मानते बच्चे, तो बटा, अब मुझे ये बताओ, जब तुमने dice को फेक का है, तो अब 4 भी नहीं आ सकता, 5 भी नहीं आ सकता, 6 भी नहीं आ सकता, अब तुम्हारे लिए ये sample space नहीं है, अब तुम्हारे लिए sample space का काम कौन करेगा, यह, यह, 1, 2 and 3, क्योंकि तुमने dice पर जो तुम्हे number मिल रहा, वो 4, 5, 6 में से नहीं, वो number इन तीनों में से कोई एक है, वो 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है, तो वो 4, 1, वो जो number है, वो 1, 2 और 3 में से ही कोई एक number है, तो भाई समझ जाओ, 4 तो हो नहीं सकता, 6 भी होनी सकता, common क्या number है बेटा, common क्या number है, ए और एप का intersection क्या है बेटा तो आप लिंगे 2 और हमसे पूछा गया था क्या ए की probability find करो जब event f हो चुकी हो तो बेटा मैंने आपको तरीका बता है था numerator में लिखना intersection denominator में लिखना इंटरसेक्शन अरित्रों हवाज आ रहा है यह से तो इभाई f का बेटा तरीका में आपको क्या बताया था कि intersection को डिवाइड कर दो f से intersection में कितने element है बाई intersection में एक element है f में कितने element है f में तीन क्या तुम लोगों ने भी स्टार्ट डिक में आंसर वन बाई three बताया था आसर अगा पट्चों यह कथा कुछ कुस अपने आई की निया कि इसने अ कर दो कि इसने क्यानी पूचा है तुक्हा इज़े ओट तक चोटी क्लास है में हम हमेशे सीधा क्या लिखा करते थे कि सीधा probability और bracket में लिख दिया करते थे even number हम सीधा लिख दिया करते थे but अब class 12 था चुकी भाई यहाँ पर इस situation में हमारे पास दो events भा करेंगी एक event given होगी और एक event find करनी होगी die shows a number less than 4 die shows a number less than 4 यह चीज हो चुकी है find the probability of getting even number even number तो मैंने answer क्या बोला 1 by 3 जबकि यहाँ पर even number की probability तो 1 by 3 बता रहा है है ऐसा क्यों हो भाई कोशन में चेंजेस हो गए है sample space ही मारा बदल गया है यह 1 by 3 इस f के according आई यह probability समझभा रहा बात को अगर यह f ना होता अगर सिर्फ तुमसे पूछता what is the probability of even number तो sample space तो हमारे लिए यह a die is thrown once अगर dies को एक बार थो कर रहे है तो वह मेरे सेंपल स्पेसर भाई उसके according में बात अगर बोलू तो आंसर मेरा क्या होना चीए था 3 by 6 लेकिन इसने आगे एक condition दी इस condition के according मेंटा मेरी probability भी चेंज होगी और जब भी condition आएगी तो वहाँ पे additional probability लग जाएगी क्यों मेरे दोस्त हर शर्मा तो इस सीच की भाई अधर डाल लो यार अरित्र भाई माई कॉन यह सर्थ हम आप से बोल रहे हैं कि हमारे हमने कोई एक experiment को perform किया experiment को आपने पर्फॉर्म किया तो यह आपके लिए क्या बन गया यूनिवर्सल से वो sample space हमारे लिए ठीक है जब हमने उस experiment को perform किया ना तो हमें कुछ चीज देखने को मिली है ना भाई वो हमारे लिए हो सब्ता है भी ठीक है ठीक है जैसे पिछले question में हम बात करें महाँ पर क्या था हमने एक experiment perform किया था हमने एक dice को throw किया था तो 123456 यह मेरे लिए पूरा क्या था यह मेरे लिए sample space था राइट उसके बाद हमने हमें उस experiment में कुछ extra information दे रहे थी कुछ चीज़ हमें देखने को मिली क्या कि die shows a number less than 4 die shows a number less than 4 तो इससे हुआ क्या इससे हुआ क्या कि यह जो इतना हिस्सा है यह reject हो गया सभी बात है event f हो चुकी थी तो इसलिए अब हमारे पास सिब f बचा f f या नखी 123 यह हमारे लिए f है दोस्त मानता है इस बात को उसी तरह से मैं बोलता हूँ कि यह पूरा sample space था और हमें कुछ और extra information दी और information क्या दिया है कि event भी हो चुकी है जब event भी हो चुकी है तो event भी कि इस situation में क्या होगा अब यह वाला इससा हो जाएगा reject यह वाला इससा भी हो जाएगा reject यह सावी सा क्या हो जाएगा अब तुम्हारे सामने सिबr wonder Norm Scottish ज़र 500 था है थिक है अब हमें तुमसे बोलूं कि तो बी में रहते हुए बी में रहते हुए A find करो B में रहते हुए A की probability find करो तो B में रहते हुए क्या आप लोगों को A दिखाई दे रहा भाई तो सरी B वाला पूरा हमार ले sample space हो जागा बी हमार ले पूरा sample space बन जाएगा भाई अब वो पाई सब रिजेक्ट हो चुका है अब जो भी तुम्हार आंसर निगलेगा बी के कोडिंग निगलेगा क्या अब बी में रहते वे ए फाइंट किया जा सकता है भाई मैं यह पूछ रहा हूं आप लोग से यह इस इसे को क्या बोलते हैं तो मैं आप से पूछ रहा हूं प्रोबैबिलिटी ओफ ए विन इवेंट भी ओकर जब इवेंट भी हो चुकी है तब ए फाइंड करो तो आप बोलेंगे भाईया सेंबल स्पेस तो आप हमारे लें बन चुका है और बी में रहते हुए एक कौन से से में दिखता है बिटा आप बोलेंगे इंटर्सेक्शन में दिखता है बोलो भाई फॉर्मला समझ पाएगे ने समझ पाएगे यह से अब बोलो किसको दिखता है माइगान करके क्या किसको प्रॉब्लम है यह सब रवीर आजपूत कोई दिखता बाई गी दिखा नहीं भीया कोई प्रॉब्लम नहीं है नहीं सब समझ में आगे तिरुको हाँ तो एक ग्जामपल होते सकते हो नहीं इसे रही नौ चलो भाई देख रहे हैं कोईशन में फूर सिंगला मायग आप कर ले बहुत मारूंगा ते रपका हाँ मायग आपकर अलाइक चलो भाई एक ग्जामबल और चीन देखा चलो भाई देखो ए यूनियन बी हमें पाइंट करना है बोल रखा है कि ट्वाइस ओफ पी एट और पी बी दोनों 5 बाई 13 के इक्वल है प्रॉबैबिलिटी ओफ ए बाई बी वो 2 बाई 5 के एक पर है यहांसर समझेगा 2 ट्वाइस ओफ पी ए इस इस 5 बाई 13 तो बताओ प्रॉबैबिलिटी ओफ ए क्या हो जाएगी 5 बाई 26 प्रॉबैबिलिटी ओफ बी तो हमारे पास है यह अलरी यह सै अब मुझे बताओ प्रॉबैबिलिटी के बी हो चुका हो जो हो चुका है वो डिनामीटर में जुम्रेटर में ए और बी का इंट्रसक्शन इस तर आप ए वाई बी देर रखा कितना वाई 5 इंट्रसक्शन और बी कितना है राद फाइब बाई 13 सो टू बाई 5 की मुझे लेते हैं 5 बाई 13 के सा तो हमें A intersection B मिल जाएगा? ये से A intersection B कितना जाएगा भाई? 2 by 3 क्या इसमें किसी भी बालक को कोई आपती है? हमें क्या फाइंड करना है? A union B A union B निकालने लिए formula होता है A plus B minus A intersection B A है 5 by 26 B है 5 by 13 intersection है कितना? 2 by 13 ये बन्जाएगा 26 5, 10 और 4 15 minus 4 11 by 26 पोलो भाई, ये ठीक है कि नहीं है? ये से ये से ओके ठीक है बिटा? 5 तुम्हारे हवाले है, अब भाई, सिंग्ला माइग उन कर ये सर दियान से समझ लियो? ठीक है सर एक बार बताऊंगा बसर अब बैकराउन में शोर नहीं होना चीए, बट पहली बता रहूं, इस शांती जगे में बोच आए, एकदम शांती जगा पे हाँ, ठीक है, समझ लोग ध्यान से, करकी, पाइंट करो, EYF, ठीक है, ठीक है, अब कॉइन इस टॉस्ट थ्री ताइम्स, यह हो गया, एक्सपेरिमेंट, यह हो गया, एक्सपेरिमेंट, कॉइन को तीन बार टॉस्ट करते हो बिटा, तो टोटल आउटकम्स किते मिलेंगे? 3, 6, 8, 8, 8, उठाले रे देवा, तू की पावर 3, तू की पावर 3, 8, 8 का आधा, 4, 4 बार H लिख, 4 बार टेल लिख, 4 का आधा 2, H, H, टेल, टेल, H, H, और टेल, टेल, दो का आधा 1, H, टेल, H, टेल, H, टेल, हेच और टेल, सैंपल स्पेस बन गया? बन गया, इस कोशिन में बनाया है, आगे कि किसी भी कोशिन में नहीं बनाऊंगा मेटा, पहले बता रहा हूं, ठीक है? ठीक है, सर, अगर यह चार बार होता तो कैसे लिखते सैंपल स्पेस? 2 की पावर में 4 कितना 16? सेटेटे आठ बार हैट पिर आठ का लग चार चार बार हैट। छार बार थेल चार का हदब दो हैट, दो टेल समझ गएख फिर एक है then पिर एक है तेले टेल अले 4 आए गए भिस्टा। ठीक है ना वो तो 11 तो में हो गया ना क्योंकि यहां तो फिर अलग conditional probability चलेगी अब अब देखो यह तो हमारा हो गया sample space अब मुझे बोलता है head on third toss अगर बोलता कि इसकी देखो e की probability find करनी है कब जब f हो चुका हो अगर मालो f ना हुआ होता तो मुझे simple पूछता कि what is the probability of e head on third toss तो तुम बोलो के एक यह है एक यह है एक यह है और एक यह है तो 4 के upon में आ जाता 8 मानते हो हां मानते हो ठीक है लेकिन हुआ क्या head on first two tosses यह हो चुका है जब हमने coin को तीन बार toss किया तो मुझे पता चल गया कि पहली बारी भी head आया है और दूसरी बारी में भी head आ रखा है बोल भाई समझे की नहीं समझे समझे यानि कि पहली बारी में भी head आया दूसरी बारी में भी head आया एक तो यह चलेगा यह भी चलेगा और और कोई नहीं है यह तीनों coin पर यह नहीं है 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 क्या यह वाद समझा की समझा है समझ किया ऐसा हो चुका है ठीक है ना अब तेरे लिए सेंपल स्पेस में अब आठ एलेमेंट है ठीक है अब मुझे बता इन दोनों में से कौन सा एलेमेंट है जो हैड ऑन थार्ट तॉस को रिप्रेजेंट कर रहा है फास्ट फाला दो में से कुई एक ही एलेमेंट है बस क्या मैं आंसर वन बाइटू बोल सकते हैं दो यह है तो वन बाइटू यहीं आएगा बच्चों समझ में आए कि नहीं आया है यह सर और कि सारे से स्वेस में तो चले गए अब देखो ऐसा है ना अब एक्जैम में तो सीरे ऐसे तो लिखे नहीं आओगे ना महलत दो नंबर में कोशन आ गया तो थोड़ा करना पड़ेगा ना तो देखो तरीका देखो ए और एफ देखेगा क्या फाइंड करना है हेड हेड ओन थर्ड टॉस एफ में हेड ओन ओके बचो मैं इसको नहीं देख रहा हूं मैं इसको नहीं देख रहा हूं ठीक है बचो मैंने सेंबल स्पेस को नहीं देखा ठीक है हदा दिया मैंने इसको यह हमारे सामने नहीं है अब देखो अक्षे सहा माई कौन करें Yes sir Head on first to toss पहले में भी head है दूसरे में भी head है तीसरे throw पर क्या है बताया question में बताया इससरे नहीं तीसरे में head भी हो सकता है tail भी हो सकता है ये हो चुका है ठीक है ये given है ठीक है दोस्त यानकी ये हमाले अब sample space है बता, यहाँ पर बोला है, इसको लिखने की जरतनी है, लिखने की जरतनी है भाई, बड़ लिखना चाहतो तो लिख सकता है, क्या बोला, head on third toss, तीसरे पर head आया, पहले दूपे क्या आया, तो तो बोलेगा, hh हो सकता है, hh, ht h हो सकता है, thh हो सकता है, pth हो सकता है, लिखने की जरत नहीं थी इसको, ठीके दोस्त, मैं बस लिख दिया है, इस question में, मैं सीधा लिखूंगा, e और f का intersection, e और f का intersection, बता, इन दोनों में से कौन सा element है, जो इस condition को satisfy कर रहा है, पने है, hh, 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 मानने इस बात को, हाँ, sir, now, हमें है, e by f, और तो देख भी सकता है, उसमें, और इसमें, इसमें सिर्फ यही common है, तो format है, e और f का intersection, upon n न प रोगारी, of f, intersection में एक element है, f में दो element है, और हमार answer कितना है, प्रवाइब तो फॉप्रिया वाइब तेरों को समझ में आ गया प्राइब गया वाइब प्रोड़िटी समझ आ रहा है कभी या मात कर रहा है अच्छा पोशिन करें बच्छों अच्छा है यह सर्थ अर्ण वंचिगा कि दरगी बहन या इंपर वसार तुम इच बोल ली रिया यार नहीं मेरी प्यारी बहन बोली प्यारी नियारी वंचिगा आपको मालूम है जब डाइस को एक बार थो करते हैं तो टोटल आउटकम्स कितने होते हैं तू अच्छा डाइस अच्छा ठीक सारी हो मन्हें मैंने अब जब भी कॉइन पड़ लिया सिक्स अब लाद जिंदगी वरवाद हो गया वाई अब क्या बोली डाइब बच्छों ठीक है सबका ये ठीक है ना अब ये गदा हो ठीक है येस सर्ट ओके दो बार थो करें तो शेक्स तुदी पार टू थार्टी सेक्स अब तीन बार पे ये ठीक है ना अजी सर अब देखो अड़ाई इस्त्रों थ्री टाइम्स कितनी बार तीन बार तीन अब तुम में से कोई बहुत बड़ा होश्यार चंद होगा जो सभी सेंप्ल स्पेस बनाने लिखेगा सभी सेंप्ल स्पेस के अलिमेंट लिखेगा अलाव एक जाते हो कोई है यहां पर कुछात से जो सभी एलिमेटीट्स को लिखना चाहता हुआ यहां पर सिंगला है तो गुज़ात से तो ने लिग्मान जो तो वह एक वह आता है पहले आते है खिचडि खिचडि तो उसमेरे प्रफोल तू गधा एक तम गधा तो तिर ले आता है बड़े सिदांशों सिंगला तो ना गधा है क्या है चलो बुरा मत मारें बाहिए दोपने ठीक है ना जैसा भी है तेड़ा अब मेरा है तेन अब क्या कर सकते है अब डाई इस प्रॉंग तो सैंपल स्पेस न वन्ची का मेरी बेहन प्यारी बोली नहीं आरी हमान जी सर शिक्स एंद पाइफ रिस्पेक्टीवलई ओन इस्थ यू का जी सर पहले पे उस्पे दूसरे पे और थीजिए इस पर भी क्या आया क्या बताए इस कुशिन में नहीं सर कुछ भी आ सकता है तो क्या क्या हो सकता है 123456 चे केसं बन जाएंगे इस बाद को बनती हूं कान जी सर्फ मैं तू रहें जिदुमाइक को कर अरित रो नहीं और हमारा अरित रो यह से बोजन हो गया फिटा नहीं तर अभी नहीं वा ना नहीं तो तीसरे में क्या यह नहीं बताया तो 1 हो सकता है है क Two हो सकता है three हो सकता है four हो सकता है five हो सकता है और इससे मुझे चल चुक आथ है यीचछ के इंदर इस फूस्ट है अ मेरा पार इसके TWO क्या कोश्यन जल्देबूर यहां पर फाइप नहीं होगा क्या रिस्पेक्टिव भी बोला है इसके पर एच्छे फिर वो है ना किक एच्छा है आजी सो यहां पर बोलता है फोर अपियर ऑन थर्ड टॉस फोर ऑन फर्ड टॉस तो अरित्र भाई यानि कि पहले पे कुछ आया होगा दूसरी पे कुछ आया होलेकि तीजरे पेफर आया है यह से तो देख सुदे इस बॉक्स यह सबसको बाएब के ठीक है ठीक है ठीक है नहीं लिख रहा हुआ है अब बता इन 6 में से कौन से element है जो इस condition को satisfy करता है सिक्स फाइब और फॉर वंजी का सही बड़े है हाँ जी सर इंटर्सक्शन आ जाएगा numerator में इंटर्सक्शन में किवल एक ही element है और एफ में हमारे छे element है सबको समझ में आया तो ठींगा दिखाओ जिसको समझ में नहीं आया हुजर हेंडरेस करो चल देख भई प्यूश को वह क्लास में आया है तो देख कोशिन तेरे साथ भी हो जाए करकी गिवें देट गिवें देट था टू नंबर्स अपेरिंग ओन तो डाइस आर डिप्रेंट बच्चों एक्सपेरिमेंट क्या हुआ है प्यूश भई एक्सपेरिमेंट क्या यह रेंडम एक्सपेरिमेंट है तो डाइस अर्थ रोन यह वाट ठीक है पच्छों हमने दो डाइस को थो किया है वह अमारे लिए रेंडम एक्सपेरिमेंट अब जब दो डाइस को थो करते हैं तो तुम्हारे दिमाग में आएंगे कुल मला के 36 नंबर ठीक है ना 111213141516 तो अब यह तो होगया रेंडम एक्सपेरिमेंट हमारा अब वहाँ पर कुछ चीजें हम लोगोंने अब्सप करी होंगी कुछ एक information question में given होगी क्या information given है हमने यह पाया कि जब हमने डाइस को दो बार थो किया है तो जो दो नंबर हमें मिले वो दो नंबर क्या है तो तू नंबर्स और डिफ्रेंट क्या बोलते हैं मेरे दोस्त प्यूश क्या मुझे बता सकते हैं इस एप के अंदर टोटल कितने अलेमेंट्स होंगे प्यूश उनले प्यूश बताएंगे तो टोटल तो 36 होगा है दो नंबर डिफ्रेंट होगा प्रतीक शुक्ला 30 सुमित भाई ने जवाब दिया है प्रतीक 30 कैसे भाई तोटल 36 होंगे और 1,1,2,2,3,3,3 यह से में इने माइनस कर दाएंगे ठीक भाई ब्यूश टोटल 36 नंबर्स होते हैं ठीक उसमें से 1,1,2,2,3,3,4,4,5,5,6,6 इन 6 केसे को अटा दो तो इस F के अंदर आपको मिलेंगे 30 elements ठीक है मैं उनको लिखने नहीं बैठूंगा रितना टाइम नेमर पस ठीक है अब क्या चीट find करनी है find the probability of the event जो चीट find करनी है उसको e मानो क्या the sum of the number is 4 sum is 4 तो summation 4 कब-कब होता है आप बुलेंगे 1,3 पे होता है 2,2 पे होता है और 3,1 पे होता है यह जो e आपने लिखा है वो आपने इस experiment के recording लिखा है अब मुझे बताओ इन तीनों में से कौनसे element है जो इस condition को satisfy कर रहे है 1,3,3,1 1,3 and 3,1 सो बच्चे हमें निकालना है e,y,f तो इसमें हम क्या करेंगे बटा 1 by 15 क्या बात है बटा बितेश बहुत बढ़े है intersection में 2 element है और f में हमारे 1 by 15 मुझे बताओ क्या मैं आप लोगों को conditional probability समझा पाया yes or no comment करके बताइए yes sir last question तू सिंगला तू गदा है गदा ठीक है ना बताओ तो पर इसीवात पे क्या समझ में नहीं आपड़ा तरको सिंगला यह f मेंना क्या लिग है तो मेरा भाई है प्यारा सा बोला सा यारा को थो किया उस पर दोनों नमर डिपेंट होने चीह है दोनों डिपेंट होने चीह लिए नि1 2 चलेगा 3 चलेगा 1 4 चलेगा 15 चलेगा आज नमरी होगे यह जिसा डर्ट लीन नीगेगा नहीं नहीं लिखेगा ऐसे थ्री वाले लाइन पर थ्री लिखेगा नहीं एज चाटिस में से तु वन वन टू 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 कि लिया तो पता ये तू तो इसके अंदर ही नहीं ना अच्छा हाँ टू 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 नहीं है समझ गया अब आ गया तो बच्चो थर्टीन पॉइंट वन पूरी विटा आप लोगों के लिए हैं होमवर्क कंप्लीट आप लोगों को करना है तो नेक्स क्लास में लोग उसको फिर देखेंगे फिर या पहले पांच में कोई कोशन है नहीं अगले पांच में अगले पांच में भी या एक आप बोल रहें कोशन नमबर 7 कोशन नमबर 7 ओके इसके बाद 7 के लावा कौन सा है 7 9 10 एक्जांबल 7 ओके बिटा ओके 7 9 & 10 ओके और कोई है 13 15 भी हमारे सुदान शुभाय का है 13 भी है 15 भी है ओके 14 तो हमने कल क कर लिया था आहां ठीक तो ठीक है शुरू करते हैं भाई से शुरू करते हैं सेवैं त में फर्स पार्ट कराऊं यह वैं साइड़ पार्त कराऊं ओक चलो देख लो पहले बात करते हैं इसके फिर्स पार्ट की सबसे पहले बात करते हैं हम फिर्स पार्ट की कहते हैं कि two coins are tossed once दो coin को toss करोगे तो हमारा जो दो coin को पिट हम लोग अगर यहां पर toss करेंगे तो हमारा जो sample space बनेगा वो होगा h, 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 t, t, h, t, n, t राइट करें कि event e है tail appears on one coin tail on one coin जो दो बार तुमने toss की है न उसमें से किसी एक पर tail आना चाहिए तो वो यहां तो क्या होगा h, t होगा यहां वो t, h होगा आप t, t मतले ले ना क्योंकि वहां तो दोनों ही coins पर tail है ओके, फिर event f event f यहां पर क्या भाई one coin shows head one coin shows head तो इसका मतलब क्या बच्चे किसी a coin पर head आना चाहिए तो या तो h, t होगा या t, h होगा अब आप देखेंगे इस e में और f में common क्या है आप बोलेंगे दोनों ही common है h, t and th so हमें तो निकालना है e by f तो उसके लिए intersection रहेगा in numerator f रहेगा in denominator intersection में guys दो element है, f में भी दो element है so इसका answer one आ रहा होगा ठीक है, पहला बाट सीए बाई अच्छे देखो, ऐसी ये first part था हमारा ऐसी second part की बात करें तो event e कहती है no tail appears tail आना ही नीच चाहिए तो t t अटा दो, t h अटा दो, h t अटा दो तो इसमें तो सिर्फ क्या रह जाएगा h h रह जाएगा और वहां क्या बोलना, no head appears head आना ही नीच चाहिए तो head नहीं आना चाहिए no head appears में यहाँ पर tail tail आ जाएगा अब दोनों में कुछ भी common नहीं है जब कुछ भी common नहीं है तो भाई हमारा जो e के upon में f है वो निकलेगा intersection upon में probability of f यह 0y 0y1 और answer 0 आ रहोगा इसका बोलो बच्चे, यह साही है की नहीं है बखा, yes done है yes, साही है बटा चले आगे बढ़े yes sir, okey next की तरफ बढ़ते हैं अगले के तरफ बढ़ते हैं भाई अगले की तरफ बढ़ते हैं भाई So, next question हमारे बास है question number nine हमारे बच्चों ने पुछा question number nine तो Q9 आपकी स्क्रीन पर Q9 आपकी स्क्रीन पर कहड़ा है भाई की Mother, Father and Son Line up at random for our family picture Son on one end Father in middle माता, पिता और बेटा तीनो जो है फोटो खिचवाने के लिए भाईया लाईने में खड़े हो रहे है अब ऐसा है इनके जो arrangements की अगर बात की जाए यानि कि अगर मैं sample space बनाओ तो Mother, Father और Son या फिर Mother, Son Father हो सकता है ऐसी अगर मालों सबसे पहले Father आ जाए फिर Mother and Son फिर Father, Son and Mother हो जाएगा ऐसी Son, Father, Mother Son, Father, Mother and Son, Mother Father या मालों सबसे आ जाएगा event E में कहरा है बिटा कि Sun on one end Sun on one end तो Sun किसी एक कोने में होना चीए ना किसी एक ending में होना चीए तो देखो एक तो ये ऐसी event F में क्या बच्चे कहता है कि Father in Middle Father in Middle तो Father अगर Middle में होंगे तो Sun, Father, Mother हो सकता है या फिर Mother, Father and Son हो सकते हैं भाई ये चीज़ हो सकती है तो आप देखेंगे इस दोनों में और उन चारों में common गया बिटा E और F का इंडिसक्शन आप देखेंगे SFM वहाँ पर है और MFSB उसमें है भाई तो दोनों ही है यार इसका अंसर भी वन आ रहा है बच्चे मेरे कहाल से इसका आंसर भी यहाँ पर वन आ रहा है डाया ओने बच्चे करके बताव प्धाव है से आप यहाँ पर देखेंगे इसका पर और आंसर हमा रहा है इसमें भी वन आ रहा होगा बोल बड़ा ये ठीक है की नहीं है अजी ये सर समझ में आया की नहीं आया भाई इतना clear है की नहीं है आगे बड़ा जाए या नहीं बड़ा जाए सर सेंपल स्पेस लिखना जरूरी है क्या नहीं बड़ा लिखना जरूरी नहीं है लिखना जरूरी नहीं है, आप इसके बिनावी बटा question अपना कर सकते हैं, फिर हम देखेंगे question number 10, फिर हम इसमें देखेंगे question number 10, और 10 का, 10 का बताओ कौन सा बाट कराना है, 10 में कौन सा बाट करवाना है, 10 में कौन सा बाट कराना है, पहला या दूसरा, पहला या दूसरा भाईया मेरा मैसेज दिख रहा है हाँ दिख रहा भाई दिख रहा है 15 करारों बड़ा अक्षे कुछ कह रहा बच्छे अक्षे कुछ कह रहा भाई ओके ठीक है चले ठीक है मैं अब आपको करवारों बड़ा यहाँ पे question number 10 question number 10 देखेगा बच्छे हमने दो ड़ाइस को रोल किया एक हमारे पास black ड़ाई है और एक हमारे पास red ड़ाई है तो देखे बच्छे अगर बैब बलू कि total यहाँ पे कितने outcomes होंगे total outcomes की जो संख्या है क्या कोई विच्छे बता सकता है कि यहाँ पे total outcomes हमारे कितने आने वाले है total outcomes comment करके बता सकते हैं फटाबच से 36 भाई लोग एक पहली जो ड़ाई है पहली है भाई हमारे पास red ठीक है और दूसरी जो है भाई दूसरी कैसी है दूसरी black थोड़ी बनाओ हमाई है आप यार लो जी हमारे दो डाई हो चुके है अब जब इसको भी थो करोगे उसको भी थो करोगे तो 6 और 6 total 36 हमारे outcomes यहाँ पे बन जाएंगे 36 outcomes बनेंगे ओके इसको तो लिखने की जुरत वैसे नहीं है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब देखे पहले पार्ट में पूछा क्या है याद रखे जो चीज़ find करनी है जो चीज़ हमें find करनी है उसको हम बोलते है E और जो event given है या जो event हो चुकी है उसे हम लोग बोला करते है F तो कोशिन को अगर हम पढ़े तो यहाँ पर बोल रहा है बच्चे find the conditional probability of obtaining a sum greater than 9 summation जो है it should be greater than 9 sum is greater than 9 ओके ठीक है और event F हो क्या चुका है तो आब बोलेंगे given that the black dye resulted in a 5 black dye black dye resulted a 5 black dye resulted in a 5 यह बाट ठीक है बच्चो अब ठीक है ऐसा है ना जो मैंने दो डाइस यहाँ पर थ्रो करी हैं बच्चे जो दो डाइस मैंने थ्रो करी है माल लेते हैं कि एक red है और दूसरी black है पहली वाली जो डाइस है वो red है दूसरी वाली जो dye है बटा वो black है और इसने बोला क्या कि जो black dye है उस पे क्या आया इस पे आया है 5 इस पे क्या आया मुझे नहीं बताया गया तो बच्चे अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो आप लिख सकते हैं कि पहले वाले पे वन आया होगा दूसरे पे 5 आया होगा पहले पे 2 दूसरे पे 5 पहले पे 3 दूसरे पे 5 पहले पे 4 दूसरे पे 5 ऐसी 55 और 65 क्या आप लोगों को इतनी बात समझ में आईये बच्चे क्या आप लोगों को इतनी बात समझ में आईये की नहीं आईये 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 कि बच्चे देखे ऐसा है हमें बोला गया है कि ब्लैक डाय रिजलिट इव फाइब ब्लैक डाय पर आया है पांच तो ब्लैक डाय पिटे मैंने दूसरी डाई को मान रखा है पहली वाले पिक्या आया मुझे ये कुशिन में नहीं बताया गया तो भाई उस पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसमें से कुछ भी हो सकता है भाई अब देखो ऐसा है मुझे ये बताओ इन 6 में से कितने element ऐसे हैं जो इस condition E को भी याँ पर satisfy कर रहे हैं बच्छे जो element ऐसे होंगे वो सब E intersection F के अंदर रहेंगे बच्छे क्या बोलते हैं sum greater than 9 क्या 65 को ले लिया जाए 6555 बच्छो यह बाठीक है 65 and 55 यस ओके 5,5 and 6,5 सो बच्छे हमें तो निकालना है E by F और आपको मालूम है numerator में intersection आ जाता है denominator में हमारा probability of F आ जाता है intersection में हमारे पास 2 element हैं और F के अंदर बेटा हमारे कितने 6 element हैं तो इसका answer आना चाहिए 1 by 3 एक बाठ चेक को रोफड़ाबट से क्या इसका answer 1 by 3 है या नहीं है बड़ा विबुशित आप कहरें कि यहाँ पर E intersection F में 2 element हैं वो probability थोड़ी आप यही कह रहे हो ना विबुशित देख ऐसा है अगर आप probability ही लिखना चाहते हो तो लो वाई उसमें आप क्या कर सकते हो F में कितना element है 6 odd of 36 this is the probability of F यह बाठ ठीक है विबुशित ऐसी intersection में 2 element है odd of 36 अब ठीक है ओके बोली आकाश बोली बिटा मुझे कैसे पता चला कि इतने ही outcomes होंगे बाई यह तो पड़ा simple था तीन ही element इसमें है तीन ही element है और उन तीन element को arrange करना है यान कि यह तो obvious से कि permutation है permutation management आते हैं तीन element को तीन जीगाप arrange करना है तो 3 into 2 into 1 छही तो किस बनेंगे हाँ अगर यहाँ पर elements अगर ज़्यादा होते तब मुझे बनाने में दिक्काद आती भाई अगर 4 element होते तब मैं नहीं बनाता ठीक है दोस्ते बढ़ेंगे क्या करते हैं तब क्या करते तब मैं तब उस situation में अगर मानले ज़्याद element होते तो उस situation में e और f के basis पे ही मैं यहाँ पर element को लिख लिए था मुझे इसको लिखने की जुरोती नहीं पड़ती ठीक है आप देखिए अब हम देख रहे हैं बच्चो क्या इसका second part करा हूँ बच्चो विद्यकुल जल्दी बताई बच्चे क्या इसका second part करा हूँ समित करें वह जो question आप कह रहे है पहले पांच भी अगर आप पहले बाले को black मान रहे हो तो दूसरे बाले को फिर red मानना पड़े कोई एक चीज आपको मानके चलने पड़ी कि भाई है ठीक है समित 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 हालो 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 ओकी ठीक है अंशुल दवे तो इतने दिन से कहा दवाई चले बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे है सेकेंड हम कर लेंगे बच्छों सेकेंड कर लोगे इसका जल्दी बताओ अभी वाला कोशन दिखा दो अभी वाला थोड़ा टेडा कोशन आ बाई तुम बोलो तो करवा देता हूं वरना नेक्स रासर मुझे ही करवाना बढ़ेगा वन शी का बी बाट कर लिए बटा अपने आजी सर हो गया चल एक बार करते हैं इस कुशन को भी आज बटा तोड़ा ये सबके साथ डिसक्स हो जाए कुशन तो बढ़ी आजएगा आजी बच्छे कर रहा कि find the conditional probability of obtaining the sum 8 find the conditional probability of obtaining the sum 8 given that the red die resulted in a number less than 4 देखो जो चीज़ find करनी है वो E जो हो चुका है वो F find the conditional probability of obtaining the sum 8 sum जो है वो 8 होना चाहिए sum 8 कब कब हो सकता है अगर पहली पर 1 आए तो दूसरे पर 7 तो आ नहीं सकता पहली पर 2 आए तो दूसरे पर 6 पहले पर 3 तो दूसरे पर 5 पहले पर 4 तो दूसरे पर 4 पहले पर 5 तो दूसरे पर 6 तो दूसरे पर 3 पहले पर 6 तो दूसरे पर 2 यही पाच की स्पड़े यहां पर बनने वाले हैं अब क्या चीज गिवन है क्या event हो चुकी है कहता कि given that the red die red die resulted number less than 4 जो हमारी red die है विटा red die इस पे 4 से छोड़ा number आया है अब 4 से छोड़ा number जब हम बोलते हैं तो red die है पहली हमारी red थी और दूसरी हमारी black थी यह दूसरी हमारी black है तो red die पे या तो 1 आया होगा या 2 आया होगा या 3 आया होगा यह ठीक है बच्चो दूसरी पे क्या आया हमें मालूम नहीं है ओके तो बच्चे देखो सोचो अगर क्या है red die है ना पहले का है question में black अरे यार वो तो तेरी मट जी है तो किसको भी coin से मान ले ना मैंने पिछले question में क्या माना था मैंने पिछले question में इसको red माना तो उसको black माना था तो बच्चे अब देखो ऐसा है अगर मान लो red पे आया 1 तो black पे 1 2 3 4 5 6 6 किस बन जाएंगे red पे आया 2 तो फिर से black पे 1 2 3 4 5 6 6 किस बन जाएंगे और अगर red पे आया 3 तो black पे फिर से 1 2 3 4 5 6 फिर से यहां पर पिटा है हमारे फिर से इधर 6 किस बन जाएंगे so total कितने elements इस f के अंदर आने वाले है बच्चों जली से बताओ 1 1 से शुरू होगा 1 6 तक जाएगा फिर 2 1 से शुरू होगा 2 6 तक जाएगा ऐसी 3 1 से शुरू होगा and 3 6 तक बटा यह इधर जाने वाला है ओके यह 3 6 तक जाने वाला है so बच्चे ऐसा है ना अब मुझे बताओ e intersection f यहाँ बच्चे e और f को intersection क्या रहा है कि sum जो है वो 8 होना चाहिए sum 8 एक तो 2 6 इसको satisfy करेगा और कौन साथ 3 5 भी करेगा and कौन साथ बिटा बस यह तो ही होगा मेरे खाल से क्या इसके लाब और कोई होगा दो यह element इसकंदर आ जाएंगे so हमें निकालना है e by f e by f जिसमें क्या होगा e और f का intersection upon में f की probability intersection वे बच्चे हमारे पस 2 element है f के अंदर वाह हमारे पस 18 element है so answer 1 by 9 is question वे इधर आ जाएगा सुमेथ भाई clear है सुमेथ अंशुल जानवी गीतिका अंजली आयूशी बोले विटा अरित्रो बोले विटा नहीं बाबो ऐसे नहीं नहीं बाबो ऐसे नहीं हर चीज को कैसे permutation से निगाल देगा विटा यहां पर आपको लिखे दिखाना पड़ेगा नहीं ऐसे नहीं न देखते रो चले यह ओके फिर हम देख रहे है कोशन बाद 13 थर्टीन तो हो गया हो गया आप लोग उससे थर्टीन में दिक्कत नहीं आने चाहिए थी अब थर्टीन ते देखेगा विटा थर्टीन पर बोलता है बच्चे करकी an instructor has a question bank consisting of 300 easy 300 है easy है और साथ में वो true false type वाले questions है कहता है कि 200 difficult true false type questions है फिर 500 easy mcqs है and 400 difficult mcqs है total कितने questions बनगे बच्चों total questions कितने हो गए अजी सो इसमें कोई दिक्कत नहीं न बच्चों इदो ठीक है अर्पित मिश्रा क्या क्या रहा है कि sir अगर हम less than 8 अगर less than 8 होता तब भाई देख लो न अगर less than 8 होता तब वह जो 18 element है पर आपको सब में देखना पड़ेगा कि less than 8 किसकिसमें आरहा है तो less than 8, 6, 3 में नहीं आएगा, 5, 3 में नहीं आएगा, 4, 4 में नहीं आएगा, 6, 2 में नहीं आएगा, तो देख लो किस-किस में है, वो गिनना पड़ेगा बटा आपको उस सिच्वेशिन में, ठीक है, तो कर ले ना उसको ना, क्या जी फाइंड करनी है, क्या जी गिवन है, क्या जी गिवन है, क्या देख कि, if a question is selected at random from the question bank, now what is the probability that it will be an easy question, it will be an, what is the probability that it will be an easy question, given that, given that it is a multiple choice question, बच्चे मुझे एक बात बताओ, क्या मैं कह सकता हूँ, E intersection F का मतलब है, कि question easy होने के साथ साथ MCQ भी होना चीए, मानते हो बई, intersection का मतलब ही क्या बच्चे हो, जो E को भी satisfy करे, F को भी satisfy करे, यानि वो easy भी होना चीए, और वो MCQ भी होना चीए, तो देखो ऐसा है, हमें चीए E by F, numerator में रहेगा intersection, denominator में रहेगा F, F का मतलब क्या है, F का मतलब है MCQ, MCQ टोटल है 900, MCQ टोटल है 900, और E intersection F, easy में MCQ, easy में MCQ, कितने हैं यह भाई, 500 लिखते हैं, क्या बोलते हैं बच्चों, 5 भाई 9, easy तो वैसे total 800, 800 में MCQ कितने हैं तो आप बोलेंगे 500 यह, बोलो भाई, यह ठीक है बच्चों, yes नो जल्दी से बताओ, समझ में आ रहा है, अभीनब केरें सर एक बार और, बिल्कुल भाई, अभीनब कोशिन में बोलता है कि, easy कोशिन की probability बताओ, अगर तुम सिब easy कोशिन की probability बोल देते, तो मैं 800 बटे 1400 बोल देता, 800 बाई 1400, बट इसने क्या बोल दिया, कि हम एक कोशिन को अल्रेड़ी सेलेट कर चुके हैं, और वो जो कोशिन हमने सेलेट किया है न, वो एक MCQ है, और अगर वो MCQ है, तो एक बात शौर है कि, वो कोशिन ये नहीं है, वो कोशिन ये भी नहीं है, ठीके न, क्योंकि वो जो कोशिन है, वो टू फाल्स वाला ही न, वो तो एक MCQ कोशिन है, अब कहरें कि, क्या MCQ कोशिन के अंदर रहते हुए, हम EASY कोशिन निकाल सकते हैं, तो आप बुलेंगे, MCQ के अंदर, EASY कोशिन यहीं है, 500, तो 500 की बट्टे में कितना, 900, क्यों मेरे दोस्ट, हाजी बच्चे, MCQ टोटल हमारे 900 है, डिनॉमिनिटर में आ गया, और E-Intersection F का मलब, EASY में MCQ, तो EASY में MCQ 500 है, ओके बढ़ेंगे, नेक्स की तरफ बढ़ेंगे, नेक्स की तरफ, कोशिन नमबर आप आप लोग बोल रहें, हर कोशिन में क्यों पर्मूडिशन लगा रहा है, गलत लग रहा है तरफ तरफ जो भी लग रहा है, मत लगा है इसे, ठीके ना, भाई किसी भी कोशिन में पर्मूडिशन कहां लग रहा है, पर्मूडिशन कहां लगा भी तह किसी कोशिन में, कल कहा लगा था चलाओ कोशिन देखो पिप्टीन देखो ना लगए के पादने कौशिन की बात कर रहे हैं अब ये कोशिन समझ ले ना ठीक है ना बाई जवरसी मत लगए और कोशिन में पर्मूडेशन ओके चले देखेगा बच्चे अब देखेगा बाई ये कोशिन थोड़ा अच्छा कोशिन है और जवर समझेगा ध्यान से इस कोशिन को क्योंकि चलो देखेंगे कोशिन में अपने आपने अपने थे एक्सपरिमेंट ऑप थ्रोइंग डाए ओके अरित्र मेरे भाई हमें डाइस को थ्रोग कर रहे हैं ठीक हैं जब डाइस को थ्रोग करते हो बच्चे तो हमें मिलता है वन टू थ्री फोर फाइव और श्यांद ये कुछ मिल्टिपल अप्री कंङस अप थ्रो डाइगें अगा टीन क안 मोल्टिपल आया तो दुवारए 10 को दुवार थरू भाइलत को फेक होगे तो या तो यहां इस वाली सिचुवेशन में घंग होऔर इसर वाली सिक्वेशन में घंग होओ इस बात को बाइब तो बिटा यहां जब dice को दोबारा फिक हो के तो क्या तेरे को नहीं रखता कि इस बार 1 आ सकता है, 2 आ सकता है, 3 आ सकता है, 4 आ सकता है, 5 आ सकता है, या 6 आ सकता है, ऐसी यहां पर भी, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, जबाच सीए, करकी, अगर मालो 3 का multiple नहीं आया तब, इप एनी अधर नंबर कम्स, टॉस अ कॉइन, तब कॉइन को टॉस करो, यानि कि अगर 1 आया तो कॉइन टॉस करना है, 2 आया तो कॉइन टॉस करना है, 4 और 5 टे भी कॉइन टॉस करना है, कॉइन टॉस करते हो तो या तो head आता है, या तो tail आता है, या तो head या तो tail, या तो head या तो फेल, अरित्र माइक आफ को बड़ाब, बच्चों ये जितने भी element हैं, जितने भी element में यहाँ पर लिखें, ये सब क्या बना रहे हैं, ये सब बनाएंगे आपका sample space, ये सब बटा यहाँ पर बनाएंगे sample space, ठीक है, फिलाल इतना आप लोग दे चुके हैं यहाँ पर अब बच्चे, ऐसा है, हमेशा रहा, जो जित find करनी है, वो e है, जो हो चुका है, वो f है, e, find the conditional probability of the event, the coin shows a tail, coin shows a tail, coin पे आना चाहिए tail, coin पे tail, 1t, 2t, 4t, 5t, 1t, 2t, 4t, 5t, यह चार element आजाएंगे, given that, at least one die shows 3, at least one die shows 3, कम से कम एक dice पे 3 जरूर दिखना चाहिए, तो आप बोलें के 3 1, 3 2, 3 3, 3 4, 3 5, 3 6, और एक वो 6 3, यह element आजाएंगे पर इस पर, 3 1, 3 2, 3 3, 3 4, 3 5, 3 6, और 3 3, बोल बड़ा, यह ठीक है की नहीं है, बोल बच्चो, यहां तक मेरे खाल से कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए, दो बार, अच्छो, दो बार 3 3, ओ, सॉरी, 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 मैंने दो बार 3 3 कर दिया भाई, सॉरी हां, अब ठीक है मेरे खाल से, अब ठीक है, अब बताई बड़ा, क्या e में और f में कुछ common है बच्चो, e में और f में कुछ common है बच्चो, क्या वोगते है public, आप बोलेंगे नहीं सर, कुछ भी common नहीं है, जब कुछ common नहीं है बाही, तो e और f की probability, e yf की probability 0 ले सकते हैं, कोशिन या बिसमाप्त, लेकर बच्चो, इस कोशिन में न मैंने आपको एक बात नहीं बताई, क्या वो बात मैं आप लोग को बताऊं, पक्की बात है, आपकी इच्छा सर, चलो मैं बता देता हूँ आपको बात, वो बात ये है कि, अगर सिक्के को दो बार उच्छा लो, head, head, आने की probability क्या होती है, जराब बताऊं मेरे बच्चों, head, head, आने की probability क्या होती है, messages में लिखे बताईए सभी बच्चे, जली से सभी वालग message में लिखे बताईए, और जो भी बच्चे बोल रहे हैं तुम एक दम सही बोल रहे हैं बच्चो हो सकता है आपने जो 1 by 4 है ये पुरा सेंपल स्पेस के हिसाब से आपने 1 by 4 बता दिया हो बड़ बच्चे यहाँ पर हम एक multiplication theorem यूज करते हैं multiplication theorem और उस multiplication theorem के according इस theorem की according बच्चे हम ये बोलते हैं कि ये जो h h है ये एक composite event है जिसमें दो event आप उसमें जुड़ी हुई है coin को दो बार toss कर रहे हैं तो पहली बारी में भी head आना चाहिए और दूसरी बारी में भी head आना चाहिए इवेंट के अंदर यहाँ इवेंट है वाई तो बच्चे हम क्या बोलते हैं जब आप सिक्के को पहली बार उचाल रहे हो तो आप क्या चाहते हो आप चाहते हो head क्योंकि आप head चाहते हो तो इसलिए ओन बाई two लिखेंगे फिर दुवारा अपने सिक्के को उचाला तो आप क्या चाहते हो तो आप बोले कि दुवारा हम head चाहते हैं द्वारा head चाहती हूं तो into में 1 by 2 लगा दो और हमारा answer क्या बन जाता है 1 by 4 बोलो बच्चों बात समझ में आई की नहीं आई मैं अगर आपसे बोलूं कि मैंने experiment है मैंने एक सिक्के को उचाला और सिक्के को उचालने के बाद मैंने एक dice को throw किया मैंने पहले एक सिक्के को उचाला और सिक्के को उचालने के बाद मैंने एक dice को throw किया सिक्के पर आना चाहिए head और dice पर आना चाहिए 6 सिक्के पर आना चाहिए head और dice पर आना चाहिए 6 H 6 की probability क्या होनी चाहिए यह मैं आप लोग से पूछता हूँ बच्छो प्यूष्ट दुवा मैं आपके बाद थोड़ी देर में आऊँगा प्यूष्ट दुवा सो बच्छे सो बच्छे, head आप बोलेंगे 1 by 2 सिक्के पे head आने की probability 1 by 2 dice पे 6 आने की probability 1 by 6 होती है so answer will be 1 by 12 answer will be 1 by 12 अगर हम आप से पूछ लो कि h1, h2, h3 इसकी probability बताओ तो इस situation में आप क्या बोलते हो कि भाई इसमें तो 1 by 12 बनेगा, क्यों? 1 by 2 into 1 by 6 plus 1 by 2 into 1 by 6 plus 1 by 2 into 1 by 6, तो यह मन जाएगा कितना? 3 by 12 तो इसलिए ही हमारा कितना मन जाएगा? 1 by 4, बीच में गर कॉमा कॉमा आजाए तो इसकी probability, इसकी probability सबकी अलग-अलग probability निकाल के आप उनको last में plus कर लो तो हमारा answer बन जाता है भाई, तो बच्चों यहाँ पर अब इसी आधार पर बच्चे में आप लोगों कोई कोशन कराना चाहता हो और आप लोगों ने demand भी करी थी और आपकी demand पर ही बटा question हाजी रहे लोगों कोशन मेंने भी करा तो पहले भी हाँ वैसी करना बस भी तरीका अरब बस वह ही बुरा रहे यार बहुत है ठीक है? अबर ठीक है? ओके सारे एक बार 16 भी बता दो वो की बटे बच्चे कहाँ पहले 7 बताऊंगो बच्चे करकी consider the experiment of tossing a coin बच्चो सिक्के को उचाला सिक्के को उचालोगे भाई कि या तो head मिलेगा या तो tail मिलेगा कहते कि if the coin chose head, toss it again अगर head आया तो दुवारा toss करो तो head भी आ सकता है और tail भी आ सकता है पर अगर मालो पहली बारी में tail मिले तो if it chose tail then throw a die तब dies को थ्रो करो तो dies पे 1,2,3,4,5,6 बोल बटा ये ठीक है कि नहीं है अब देखो बटा अब वही ऐसा है ना अब ऐसा है बच्चे क्या find करना है find the conditional probability of the event that the die shows a number greater than 4 number आमें चीए greater than 4 die shows number greater than 4 अब greater than 4 number हमारा क्या है बटा इसमें देखो एक तो T5 है और एक T6 एक रहेगा हमारा T5 और एक हमारा रहेगा T6 बट क्या बोलता है given that there is at least one tail event F at least one tail और at least one tail जब हम बोलते हैं तो देखो इसमें HTB है और T1 से लेकर T6 तक है HT है और T1 T2 से लेकर ऐसे हमारा T6 तक है जा रहा है भाई मेरे खाल से इसमें कोई दिक्कत नहीं है इतना होता है ओके अब मैं आप से बोलू E और F का intersection बताओ sir तो बच्चे आप बोलेंगे E और F का intersection का मतलब है T5 और T6 यो दोनों ही element common है इसमें कोई दिक्कत किसी को अब ऐसा है बच्चे हमें चीए T by F तो intersection रहेगा in numerator F रहेगा in denominator intersection numerator में F रहेगा denominator में सब बच्चे आप ऐसा है न वो जब multiplication theorem मैंने आप लोगों बताई थी उसके हिसाब से HH और HT क्या इनकी probability 1 by 2 into 1 by 2 क्या ये 1 by 4 और ही चीए बोला भाई ये ठीक है कि नहीं बोले बिटा ये ठीक है कि नहीं है हैड आने पर भी 1 by 2 हैड आने पर भी 1 by 2 हैड पर 1 by 2 टेल पर 1 by 2 तो इसकी probability भी 1 by 4 इसकी probability भी 1 by 4 मेरे क्याल से इसमें किसको कोई दिक्कत नहीं है ऐसे ही अगर शुरुवात किरी जाए T1, T2, T3 के T1, T2 है सबकी probability सेम होगी कहां तक T6 तक तो T पे होता है 1 by 2 और 6 पे होता है 1 by 6 तो आंसर हमारा बन जाएगा कितना 1 by 12 बोलो बाई ये ठीक है कि नहीं है ये ठीक है कि नहीं है अब बैटा ऐसा है E intersection F E intersection F E intersection में दो element है T5 और T6 T5 की probability 1 by 12 है T6 की probability भी 1 by 12 है अब आन में P F F में क्या क्या element है H T H T की probability है 1 by 4 1 by 4 प्लेस उसके बाद T1, T2 कहा तक T6 तक इसकी probability 1 by 12 1 by 12, 1 by 12 1 by 12 कितनी बार आ रहा बच्चे 6 बार रिखते है किसको दिक्कत तो नहीं है अब देखो अब इसको solve करना है भाई ठीक है 1 by 12 प्लस 1 by 12 बन जागा 2 by 12 और इसमे 12 के इसाथ से अगर LCM लोगे तो 3 और उपर रहेगा 6 12 से 12 कर जाएगा हमारा answer आना चाहिए 2 by 9 इतनी जो मैंने calculation करी है वो सही है कि नहीं है कोई और कोई किंदू-परंदू बंदू नहीं चीए कि नहीं सर ऐसे नहीं होना चीए calculation मेरी ये सही है कि नहीं है ये बताओ बस मैं क्या बोल रहा हो तुम लोग बोल रहे हो मेरी calculation सही है कि नहीं है यह बताओ अरे बाप रहे आ जी सेर यश अहुजा मेरे भाई जो मैं पूछनों बस उस बात का रिवाब दियो और कोई किंतु परंत हो नीची है मेरे को intersection में दो element है इसकी probability अगर 1 by 12 है उसकी probability पर 1 by 12 है तो इसकी सही है f में क्योंकि 7 element हैं बट पहले element की probability 1 by 4 थी और बागी सब की probability 1 by 12 थी तो 1 by 12 छे बार और 1 by 4 एक बार उसको solve देरके क्या वो आएगा की नहीं आगा ये ठीका की नहीं है ये ठीक है ना आप सुमझर धियान से इतना बच्चों आप लोग समझ पाएं है अरे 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 ये भाई ना राज हो जाता है यार चोड बट बेगा रहे पेपर में नहीं आया गया है प्द़ में आप रहे प्रीका की नहीं है ओके क्या रहा मैं हीरो डालू बोल बड़ा डालू नहीं दूसरा वाला सिंगलर बोल लालू क्या कर रहा बता इसकी प्रुबैमनिटी क्या है इसकी क्या है इसकी ऐसी टी सिक्स तक कितनी है समझगा यह समझगा सुने का द्यान से बच्चों इस कुशिन को द्यान से देखना है क्या है इस सेम पिछला वाला से ख रहा है कि नहीं लग रहा है बच्चों जल्दी बता भी बोलेगा बे तुरों सेम टू सेम सेम लग रहा है कि नहीं लग रहा है बच्चे पिछले वाले में और इस वाले में बस एक चीज़ का डिफेंस है यहाँ पर एक बात बुली गई है इच आउटकम इस इक्वली लाइकली जब हमसे यह बात बोल दिया है कि इच आउटकम इस इक्वली लाइकली तो पहले तो देखो क्या है न यह जो कोशन आवे दिया गया था इस कोशन में न दो सेंबल स्पेस को जोड दिया गया है दो experiment को यहाँ बे एक साथ जोड़ दिया गया है किन्तु परंतु बंदु वालिया बात आगी है कि भाई अगर ऐसा हो तो ये करो और वैसा हो तो वो करो इस तरह की situation जब भी आएगी तब उस situation में हमेशा आप लोगों को multiplication theorem लगाने होगी आपको मालूम है बच्चे जब सिक्के को दो बार उचालते हैं तो actual हमारे actual मेरा चार outcomes बनते हैं और जब हम एक सिक्के के साथ एक coin के साथ एक dice को थो करते हैं तब आपके h1, h2, h6 तक जाता है t1, t2, h6 ये भी t6 तक जाता है तो यहां बार element होते हैं तो इस तरह से यहां के हर एक element की probability 1 by 12 होगी क्योंकि यहां पर सीधा एक experiment बोल दिया गया बट वो जो question है यह जो question है यहां पर दो experiment को जोड दिया गया एक experiment से हमने कुछ elements ले लिए और दूसरा experiment से हमने कुछ element ले लिए तो इस तरह के question में जो यह element होते हैं यह जो outcomes होते हैं इसकी जो probability होती है यह original experiment की probability लेनी होती है जैसे hh की जो probability है देखो आपके मन में क्या आएगा कि सब ऐसे तो इस experiment के अंदर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ ही element है तो यानि कि total इसकी probability 1 by 8 होनी चीए, 1 by 8 होनी चीए इन सब की भी 1 by 8 होनी चीए पर नहीं भाई, यह आपने यहाँ पर नहीं लेना है probability जो आप उसकी लेंगे वो original experiment वाली लेनी है उसके according किसके according? यह जो experiment है यह रहा, 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4 और ऐसे ही आपने इन सब की भी probability जो है वो original experiment के according लेनी पड़ेगी अब original experiment तुम लिखने तो बैठोगी नहीं इसलिए मैं क्या पोल रहा हूँ? आप यहाँ पर हमेशा multiplication थरम लगाएंगे लेकिन अगर मान लो in case question में mention कर दिया जाए each outcome is equally likely अर्थाथ sample space में जितने भी element है सब किसी के आने के जो संभाव ना है वो बराबर है ये इसके select होने के सब के select होने के chances equal हैं तो उस situation में बेटा आप लोगों को यहाँ पर यह चीज़ नहीं करनी है तब आप लोगों को यह चीज़ यहाँ पर नहीं करनी है तब अब आप लोगों क्या करना है हमें तो चीए क्या पहले e intersection f निकालो common क्या है भाई t5 and t6 हमें चीए e by f याने numerator में रहेगा intersection denominator में रहेगा f अब आप देखेंगे intersection में बेटा हमारे 2 element है और f में हमारे 7 element है तो इस situation में आपका जो answer होगा वो हो जाएगा 2 by 7 multiplication theorem में बच्चो ऐसा है बहुत ही आसान चीजा है यार ये कोई एक event है a b ठीक है बच्चो जैसे आपको मालूम है सिक्के को अगर दो बार उछा लें और आपसे पूछलिया आजाए कि what is the probability of h h तो h h तो कोई एक इवेंट होती है ना भई यश जैसे सिक्के को दो बार उच्चा लगा तो इस तरह की हम लोग सबसे पहले यह बोलते हैं कि a की probability क्या है सबसे पहले हम लोग यह लिखने है ठीक है a की probability क्या है जब हम यह लिख लेते हैं तो उसके बाद हम यह बोलते हैं कि इस बी की probability क्या है हम यह लेकिन यहाबर विड़ा साथ साथ हमको एक बात और लिखने है हमें बी के अपॉन में a भी लिखना है यह एक बड़ा नया ट्विस्क यहाँ पर जो है पहले बार हम देख रहे हैं पहले है की probability फिर बी की probability लेकिन बी की probability भी कब जब इवेंट a हो चुकी हो बात समझ में आरी है इवेंट a अगर हो चुकी है तो उसके होने के बाद हम बी की probability की बात कर रहे हैं ऐसी अगर मालो मैं अब तीन चीज़ें लिख देता हूं एक ही कोई event है a b and c हमसे पूछ लिया जाता है बताओ भई a b c की probability क्या होगी तो हम बोलेगे की बताओ भई सबसे पहले a की probability क्या है इंटू फिर b की probability क्या है जब a हो चुका है फिर उसके बाद a b हो चुका है फिर b भी हो चुका है फिर उसके बाद c के होने की probability क्या हम लो implication theorem क्या इतनी बात आप लोगों को समझे में आई की नहीं आई बोल बिटा अगर पॉर्मुले अगर वो पुट करेंगे तो पॉर्मुले अगर पॉर्मुले करेंगे अभी वो ने अभी वो ने अभी बस इतना ठीक है कि नहीं सिंगला कुछ बोल रहा था मेरे खाल से नहीं सर आगे समझ समझेगा बात को एक बैग है बिटा बैग में है कुछ रैड बॉल्स और कुछ हैं ब्लैड बॉल्स ठीक है यश टोटल होगी एड बॉल्स 串्स 거지 मैं आपसे बोलता हूं कि बॉल्स आर् डॉन विद आउंट विद आउंट रिप्लीस्र沁नल रिप्लीस्मनल इंन्हां यानि विदाउट रिप्लीस्मनल गा ह étaient ऩावर्चो विदाउट रिप्लीस्मनल पिस ने रखेंगे हैं वापिस निडालेंगे वापिस निडालेंगे विदाउट रिप्लेस्मेंट तो उस सिच्विशन के बॉल निकालनी है उसको अंदर विडाओ देना है ठीक है अब हम आपसे पूछता हूं कि लेट से इप टू बॉल्स आर ड्रॉन ना फाइंड प्रॉबैबिलिटी एड फस् पूछ लिए जाता है फर्स्ट वाली बॉल रेड होने चीए और सेकंड वाली बॉल ब्लाक होने चीए यह हमसे पूछ लिया जाता है तो आप यहां पर क्या करेंगे सिच्विशन में हम बोलेंगे कि सबसे पहले तुम यह बताओ कि रेड की प्रॉबैबिटी क्या है जब रेड निकल चुकी है तो उसके बाद ब्लाक की प्रॉबैबिटी क्या है अब अब तक क्या होता था सेम चीज यह जो सेम चीज है तुम पहले भी पढ़ते हैं एलेवंत में भी था बस हम यह लिखा नहीं करते थे तब अब हम इसको लिख रहे हैं जैसे पहले चीए रेड ह बची है अंदर पांच तो टोटल बॉल हमारे पास बची है साथ बढ़ हमें प्रॉबैबिटी की सीच की चीजिए ब्लैक बॉल की और ब्लैक बॉल की पांच क्या यह बात आप लोगों को समझने में आई कि नहीं है जिता है अब है क्या रहा है अक्षिय साहा है अभी अब बाइब अरे बाबाद मेरे बास सुन वी बाई आर का मतलब क्या है अब पहले बता है अब पहले प्रॉब्ले पर चोड़ना नहीं पढ़ रखा हमने इसका मतलब क्या रिप्रेजेंट क्या कर रहा है पहले यह तो बता हो ना मतलब आर होने के बाद बी की क्या प्रोबैबिलिटी है यह मतलब इसका है ना सर प्रोबाबिलिटी हो बी फिर इवेंट आरे जो अल्रेडी ओकर तो माय को करते को बहुत मारूम है अला किरे बैग्ड़न में बहुत सब्सक्राइब होने के बाद बी की प्रोबैबिलिटी पूछ रहा है ना यहीं बोल रहा है तो अब आर अंदर बचे हैं दो और ब्लैक कितने बचें पांच टोटल है साथ मुझे चीए ब्लैक ब्लैक है पांच तो पांच बड़े साथ ही तो लिखूंगा भाई आंके सर आगया पक्की बा सब्सक्राइब कर सकता है वरना कोशिन में मालूम नहीं था मुझे टारेट लिए ठीक है इसका जवाब देंगे सभी बच्चे आंसर मुझे मैसेज में चाहिए बच्चों हारी तरव बिटा पीछले दिन आपने तो वह लास्ट वाला हेट पढ़ा और उसके पात एक आया तुम आपे ऐसे नहीं कर रहे थे पर यहां पर यहां पर बीबायार कर रहे की उसके चल मैं आतो तेरे पर आतो मैं पहले मेरे कोशिन के जवाब देना ठीक है ठीक है पहले भी रेट चीए दूसरी रेट चीए तीसी ब्लैक चीए फटा परसी इसका अंसर मैसेज में लेके सबी बच्च अपनी कॉपी में करेंगे अंसर इसका पहली रेट दूसरी रेट टीसी ब्लैक हरुषी अनन हरुषी अनन पहली बॉल होनी चीए रेट रेट हमारे पास तीन थी बाई फाइब दूसरी भी होनी चीए रेट बट एक रेट और निकल चुकी है तो रेट अंदर बच्चीए दो ठीक है फिर एक रेट और निकल गई है तोटल बच्ची इच्छे हैं हमे इच्छे ब्लैक ब्लैक है पांच थाइज पाइज और दूसरी रेट यहां पर दो रेट निकल चुकी है तीसरी ब्लैक है यह ठीक है बच्चो अब अरित्रो भाई ये सब्सक्राइब है ठीक है सिक्के को दो बार उच्छाल रहे हैं पहले पे भी हैड चाहिए दूसरी पे भी हैड चाहिए ठीक है जब पहले पे एक हैड आ चुका है तो दूसरे पर हैड की प्रॉबैबिटी तो पहले पे हैड आया उसे क्या कुछ फरक पड़ेगा नहीं क्यों नहीं पड़ेगा भगवान मेरे पास मंदिर है और यहां से अर्य दर बाद से विटाइट दोर बेगा सिखा लेली है तो अधिक है तो दिखेंड अधिक है कि ठीक है है कि मैं सिख्या हो चलो ठीक है दिखते हैं और हेड़ एक टेल आए जल्दी बता कि ये भी आ सकता है ने गैस करना है कि तु कामार कोई भी आ सकता है यह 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 ड़ेगा है यह यह जद गया ठिक है अब अरित्रो एट्रो इसे तेल आए गया तीकम अब किश्ट इवारण चालूंगा ठीकर नए भबू बेख अब टैल नहीं ऑगे स्टेल आज चुक एंगा कि इसी बात है है श्रेश से ग्यों आगे तो भर थोड़ी आएगा श्के में दो साइट होती है एक साइट होता है जब एक यह आगया तो दुबारा थोड़ी आगया कि रिए वाइगा बॉस्य को दूबारा आएगा आप दर तो वही मैं बोल रहा हूं एक बार है अगया है एक बार है पहले आचुका है तो दूबारा क्या है यहां पर चाहे पहले हैड आया होता या ना आया होता है है कि हैड की प्रोब्याबिटी हमेशा क्या रहेगी वन बाई टू तो इस तरह के जो कोशन हमारे पास आएंगे ना तो यहां पर एक कॉंसेप्ट है इंडिपेंडेंडेंट इवेंट और डिपेंडेंट इवेंट जो मैं इसके बाद ही अभी थोड़े दिरे में पढ़ाने वाला हूंग अब बोल तू क्या कह रहा है सर अगर व अगर आप सिक्के को उचाल रहे हैं तो आपको वलेंगे अगर पर है जो आ चुका होगा तो फिर 3 आने की प्रोवयविटी समझा मैंने तो अभी मल्टिप्लिप्लिकेशन दवर मताईये वहए कि आपको सिक्वेंस पर ett कर के आगे बढ़ना होता है पहले इसकी बात करने हो और इसकी प्रॉवेल्टी जब इसको लिख चुके यह इविंट हो चुकी तो बात में डिनॉमिलेटर में जो फाइंट करता है तो डाइस में तीन आया या फिन आया उसमें क्या आता है सब्सक्राइब करना चाहते हो हम यह मान के चलेंगे अगर माले तु अगर माले तु एच फोर की प्रॉवेल्टी फाइंट करना चाहरा है तो इस सिच्वेशन में हम लिखेंगे क्या कि एच और यह एजम्शन होगी कि एच पक्का एच ही आया है कुछ और नहीं निकला है ठीक है दोस्त तब सब्सक्राइब यह इस प्रकार से होगा है इस प्रक सब्सक्राइब कुछ कुछ कॉश्चन कॉमें से भी होंगे और कॉन से कोशन होंगे ठीक है अब यह तरह है यह से बहुत कंफ्यूशन हो रहा था है कंफ्यूशन कुछ दूर हो आज से चल इसी बात पर मैं तरह बात बताना चाहता हूं अगर तो पर्मिशन देता अधार बोल दीजिए और भोजन हो गया कि नहीं हो गया नहीं से दस बजे करेंगे अधार तो नौ बजे ओबर हो जाती है दस बजे क्यों करेगा तो वही हमारा नियम है अच्छा नियम है ओके ठीक है कोई कोई सर नी वो लेगा हूं जो अगर इसमें विद रिप्लेस्मेंट बोलते अगर तो अगर मेरी पहें इसी कुशन को हम विद रिप्लेस्मेंट कर लेका है यश् अगर और अब बोलते कि पहली रेड वने चीए दूसरी ब्लैक होने चीए ठीक है वहीं वांचीका अभी पॉटी पहले रेड बॉल अटिक है जब रेड निकल चुकी है तब ब्लैक बॉल ठीक है एंजी रेड बॉल कितनी है तीन टोर्टल है आठ बट जो रेड बॉल निकली है निकल चुकी है तुमने इसको दुवारा अंदर भी डाल दिया अब ब्लैक बॉल चीए ब्लैक बॉल कितनी आई जो तुमने के लिटका है तुमने की ब्लीक ब्लीक तु यह रहे है तू इसीड़ा मैं सीड़ा पी र इंटव पीबिग लिख लेत हूं अप उन में आर्क आप्यों लिख लिग यह को यह करे ना सच्च में यह करे थी ना कि ऐसी बस अगर लिखोगे तो ऐसे ही लिखना पड़ेगा या तो मत लिखना लिखोगे तो तरीके से लिखना उल्टा सीधा कुछ निक्याम प्यार इंटो पी भी लिखिया ठीक है ठीक है सर में लास्ट एक क्वेस्ट्यन है पूरी क्लास खत्र होने लिख ना लगां कुछ भी पढ़ाया है दो स्दॉवे कोशन न किसी का अब कि अत्रो काई एत्रो इस सब्ढ़ियो आट रेंडम विदाउट रिब्लेंस्मेंट ठीक है, from a well simple deck of 52 cards, 52 playing cards है, 2 cards हम ने draw की है, with या without, without, वो भी without replacement, without replacement draw करोगे भाई, तो क्या बोलता है, find the probability that both the cards are black, पहला भी black होना चाहिए, दूसरा भी black होना चाहिए, तो देखो, ऐसा है न, मैं इस पूरे को बाट देता हूँ, दो हिसों में, या तो कोई card black होता है, या वो black महीं होता है, तो आप non black भी ली सकते हो, या फिर उसको आप ready लिखना चाहो, पहला ब्लैक होना चाहिए, पहला ब्लैक होना चाहिए, ब्लैक की probability, 26 के upon में 52, ठीक है, और without replacement है, यानि एक ब्लैक अब निकल चुका है, ठीक है, तो अब ब्लैक तो अंदर 25 बचे होंगे, तो टोटल बचे होंगे, बिल्कुल बड़ा, पहला ब्लैक निकल चुका है, और जब एक ब्लैक निकल चुका है, तो दोसरा भी ब्लैक निकलना चाहिए, अब जैसे मैंने इसको ऐसे लिखा है, किताबों में आपको ये भी मिल सकता है, कि वो इसको B1, B2 लिख देते हैं, कि पहला ब्लैक और दूसरा ब्लैक, पहला ब्ल सब्सक्राइब तो उस सच्वेशन सारे ब्लाइक पांसर हो सकते हैं तो उस सिच्वेशन में एक कॉंसेप्ट आता है बाइनोमिल डिस्ट्रिबूशन बाइनोम जोरम आगे आगा हमारा 13.5 में वह ठीक है अब करवालो उसके बाद लास्ट में में कुष्टिन इस से पूछूंगा चाहे नहीं बताओं ना थिक है इस से बता देना चलो ओके पिछला कुष्टिन समझ में आया तरको आप अब देख भई अब बॉक्स और और जिस बाइब जो हमारी पहली क्लास ती अच्छा उसमें म ओकरवार केता थिक है अबखाः आँ बॉक्स और ओर लिस इस इंस्पक्पतई भाइब या तो अब्सेल नौन जेक्टिन विड़न डॉटिनर विदाउ डरिप्लास में इस लिदा उससान दो तो ढुटर्वार का तो अटर्वार इस से बिदाद इस बालिए के विद्वाल प्रूट वाला है ठीक है ना अब आप एसा ना भिया मार्केश पे तुन्हें दुकान तुन लगा दी है लेगिन गॉवर्मेंट वाले आ गये तेरे पास पुलिस वाले आ गये ठीक है तुस ऑरेंजेस को बेच रहा है तेरे जो औरेंजेंगों गुड है भी की नहीं है तो अब एक्चल में तु है वही बंदा थोड़ा मिला ओट करने वाला ठीक है तो यहां पर इंस्पेक्शन करने आ रहे हैं वह बोलेंगे कि भाईया तुम्हारे यह फ्रूट्स है इसको अगर मार्केट में सेल करना है तो अप्रूवल तब मिलेगी अगर तीन और इंजेस यहां से निकाले जाएं और तीनों के तीनों अच्छे हों अच्छा अठ्छा सो भाई यही बोला गया, box of oranges is inspected by examining three randomly selected oranges drawn without replacement अलोब आशा निखा यह निकालो उसको दुबार अंडर डाल दिया ने उसको side में रखदिया ठीक है yes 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 किरो Akshay Saha from Asher Sanh ha हमें probability किसच की निकाल निया, find the probability that box containing this this will be approved for sale, हमारा जो box है it will be approved और एप्रूवल कम मिलेगी सेल के लिए तीन और गुड होगा बारा के बट्टे में पंद्रा बच्छो पहला गुड निकल चुका है ठीक है अब दूसरा गुड गुड बचे अंदर ग्यारा तो जयार गुड एप्रेवारा गुड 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 बच्छी अव्ड गुड पर टेक्स निकल अब यह है ना प्रूवेड़ी आप्र गुड गुड टोटल देख लेना कितनी पॉसिपलिटी इस निए तो इसलितनी आप इसलिए अजागे टे दुड तो वो तो फिर अपनी किस्मत है ना वो सकता है वो सकता है विराट को लियो भाई है ना कुछ नहीं विटा ये क्रिकेट वाले पैन समझ जाएंगे और किसी किस्मत नहीं होती ना भाई विराट को ली का क्या सब्सक्राइब कर ले तिरू को बहुत महारूम है भाई गट समय मता रहा हूं माई को कर वड़ा तो ठीक है विटेश नहीं सो कहां मलब क्या मेले में जा रहा है कहां पर है थोड़ा टेली उजन का वास पुछ अपने आपने विटा माई कॉप रखो अपने अब खोलो ठीक है ना जब बोले तभी करना अलगे नहीं बोलेंगे बिल्गूल भी थोरा ना माज अधी ओके सो यह हो गया इतना आप लोगो समझ में कर सकती है यह सार थैंक यू वेना फिर से बटा वही रेड ब्लैक पर आ जाते हैं ठीक है रेड बॉल है पांच ब्लैक बॉल है तीन टोटल है आठ विदाओट रिप्लेस्मेंट की हम एक बार आप से बात करते हैं और विद रिप्लेस्मेंट की हम एक बार आप से बात करते हैं मेरी प्यारी पेहन प्लाट बता रेड बॉल अगर मैं यहां से एक बॉल निकाल हूँ अब वो रेड बॉल होगी इसकी क्या चांस से हैं प्लेक बता पड़ा पर रेड बॉल की प्लेटी पाइव बाइट यहां पर भी वही बॉल होगी हाँ जी साथ मेरी प्यारी पेन मैं आप से बोलू अगर पहले एक black ball निकल चुकी है और अब मैं आप से red ball निकलने के बात करता हूँ अब आप आज़र क्या होगा 5 by 7 5 by 7 यह कह रही हो हाँ जी साथ कि कि अब करोज़ कि आद एक राख शं निकल चुकिर तो धॉज़ार कोज़ाओ तो अब is बै। तो यह बोलेगा नहीं सब्सक्राइब को निकालो जब पहले एक ब्लैक निकल चुकी हो सिर्फ इस वाली सिच्विशन की बात की जारी उससे तुमारा को पर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें निकल चुकी है तो टोटल बची साथ हमें तो रहे हैं ना निकली होती तो आज हमारी प्रोबैबिटी इतनी होती लेकिन ब्लैक बॉल के निकलने की वज़िस से हमारे होने की प्रोबैबिटी बदल चुकी है इस बात को मानती हो हैं जी साथ अब मुझे बता इस सिच्वेशन में अगर पहले एक ब्लैक बॉल पहले निकले चुकी होती अब रेट की प्रोबैबिटी क्या हो 5x8 5x8 याश मानते इस बात को 5x8 तो तो फिल 5x8 हो पहले चाहिए ब्लैक निकले हो या कोई भी निकले हो उस बॉल को तो दोबारा हमने अंदर डाल दिया होगा तो बड़ा मैं यह पोछ रहा हूँ क्या इस सिच्वेशन में ब्लैक बॉल के होने या ना होने से रेड बॉल की प्रोबैबिटी पर फरक पड़ेगा नहीं नहीं सर्थ तो बड़ा यहां पर क्या है ना यहां पर आप क्या देख रहे हो r by b जो है वो r के एकवल है नहीं है तो इस तरह की इवेंट्स होती है यहां पर रेड बॉल कर निकलना और ब्लैक बॉल कर निकलना आप यहां पर क्या है इंडिपेंड इवेंट्स है जब भी कभी एक इवेंट्स की होने या ना होने से दूसरी इवेंट्स की प्रोबैबिटी पे कोई फरक ना पड़े तो उस सिट्वेशन में समझ जा ओ क्यों वो कैसे events है, independent events है, अगर पूछे जाए, independent events, independent events क्या है, तो यहाँ आप simple लिसकते है, जाए, if the occurrence of one event does not affect the probability, अपैक कि ए वाला है रएक पैक कि ए वाला है, अपैक कि ए वाला है रएक है, आपैक कि e वाला है है। आपी पैक कि ए वाला है रसाइलितर है। यहां पर क्या होता है A और B कोई दो event है B हो चुका है B के होने के बाद A की probability क्या है Y जो B के होने से पहले थी ठीक है B Y A A हो चुका है तो उसे फरक दी पड़ता B की probability आज भी उतनी ही है जो A के होने से पहले थी यहां ठीक है बच्चो Yes Sir अच्छा यहां पर A by B निकालोगे क्या यह फर्माल लगा सकते हैं इसकी जगे पर यह इस पीवी के मिल पर है वहां कर दो तो क्या यह हमने एक प्रकार से एक नियम समझ लिया है जब भी कभी दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट होंगी तो उस सिचुएशन में उस A और B का जो इंटिसेक्शन होता है वो A इंटू B के एक वालवा करेगा क्या बोलते हैं सही है एक फॉर्मॉला के दोर पर याद रखोगे जो की बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मॉला है हां जी भाईया गीतिका तो रो जाती है और क्या बहुत बिड़े बिटा P A है हमारा 3x5 P B है 1x5 गीतिका तो सुदर गी है मेरे खांज़े पहले तो छुटिया मारती थी बहुत जाला ना मैट्स में ठुटि निमारती सिक अभी मरे कुगीertainश होजाती थी तो हो जाती सिर्टि डुटि थी भागी टीजर्ज पांजो ना आप डालो भाया ना अब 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 इतरे तेजनी अब आप अराम से अब तुम तुम प्रकाश की गती से जवाब ते तो एक्डम है तो इतनी जल दी अब आप अब अब आप पीवी पीए अब आप अब इतना थी वाइप और पीवी एवटा वन पाइप आप अशर तीन बड़े पच्छी साना बच्छों यह सही है यह सर्ण ओके यह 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 सर्ण मैं अब अब फैर कॉइन इस थार्ण का मतलब कैंगाए डारम कोईन कोईटाइड ओता है जो फैर फैर आर फैर है यह ताइड आ है अच्छा समॉजा ने, अच्छा समुजा ने मतलब ब्लाक मन नहीं है किहां अगकुले कर दीदें, सब्सक्राइबतों कर दीजिए! आप दीजिए कर दीजिए, आप छॉलेजेशगा Oran, अप जटेला है पेर नहीं ए जटेला? पेर नहीं ए, पेर नहीं ए जटेला है एजिए के पांडेशन लगाई एज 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 एका बाभुण? हां यह हो ना हम आपके लगा आप करना आपके लिए ना नौर्फल कोई इंच के लोगा और उच्छालने रिए असकता है यह नहीं कि हाँ यह बाइस चले तो एक ही जाती है यह तो वह फेर वह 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 अनफेर है ठीक है ना अच्छा के तकी पेर कई अच्छ को आगे बोल भी यह प्रिए अन्बाइस डाइड अन्बाइस डाइड यह जिस पर 123456 और हर एक फेस के आने के चांसे इक्वाल होंगे वन बाइस एक टिक है अब देखो ऐसा है ना सेंपल स्पेस एक पेर कोईन के साथ अब अन्बाइस डाइड को थो कर रहे हो यहां पर हां एक टू एक टू एक टू एक टू एक टू अब क्या बोलता है अब क्या बोलता है लेट एविदा इवेंट है अप आपियर ऑनदी कौईन कौईन पर आना चाहिए है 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 अजम घॉट्ट इस से घ्ट पयंदिक क्या अथ कर अफ इसमें तो स्पूर ऐफ स्पाइप एशिक तक चल जा जाए बिलकुल सर आख अब उसरे मैं एश विज 3 on the die 3 on the die H1, H2, H3 H3, T3 मारेंगे 2 गिनेंगे बता रहे हैं पिटा 3 on die H3 and T3 चलो अर्थे बताओ A और B का इंटिसेक्शन क्या होगा head भी आना चाहिए और 3 भी आना चाहिए H3 तो बच्चो देखो P A की मटिप्लाई करो P B के साथ P A की मटिप्लाई करो P B के साथ A का मनलब head on coin 6 element है उन 12 में से P B 3 on the die 2 elements out of 12 answer आगे 1 by 12 ऐसी मैं प Scorpion A और B का इंटिसेक्शन A और B इंटिसेक्शन बढ़े बटा बटा भ touch रेस सश्ट इसेक्वीं स्माज़ेगे क्या बोलते इंटिपंटिबें ए डिपंटिड़न इंटिपंटिभीं समज गी पर इसमें का अपर लिखाओगी रिप्लेस्मेंट वाला के साई बाबू रिप्लेस्मेंट का तो किता आएगा न जब आप किसी बैग में अहाँ डाल की कोई मार्वल डॉ करो, बैग में से कोई बुक डॉ करो या फिर कोई बॉल डॉ करो है न? यहां तो थ्रो करने की बाद आ रही है यहां पर कहां से रिप्लेस करोगे बढ़ें आगे पड़े पांच अच्छट आपके लिए है बाप रे क्या तुम्हारी बाकी क्लाजेस में उन्लाइन चांगती है तो वहां पर तुम्हारी वहां पर तुम्हारी लगातर ऐसी करते हुए जैसे यहां कर रहे हैं यहां यहां पर बहुत दिन अबाद माई का उनुए अच्छा अधियर वात हैं तर अबी मेरा दावड बाकी है तरह तो नाला ही तेरा डावड बाकी है अध्या अर्य तरह घर पे क्या पन रहे हैं अगरा गुए तरह वह वह बेंजन का पुरा नद्विया पुराया है उसको अडूटी किसको थे मेंजन को थे लंग सनक इनत दिए मोल दिया कि अश्य तेlla ट निपकोडा नहीं भ arrib में चाहिए फ्राइपर लीचस सब्सक्राइब में रहां विडिये दिल्ली का gonna Mookasa do कि मॉकाबला नी यह मैंगे मुखाबला है में सब कोछ अपई हाभी है अनने चारों सोला स्ट्रार को दिल्ली में रह Liverap सब्सक्राइब करें दिल्ली से बड़िया खाना मिलता है कहां मिलता है अम्रिथर मिलता है और भाई तो वो लिमिटेड चीजी होंगे ने वो किसी जैसे अब किसी स्टेट की स्पेशालिटी है तो वहां मिलेगी ना समझ रहा है यहां को इस इसमें विजिन वरता है हमाने यह सब मिलता है ऑगे अरित्रों में जब जब भी बंगाल आँगा ना बंगाल वें गहां पर गरे तिरा कुलकाता के पास ही है कुलकाता के पास ही है कुछ यह पर शीजिए टेन से जाना पड़ेगा लोकल अच्छ तो सब भूल जाओगे उसके सामने ना टेश्क होता है अरे तारी बहुत मेरवानी पीट पस रोग जाओ तू अदेख बड़ेँ यह आपे event that event A and B are such that P A P A है हमारे पास 1 by 2 और P A union B है हमारे पास हमारे पास कितना है 3 by 5 और P B है पितना हमारे पास कितना P ठीक है करा find P if they are mutually exclusive और if they are independent पेहले पार में क्या बोल रहे हैं A and B are mutually exclusive ठीच है भाई ? mutually exclusive का मतलब याद ना बच्चो ? ये सर एंटरसेक्शन 5 इंट्रसेक्शन 5 है तो इंट्रसेक्शन की probability 0 होगी अब इंट्रसेक्शन यान की ए प्लस बी ए यूनियन बी इकोल तो में जीरो ए में आपर आमार पास कितना 1 बाइ 2 बी में कितना है बी में पी और यूनियन कितना है 3 बाइ 5 याबाइ ठीक है सो सॉल्व करके पी आ जागा बच्छों आ जागा अरे कुछ गरबर कर दीगा मैंने ठीक है सही है ठीक है ठीक है ठीक है बड़ा सेगंड बाट में क्या बोल रहा है A and B are independent A and B are independent events independent है बाई इसका मलब क्या है बड़ा P A और B का जो intersection वो क्या है A into में B yes sir अब intersection कैसे निगा अच्छा intersection को और कैसे निगा सकते है P A प्लस P B माइनस में A union B ये value equal to हो जाएगे P A into में P B अब P A है कितना 1 by 2 P B है P और union है 3 by 5 this is 1 by 2 this is P solve करके बताओ P निकल जाएगा अब सकते हैं ने तकल जाएगा ससर थोड़ा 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 मैं भी समझ रहा वेड़ा सब क्या दिक्कत कहा है ओके सबचों आज की क्लास थी कॉंसेट मैंने पूरा समझा दिया आप लोगो नेक्स लिए लेकि लिए लिए परसों संडे क्योंकि 15 16 में तुमारे एक दिन चुट्टी हो जाएगी तुम्हारी यार तुम्हें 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 देर रिंड़ा और कल की क्लास बहुत जादे इंपॉर्ड़न है वाई कल पहले आदे घंटे में तुम्हें बचावा प टोटल प्रुवाबरिश्ट और बेस्ट जो एक्जैम में कंफर्म आपको चार मर में दिखेगा या ती नमर में दिखेगा ठीक है बड़ा कॉंसेप्ट है वो तो ठीक है राज का शुरू किया जाए भाई है क्या बोलती बच्चों है ओके तो शुरू करते हैं यस सरू कर चैना किया बीबटा आयुशी गुडबबटा आयुशी गुड़ीवनियग बीबटा आउशी गुडबबबबबॉटा आ रुशी गुडबबबबबू एक पर प्रिकशिष्री इस इसमें कोई दिखगत नी होगी सब आसान थे ये 910 होगये न आप लोग उसे 910! 910 में कि यह आसान थे, यह हो गए आपसे, ओके, ठीक है बटा, सो हम 10B हो गिया है, 11th हो गिया है, 12th के लिए, रुक जाती है थोड़ा से, 9, 10B है देखा, बहुत बड़ी है बटा, शाबाश, 9B है, 10B है, आएगे, फैंले 9, 10B, बहुत बड़े बच्चे, बस यही तो हम देखना चाहते थे, एक एक करके नालग को उन्हें सारे कुशिन पूछने हैं, आज़े, सो देखेगा, ओके, सो कुशिन हमारे पास ही बटा, यहां पे, कुशिन हमारे पास ही देख सकते हैं, ध्यान पूर्वक, कहते हैं कि, A and B are two events such that A की probability है, B की probability है, intersection की भी probability है, find the probability of not A and not B, not A and not B, not A यानि कि A नहीं चाहिए, B भी नहीं चाहिए, इसको निकालने का पॉर्मोर बटाम मैं ने लिखवाया तो, 1-A union B, और union निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मोर आउता है, A में plus कर लो B, minus कर लो A, intersection B, yes, I think आगे हो जाएगा शायद question अबे, A हमारे पास ही किता है, 1 by 4, 1 by 2, और intersection है 1 by 8, so इसको solve करके answer आजाएगा, बाकि इस ही question में न, एक और तरीका पर हम यहाँ पर देख सकते हैं, बच्चों जोड़ों ध्यान से देखो, हमारा जो A intersection B है, वो 1 by 8 है, जो कि 1 by 4 into 1 by 2 होता है, जो कि P A into P B होता है, यहाँ पर जो मैं देख पा रहा हूँ कि A और B का जो product है, वो उनके intersection के एक पला है, इसका मतलब यह है कि A and B are independent, अगर A और B independent हैं, तो not A, not B भी independent होती है, A, not B भी independent होता है, not A, B भी independent होता है, सो हमें चीहें क्या, हमें चीहें यह, हमें यह find करना है, retention आयक, not A intersection, not B, सो पीटा आप सिंपली यहाँ पर, अगर A और B independent है, तो not A, not B भी independent होंगे, तो उसके coding देखू क्या है, इन दोनों की आप सिंपली यहाँ पर multiply कर दीजिए, not A कैसे निकलेगा, 1-1-1-1-1-4, not B कैसे निकलेगा, 1-1-1-2, सो इसको आप लोग solve करके बिटा, जो भी आएगा वह हमारा answer हो गाया, ओके, सो, वंचिका कर इससरे एक बार BEND डाग्राम से समझा दो, ओके, वंचिका देख मेरे बिच्चे ऐसा है, इसमें, हमें 0 A, 0 B बोला था, वो हिस्सा जो ना तो A में आता हो, ना ही वो B में आता हो, तो यह वाला portion है बिटा, जो बहार है, अब आपको मालूम है, इस पूरे sample space की probability 1 होती है, तो इसलिए 1 आया, 1 में से इसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए union हटा दिया, union निकालने के लिए यह रहा, वंचिका आतीं clear आपका, अभी तो कोई नया concept नहीं बता है, भाई पहला ही question चल रहा है अभी तक बिटा, वंचिका, कौन सा वाला भी, ये वाला, ये वाला भी, इसका प्रूफ है कि एगर वो दोनों independent है, तो ये दोनों independent कैसे हैं, वो मैं अभी थोड़ी देर के बाद उताता हूँ, ठीक है, उसके लिए थोड़ा सा वेट करो, not a, not a और not b कर रही हूँ, not a और not b, not a और not b में, देखो union आता है बीच में, तो इसका मदलब क्या है कि, या तो a नहीं चाहिए, या फिर b नहीं चाहिए, या तो a नहीं चाहिए, वो इससा जो a में ना आता हो, तो आप ओलेंगे, जो a में नहीं आता, ये राव है, ये वो हिस्सा है, जो a में नहीं आता है, फिर union, वो हिस्सा जो b में नहीं आता, वो portion जो b में नहीं आता, जो b में नहीं आता है, तो इसके बाहर वाला हिस्सा हो जाएगा, अब दो कलर से बिटे मैंने अब शेट किया है उन दोनों को मिला लो तो आप क्या देखोगे सब कुछ आ रहा है बस ये बीच वाला हिसा एक बार भी काउंट नहीं हुआ तो हम क्या बोलते हैं पूरे में से पूरे वन में से क्या हर्ट कर दो बटा इस बीच के इस intersection को मैनस करते है वंची का एज इंक clear आपका वंची का clear आपका हाँ जी आरेन मलोत तो रहा है से second measurement के एक बार दो दोबार बता दो क्या बुलते हैं बच्चे आरेन मेरे बाई ऐसा है ना question में मैंने सबसे पहले एक चीज़ यह observe करी कि इस A और B का जो product था वो उनके intersection के intersection के equal है 1 by 4 into 1 by 2 equal to 1 by 8 इसका मतलब क्या हुआ कि A और B जो है वो independent events है तो बच्चे मैं आपसे बोल रहा हूँ कि जब A और B independent होते हैं ना तो उस situation में not A and not B भी independent होते हैं अगर यह दोनों भी independent हैं तो इनके intersection की probability किसके equal होगी? not A into not B अब not A कैसे निकलेगा? not A A में से 1 by 4 1 में से 1 by 4 minus कर दो 1 में से 1 by 2 minus कर दो ठीक है Aryan? clear है? ओक सिर बढ़ेंगे next question की दर बढ़ते हैं next फिर आपने पूचा है question number 10 question number 10 यह भी yes का ही doubt है यह भी yes का ही doubt है कर रहें की events A and B are such that A की probability है 1 by 2 B की probability है 7 by 12 ठीक है? कर की not A और not B not A और बोल दिया यानि union not B की जो probability है this is 1 by 4 इसका मतलब बढ़ें मैंने भी बताया की 1 में से intersection को अड़ा दो A और B का यह 1 by 4 है so 1 में से कितना minus को की 1 by 4 आ जाए है? तो यहां से A intersection B हमारा निकल जाएगा 3 by 4 क्या पूचा गया? state whether A and B are independent जड़ा सोचो क्या इन दोनों की multiply करके यह आएगा? अगर मैं बोलो यह तो हमारा A intersection B निकल गया अब मैं बोलो जड़ा P A की multiply P B के साथ करो तो आप बोलोगे 1 by 2 की multiply 7 by 12 के साथ किने पड़ेगी? तो यह 7 by 24 हो जाएगा which is not equal to probability of A intersection B it means A and B are A and B are not independent यश तिरे दोनोर आउट क्लिर है विटा? यश कोई दिक्कत? अबई बच्चो 13 के किसी पार्ट भी किसको कोई दिक्कत तो नहीं है 14 को mark करो very important इससे mark करो भी का important कहरा कि probability of solving specific problem independently by A and B are 1 by 2 1 by 3 ठीक है? भाई लोग यह समझे लो कि कोई एक समस्या है जो किसी हमने कोई एक problem थी हमारे बस जो मैंने A के पास भी दी है और B के पास भी दी है और मैंने वोला कि इसको solve कर दो तो यह दोनों लोग जो है A और B वो उसको independently solve करेंगे एक दूसरे की मदद नहीं लेनी है किसी की मदद नहीं लेनी है ठीक है न? तो ऐसा है A उसको solve कर पाएगा उसके chances 1 by 2 है B उसको solve कर पाएगा उसके chances 1 by 3 है ओके अब कहते है इब बोथ try to solve the problem independently find the probability that the problem is solved problem solve हो गई तो देखो पहले तो क्योंकि एक बात clear है कि A and B are independent A problem को solve कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है उसका B से कोई लेना देना नहीं है B problem को solve कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है उसका A से कोई लेना देना नहीं है तो देखो ऐसा है यह समझ लो कि इस part में A ने problem को solve किया है और इस part में B ने problem को solve किया है find the probability that the problem is solved पहले part में क्या निकलना है problem is solved तो देख सकते हैं यह वो हिस्सा है जहाँ पर A इस problem को solve कर लेता है और यह वो portion है जहाँ पर B इस problem को solve कर लेता है वो हिस्सा जहाँ पर problem solve हो रही है क्या मैं बोल सकता हूँ वो A और B का union है मोलो बच्छों क्या मैं बोसकता हूँ कि वो A और B का union है मानते हो कि नहीं मानते हो यस सर यस ठीक है भाईगे अब A में प्लस कर लो B मानस कर लो intersection भाई लो ये बात तो पता है न आपको independent events है तो intersection बिल्कुल भाई क्या तेरे को मालूँ है बेटा इन दो गोलों से मिलकर ये जो शेप बनती है इसको क्या बोल रहे है क्या बोलते है A union B यहाँ पर A इस problem को solve करता है ठीक है यहाँ पर B problem को solve करता है ठीक है अब मुझे बता मुझे एक बात बता भाई क्या यहाँ पर कोई problem solve हो पा रही है किसी के तोरह B यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर होतो रही है B करतो रहा है problem को solve और यहाँ पर तो problem इतने इससे में solve हो पा रही है क्यों दोस्त क्या बोलते हैं उसको नहीं समझा बोल बिड़ा हाँ तो ठीक है किसमें हाँ तो अरे तो क्या हो गया इंडिपेंडिन्ट होने का मतलब क्या है intersection कुछ ना कुछ दोनों में है इसका मलब यही है अरे अरे भगवान A 1 by 2 है B 1 by 3 अगर कोई दो इवेंट इंडिपेंडेंडेंट है तो A intersection B क्या होता है P A into P B होता है तो यानि की 1 by 2 into 1 by 3 करके 1 by 6 से आएगा की नहीं आएगा यानि की पक्की बात है दोनों सेट एक दूसरे को इंटरसेक्ट तो कर रहे है जॉइंट सेट हैं दोनो तो यहाँ पर भी problem solve हो रही है वो बात अलगे दोनों की द्वारा solve हो रही है A नहीं भी कर लिया problem को solve और B नहीं भी कर लिया क्या दिक्कत है तो देख भई A, A की है 1 by 2 B है हमारा 1 by 3 और intersection कितना बच्चे वो है 1 by 6 solve करेंगे कितना जागा है 3, 2, 1, 4 बटे 6 2 बटे 3 लिख दो बटे इसको एक और तरीका देखो problem solve हो जानी चीए problem is solved problem solve होने का बंदलब क्या है कि A solve कर ले और B ना कर पाए बताव problem solve हो रही है कि नहीं हो रही है भाई कोई एक ही मुझे question समझा के दिखा दे क्या दिखे थे problem solve हो जारी है ऐसी A ना कर पाए पर B problem को solve कर ले क्यों भाई सिंगला ठीक है और क्या पता A और B दोनों ही इस problem को solve कर ले तब भी हमें problem solve होके मिल जा रही है हमसे कहता है थे problem is solved problem solve A problem को solve कर पाएगा 1 by 2 B problem को solve कर पाएगा 1 by 3 बट B problem को solve नहीं कर पाएगा क्या मैं बोल सकते हूं तिस इस 2 by 3 बोलो बच्चों ये बाद समझे के ने समझे A not A निकालना हो तो 1 minus 1 by 2 not B निकालना हो तो 2 by 3 एसी A में ही कर पाएगा 1 by 2 और B कर लेगा 1 by 3 A और B दोनों कर लेंगे 1 by 2 into 1 by 3 बोलो मेरा वाई सही है की नहीं है बोलो बच्चों फिर second part में कहता है exactly one of them solve the problem exactly one of them solve the problem exactly one कोई A की ही बंदा problem को solve कर पाए जैसे यहाँ पर problem A के द्वारा solve होती है यहाँ पर problem B के द्वारा solve होती है बता इस हिसे में problem को कौन solve कर रहा है बोलो बाई कह सकते हैं सिर्फ A ही solve कर पा रहा है ऐसे ही यह वाला जो portion है इस में problem को कौन solve कर रहा है आप बोलेंगे सिर्फ B solve कर पा रहा है हम इस beach वाले हिससे को नहीं लेंगे क्यों कि यहां पर दोनों ही बंदे problem को solve कर रहे हैं बट इसने कि आप बोले exactly one solve the problem तो हम कह सकते हैं कि पूरे union में इस से क्यों ना इस beach के intersection को minus कर दिया जाए union की value निगले थी 4 बटे छे और intersection निगला थी कितना एक बटे छे एक बटे छे न सो answer आज़ा का 3 बटे छे और हमारा answer आज़ा का 1 by 2 बोलो भाई बात समझे की नहीं समझे ठेंगा दिखा सकते हैं बच्चे आप लोग हम इन आ है तो दूसरा तरीका exactly one solve the problem इसका मलब क्या है a करे पर b ना करे या फिर a ना करे पर b कर ले यही है और यह हमने अल्रेटी निकाल रखा है है आपर इतना है इस्सारा बटाए बोलो बच्चे आंसर आगे हमारा दो और तीन one by two याद रखो गे बच्चे इस चीच को आगे बढ़ा जाए ठेंगा दिखाए रखाए रखाएंगे आगे बढ़ा जाए आयूशी ठीक है बढ़े इतना बहुत सालों के बाद अमन बारदबाजी भी आए है बहुत बढ़े है बटा फिप्टींद का हम देख रहे हैं थर्ड पार्ट फिप्टींद का हम देख रहे हैं थर्ड पार्ट करता है बच्चे की वन कार्ड इस ड्राउन एट रेंडम फ्रॉम वैल शफल डैक ओ फिप्टी टू कार्ट्स बावन पत्तों में से कोई एक पत्ता निकाला गया है सर इसको डारेटली कर लेंगे मुल्टिक्लिक्लिक्शन थे रूम क्यों नहीं लगी आरेन मुल्टिक्लिक्लिक्शन थे रूम ही तो लग रही है ये क्या है ये क्या है दोस्त ये मुल्टिक्लिक्लिक्शन थे रूम ही तो है क्यों मेरा भाई आरेन कोई दिखके था माइक ओन गर मेड़ा फिर अदर्वाईस बोल शाबश हाँ हाँ ठीक है तो ठीक है A problem को solve कर चुका है A solve कर चुका है B नहीं कर पाया है मैं नहीं लिख रहा है क्यों उसमें कहाने पे लोगे इतना इसके जब Marxist के मिल रहे हैं तो ठीक है देखें बच्चे कर रहा कि वन कार्ड इस ड्रॉण एट रेंडम प्रॉम वेल शफल डेक और फिट्टी डू कार्ड बावन पत्तों में से एक पत्ता निकाला है रेंडम ली इन विच और फॉल्विंग केसिस आर दी इवेंट ए एफ इंडिपेंडेंट चेक करना है बाई इंडिपेंडेंट है कि नहीं है सर सॉल्व ना हो तो वेंट डिएगराम सुमिच रमा सुमिच रमा एक बास सुन बटा वेंट डिएगराम अब हर कुशिन में नहीं बना पाओगे जैसे यहाँ पर तो इसे दो लोगों की बात हुई थी ना कोई प्रॉब्लम हमने ए को दी है बी को दी है सेम कुशिन आ सकते हैं कि हमने कोई एक प्रॉब्लम तीन लोगों को दे दी ए बी एंड सी को तो उस सिच्वेशन में फिर आपको वेंट डिएगराम में तबा बटा यह तरीक अगर यूस करोगे ना तो ज्यादा बेटर रहेगा भाई ठीक है प्रोबैबिलीटी का एक assignment share करूँ हम आप लोगों के साथ उसमें आप लोगों को practice के बहुत अच्छे-च्छे question मिलेंगे भाई important time passing important questions ओके देखेगा करकी one card is drawn at random from aware event e क्या है the card drawn is a king और queen जो पता निकलेगा वो या तो king हो या queen हो event f the card drawn is a queen और a jack या तो queen भी हो या jack हो अब मुझे बताओ king होते कितना है बटा total चार और queen कितनी होती है चार 8 कह दे बटा इसमें 8 element होंगे ऐसे ही 4 तो king है और 4 हमारे पास queen है ऐसे ही यहाँ पर भी 4 हमारे पास queen है 4 हमारे पास jack है तो यह भी 8 cards है ठीक है यह ऐसी लिखती है भाई मैंने अगर मैं आपसे बोलू इन दोनों में common क्या है common तो आप बोलेंगे यह चार queen है यह दोनों में common है queen वहाँ भी है queen यहाँ भी है तो queen यह हमारे पास common है भाई अब मुझे बताओ बेटा e intersection f की probability क्या होगी तो आप बोलेंगे चार total cards होते हैं 52 यह बन जाएगा 1 by 13 मैं आपसे बोलू e into f की probability क्या होगी तो आप बलेंगे e यानि के king और queen तो उसमे 8 element है out of 52 queen f, f में भी हमारे 8 element है out of 52 चार दुनी 8, 13 चार दुनी 8 और 13 यह बन जाएगा 4 upon me 169 so क्या equal है बच्चो क्या इसका आंसर independent है या not independent क्या लिखा रहा बटा book के पीछे देख लेंगे आंसर क्या लिखा है जल्ली से बटा वंचिका, I think आपका doubt था ने बोल बटा कार्ट उन्हें एक ही निकाला है तो वापिस डालने की बात ही कहां से आ गई क्या इससे रिपी मेरी प्यारी जहन टोटल 52 कार्ट में से आपने एक ही कार्ड निकाला है और वो कार्ड मैं आप से पूछता हूँ कि किंग हो या क्वीन हो इसकी प्रॉयल्टी बताओ तो सिर्फ किंग बोलता तो मैं 4 by 52 बोलता बड़ मैंने किंग और कुइन दो न बोल गया तो 4 और 4 8 by 52 नहीं होगा तो यहां पे रिप्लेस्मेंट की तो कोई बात ही नहीं आ रही हाँ दो कार्ड अगर निकाले होते तो तब हम बोलते हैं कि ऐसे कोई बात है 16 का हम कर लेते हैं किसकी बात कर रही हूँ आप न बहुत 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 e क्या है the card drawn is a spade spade होते है total कितने 13 spade होते है total 13 अगर मैं बोलो कि e की probability क्या है तो बोलो कि 13 बढ़े 52 this is 1 by 4 the card drawn is an ace ace होते है 4 मैं बोचे हूँ what is the probability of ace आप बोलेंगे 4 upon 52 this is 1 by 13 इस e और f के multiply करोगे तो 1 बटे 4, 1 बटे 13 बोलेगा 1 by 52 अब बात करें इस e और इस f के intersection की intersection spade वाला ace क्या spade में कोई ace होता है तो आप बोलेंगे yes spade में एक ace होता है so intersection में एक ही element है यहाँ पर भी एक ही card निकाला है जब आप बोल रही है न 13 upon 52 तो spade निकल गया नहीं मेरी वहन अगर मैं बोलता कि एक spade निकल गया अब बताओ अब बताओ ace की probability क्या होती तब उस situation में हमारे पर हमारे सामने problem रहते की सीच की की वह यह विद रिप्रेस्मेंट क्या की विद रिप्रेस्मेंट क्या ही तो बताएं नी जो screenshot लेना चाहता है ले सकता है इसका बढ़ते हैं आगे इन होस्टल सिक्स्टी परसेंट ऑफ दे स्टुडेंट रीड हिंदी न्यूस्पेपर हिंदी न्यूस्पेपर पढ़ने वाले साट परसेंट है 40% read English newspaper and 20% read both Hindi and English Hindi and English कितने 20% अच्छा करें की पहले बाट में find the probability that she reads neither Hindi nor English ये तो आसान है मेरे ख्याल से इसमें कोई दिक्कत नहीं होने चीए इसके लिए simple हम h union e minus 1 में से इस union को minus करेंगे और इसको निकालने के लिए आपको तरीका पता है ये किसने पूछा था ये वाला कुशिन बच्छो जिसने भी पूछा था 16 I think Iyoshi का था है हाई है एच union e अरे इसर किंग और क्वीन बोलता तब भी एड करते हैं हाँ बिलकुल क्योंकि किंग चार एकडम अलग है क्वीन चार एकडम अलग है थो में कुछ कॉमन नहीं था बहुट है किंग और क्वीन की जगें G तो किंग के साथ क्वीन ही नहीं हो सकती ना क्वाई क्वीक आट के साथ क्वीन भी की और किंग और हो और तक जीलो रहे गा ह। वह तो समभा भी नहीं है से replen Kollegin बी, if she reads Hindi newspaper, वो Hindi newspaper पढ़ती है, find the probability that she reads English newspaper, ये तो conditional morality आगे, जो चीत पढ़ रही है, वो नीचे, जो find करना है, she reads English newspaper, बच्चों, ये बात समझे की नहीं समझे, if she reads Hindi newspaper, ये चीत हो रही है, या हो चुकी है, given है, find the probability she reads English newspaper, तो इसके लिए numerator में इन दोनों का intersection आजाएगा, denominator में ह की probability आजाएगी, intersection है 20, और ह में है कितना, 60 by 100, so I think answer 1 by 3 होना चाहिए, ऐसी इसका C part है, if she reads English newspaper, find the probability she reads Hindi newspaper, तो यहाँ पर H by E निकालना, तो ये खुद से कर ले ना भाई, ठीक है, so मैं कहलता है, ये clear होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, सुमित भाई, आयुशी, ठीक है, रच्चक, चले फिर बढ़ते हैं, अग, समझ में आ रहा है ना दोस्त, क्या 17 भी पूछा था किसी ने, 17 ठीक है, नहीं है किसी का, अब देखते हैं 18, क्या देखो, दो इवेंट अगर इंडिपेंडेंट हैं, तो क्या ये जरूरी है बच्चो कि वो दोनों mutually exclusive होंगी, भाई mutually exclusive होई नहीं सकती, अगर दो इवेंट इंडिपेंडेंडेंट हैं, तो उस A और B की multiply करके क्या मिलेगा, intersection मिलेगा, तो A और B की value कुछ ना कुछ तो होगी ना बच्चो, तो solve करके भाई ये, intersection मिलेगा, और mutually exclusive होने के लिए rule क्या है, intersection हमेशा क्या ना चीए, 0, इन दोनों की multiply करके क्या 0 आएगा, हमेशा, No sir, हाँ गया रहा है, अब मारूंगा ना, अब ये थोड़ दे पहले कोशिन किया था, अब ये थोड़ दे पहले कोशिन किया था हमने, कि A किसी problem को solve करता है, priority 1 by 2 है, B किसी problem को solve करता है, priority 1 by 3, और दोनों independent है, intersection क्या निकलेगा, 1 by 2 into 1 by 3, क्या निकला, 1 by 6, यानि कि दोनों के कुछ ना कुछ common है, common है, यानि दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, जब जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, तो वो mutually exclusive कहां से हो गए, ठीक है, तो पहला तो ऐसी गलत हो गया, पहला तो गलत हो गया भाई, ठीक है, अच्छा, P A और P B equal होंगे हमेशा, लो भाई, ये भी क्या है, सरासर ये भी गलत, A और B को plus करके 1 आएगा, लो भाई, ये भी क्या है, ये भी सरासर, गलत जोड़के देख लो, 1 का आ रहा है, हाँ, अब एक काम करते हैं, क्या बोला इसने, P not A और not B जो होगा ना, वो इसके equal होगा, ये चीज़ में को बताने हूँ, P not A not B, बच्चो, इसका बलग यही है ना, कोई दिकर तू नहीं है इसमें, not A and not B, A भी नहीं होना चाहिए और B भी नहीं होना चाहिए, ये ठीक है, आलो रे जालो, 1 चीज़ राज़ अगर, A और B का सम कभी भी 1 नहीं हो सकता, A और B का सम अगर 1 करना है, तो A और B दोनों के quality fit 0. हमेशा को तो नहीं मालूम में, टी यार, लेकिन हमेशा क्या गरो है, हमेशा 1 नहीं होगा, कभी कभी हो सकता है, हमेशा तो नहीं होगा, लेकिन यह गरो हमेशा नहीं होगा, कभी कभी शायद बन हो सकता है, ठीक है, अब बच्चो, भाई लोग देख लो, ऐसा है ना, कभी अगर लिखा होना, A, B, तो इसको हम, A intersection B मांगते हैं, कि A भी होना चाहिए, A and B भी होना चाहिए, तो A intersection B, सेम जी जहाँ पर है, not A and not B, इसका अलब, not A और not B, इसको पर क्या आ जाएगा, बीच में, दोनों के बीच में, intersection आ जाएगा, यह भाई ठीक है बच्चो, यस नो जल्रे से comment करो या, यस नो, यस सर, ओके, अब 1 minus A union, इसको solve करके, वो ची लेकर आनी है, यह prove करने के लिए भी आसकता है, कुछिन दो नमर में, कि show that, तो A union B क्या हो जाएगा, A plus B, minus A intersection B, ठीक है, अब 1 में से, minus कर लेंगे P A, minus कर लेंगे P B, minus और minus plus कर लेंगे, A intersection B, क्योंकि A और B कैसी events है, independent events, अब जड़ा देखिएगा, 1 minus P A, इन दोनों में, minus का P B लेंगे, minus P B common लेंगे, यहां बच्चे का 1, वहां बच्चे का P A, तो अब आप देखिएगे, यहां पर 1 minus P A है, वहां पर भी 1 minus P A है, इस पूरे 1 minus P A को ले लो common, यहां बच्चे का 1, ठीक है, यह चीज़ आ गई, और इसको भी आप क्या लिख सकते हो, 1 minus probability of A, probability of not A, into probability of not B, और आज याद करो, स्टार्टिंग में मैंने थुड़ देर पहले लिखवाया था ना, कि इसकी जगे आप सीधा, इसकी probability into इसकी probability लिख सकते हो, तो वो चीज़ कैसे आई बचा, वो हमने यहां पर भी देख लिया भाई, बोल बचा, यह ठीक है कि नहीं है, बोल बटाई, यह ठीकर के लिए यह सर नो सर जल्दी से कमेंट कर दो, इसकी को याद अखना बड़ा प्लीजार, यह काम की चीज़े बहुत, ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, फिर आपने एक example भी बुलाया, example 13, करकी E and F are independent, E और F इंडिपेंडनेंट है, then so are the events, ठीक है, अब मुझे क्या प्रूब करना है, कि E और F भी independent होंगी, और यह independent तब होंगी, जब इसका intersection किसके एकवल आएगा, पतला प्रूब क्या है, पहले तो यह देखो, E हो, बट F ना हो, probability के जो सबसे पहली ग्लास जी पीट है, वहाँ पर मैंने यही सब चीज़ा आप लोगों को समझाई थी, वह हिस्सा जो E में तो है, पर F में नहीं है, तो वह है यह वाला पार्ट, अब इस वाले पार्ट को बिटा, आप लोग निकालने के लिए क्या करते हो, आप E में से, E में से माइनस कर देते हो, इस intersection को, बंची का आपका doubt था बिटाई, बोल बच्चे, क्या ये step सही किया की नहीं किया है मैंने, ज़र चेक करके बता बिटा दिल से, यस सर, ठीक है में, ओके, अब इसका मतलब क्या है, probability of E into में, probability of F, दोनों में probability of E आजाएगा common, यहां बचेगा 1, वहां बचेगा probability of F, और 1 में से probability of F को मानस करोगी, तो क्या मिलेगा बटा, probability of F देश, hence, hence, E and F देश are independent, बोल बटा, समझ में आया की नहीं आया, last page show करना, अभी करता हूँ बटा, क्या यह ठीक है बचे, यह सिर, last page यह रहा बटा, last page यह रहा बटास्त, आगे बटाए यह, बच्चों, आगे की तरफ बढ़े जाये, यह स्नो, अब स्टार्ट कर रहा हूँ बटा, अब स्टार्ट कर रहा हूँ बटा, तोटल प्रोबाबिटी ठोरम एंड, बेस्टिरूम बच्चों ये जो टोटल प्रोटिटिरूम है जो बेस्टिरूम के हम बात कर रहे हैं बेसिकली सबसे ज़ाद हो जो इंपॉर्टिरूम है और ये भी इंपॉर्टिरूम है पहले की टाइम पर इसका एक फिक्स कोशिन जब 6 नंबर का कोशिन आया करते थे तब बेस्टिरूम से एक कोशिन पका आता था 6 नंबर में बाद में फिर थोड़े से चेंजेस वगएरा हुए फिर तब ये 4 नंबर में आने लग गया इस पार जो मेरको उमीद है ये 4 में भी देखने को मिल सकता है और कोशिन अगर आसान हुआ तो 3 नंबर में भी देखने को मिल सकता है और 2 नंबर में आपको ये भी देखने को मिल सकता है सो ऐसा है ना यहां पर यह तो बेस्ट थेोरम में रिवर्स प्रॉबाबिटी थेोरम के नाम से भी जाना जाता है और इसको समझ रहे हैं थोड़ी सी दिक्कात आती है एक बार कोशिन के थीम समझ जाती हो तो फिर अप लब कॉंसेप्ट रहे हैं थोड़ा सब समझ में आगे बढ़ी इजली बनेंगे फिर थोड़ा कहानियां यहां पर मैं सुननाना चाओंगा कहानियां तो कहानियां सुननाने के लिए मैं चाहता हूं विवेक वासु है माने साथ विवेक वासु विवेक वासु आप दिल्ली में रहते हैं न तो ऐसा भी यूपी में भी चुनाव का माहूल चल रहा है तो थोड़ा चुनावी कोई उधारन एक दे दिया जाए यहाँ ठीके दोस्त और वो इजी ब्यार उससे बच्छे तोड़ा इसली कोर्रेलेट कर बाते हैं जादा फिर भी खेल एक्सपरिमेंट ने करते हैं बीटे यह समझे ले न कि मैं आपसे बोलता हूँ कि दुनिया में न दुनिया में करो इंडिया में तीन ही पार्टी है बस ठीक है A B and C यह तीन पार्टी है बस अब इन तीन को पुचल अबी E1, E2 and E3 लिख रहा हूँ, E3 are 3, mutually exclusive and mutually exhaustive events, तीनों कैसे mutually exclusive भी हैं और mutually exhaustive भी हैं, ठीक है दोस्त? इसका मतलब क्या है बीटा? इसका मतलब यह है कि जब mutually exclusive जब मैं बोलता हूँ तो इसका मतलब यह हो गया कि E1, E2 और E3, तीनों का अगर मैं union करूँ, exhaustive का मतलब है कि अगर तीनों का union करूँ, तो union करके मुझे sample space में जाएगा, और अगर मैं तीनों का अगर मैं intersection करूँ, बच्चे तीनों का अगर मैं intersection करूँ, तो मुझे 5 में जाएगा, यानि तीनों में कुछ common भी नहीं आए, और तीनों को अगर मैं जोड़ दू, तो sample space के बरापर कर लेगा, तो जैसे कि मैंने बोला, यह हमारा पुरा इंडिया है ठीक है, पुरा sample space है, और पूरे देश पर तीन ही party है मैटा, तीन बड़ी party, ठीक है, एक हमारी A4 होगे, E1, यह हमारी होगे है, अर्विंद केजरिवाल, ठीक है जी, दूसरे E2 हमारी यहां पर आगे, हमारी BJP होगई, और तीसरे हमारी यहां पर E3 आजाती है, हमारी Congress रही है, ठीक है, अब दूसरा तीनों को जब मैं जोड दूमा, तो पूरा sample space भी यहां पर complete बन रहा है, ओके दोस्त, अब जब election होता है न, तो यह आप हो, ठीक है ठीक, यह आप हो, और आपके सामने तीन party होगे लोग आएंगे, कोई आएंगे, तीन party होगे, आपके पास आप वाले भी आएंगे, भाजपा वाले भी आएंगे, और कांग्रेस वाले भी आएंगे, तीनों आएंगे भाई आप वाले हैं, इनको हम E1 बोल रहे हैं, भाजपा वालों को हम E2 बोल रहे हैं, और कांग्रेस वालों को हम E3 बोल रहे हैं, ठीक है मेरे दोस्त, अब election टा जैरेंगे और आलू से सोना भी मिलेगा सब बलत पूरे बढ़िया बढ़िया वाय देवाइप कहीं हा पर किये जारे रही complete ठीक है दोस्ते अब आपको करना क्या किसी एक party को choosing करना है ऐसो तो है नहीं न कि election की तिन तीनों party को लो आपको भी आपको भी तीनों को तू भी कुछ तू भी कुछ नहीं तो अब ऐसा है आप इसको भी select कर सकते हो आप इसको भी select कर सकते हो और आप इसको भी select कर सकते हो ठीक है जादा तर देखा गया है कि लोग इसको आजकल जादा select कर रहे हैं लेकिन ये भी वापसी कर रहा है ठीक है और ये दिल्ली में ही वोट करोगे और आपके chances भाई पहले से calculate कर लिए गए हैं तो कोई भी voter उसको select करेगा उसके select होने के chances मान लेते हैं 0.2 है ठीक है दोस्त या फिर थोड़ ज्यादा कर लो या थोड़ ज्यादा कर लो इतना भी मलब ऐसे मैं समझा ला 0.3 कर लिया इसको हमने 0.5 कर लिया ठीक ह आपर होगा दोस्त यहां पर होगा क्या हमारे सामने तीन probability हाएंगी इस E1 की भी probability होगी कुछ हमारे पास हमारे पास इस E2 की भी कुछ probability होगी ठीक है और हमारे पास इस E3 की भी probability होगी ठीक है दोस्ते अब ऐसा है ना कोई भी voter जो है किसी party को vote क्यों देता है ताकि उसे क्या मिले ताकि उसको क्या मिले बेटा जैस कहा रहा पर्सनल था बड़ा विकास मिले यार विकास तुम क्या बोलते हो विकास मिले ठीक है भई हाँ विकास में सब कुछ आगे ना भई कहा रहे पर्क्स कहा रहा सोना मिले अच्छा ठीक है विकास मिले बड़ा विकास विकास में development होना चाहिए भई ठीक है ना फिरों कुछ लोगों फेसे मजाग उडाते हैं कि मोधी जी इतने सालों से विकास सब बहुत बढ़ा हो चुका है ना साथ-ार साल का तो ऐसा है बच्छों विकास ये भी दे सकते हैं विकास ये भी दे सकते हैं और विकास ये भी दे सकते हैं वहाई डेवलमेंट य यहां से भी में सकता है देश works ण则 सबूंजख के बहुत बढ़ेया पहुचा दिये हैं विजली पहुचा दिये और पास ही तो वे पहले पहुचा हुआ है त्सक्ति है और इनों किया ति क्या कर सकती है कि यहां से डवलेमेंट के चांसी थोड़ी ज्यादा लग रहे है यहां से भी development के chances ठीटाक लग रहे हैं और यहां से भी development के chances ठीटाक लग रहे हैं यह बाद ठीक है बच्छों यह बाद ठीक है A Y E 1 E 1 से A मिला या फिर इसको जैसे development इसको मैं A बोल रहा हूँ भई development का मिलना A है ठीक है यहाँ भाजपास से भी development मिल सकता है इसको हम बोलेंगे A Y E 2 और यहाँ Congress से भी development मिल सकता है भई A Y E 2 यह ठीक है बच्चे तो बटा इन सब ही E1, E2, E3 के बीच में यहाँ पर एक common event हुआ करेगी जिसको हम A के जरे represent क्या करेंगे यह वाला जो हिस्सा होगा this will be A by E1 यह वाला जो हिस्सा होगा A by E2 और इस वाले हिस्सा को बोला करेंगे A by E3 यह वा ठीक है दोस्त तो बीटा अब ऐसा है ना अब हमसे पूछ लिया जाएगा बीटा सोचो party कोई भी जीते development तक तो हर कोई पहुँचा ही रहे मेरे ख्याल से है ना तो उस विकास के होने की probability बीटा मैं जानना चाहते हूँ A का मतलब A का मतलब development ठीक है दोस्त उस development के होने की probability मैं find करना चाहता हूँ अब development की probability चीए तो आप बोलोगे कि development तो वहां से भी मिल सकता था या यहां से भी मिल सकता है या यहां से भी मिल सकता है और आपको मालू है जब यहां आता है तब plus होता है यहां से development मिलने की probability plus यहां से development होने की probability plus यहां से विकास होने की probability इस बात को मानते हो कि नहीं मानते हो development by e1 development by e2 and development by e3 यह बात समझा में रहा भाई प्लस कना पड़ेगा भाई आपको development चीए development ही पूरा development है भाई ले लो जिसको जितना development चाहिए भाई अब यह development है यहां से भी हो सकता है यहां से भी हो सकता है यहां से भी हो सकता है तो तीनों को plus कलो तो पूरे development की probability आजाएगी कि कोई से भी party चीते तुम development की probability बताओ कि विकास होगा कि नहीं होगा तो बड़ा विकास अवश्य होगा, अब देखो, development by even, development इस पार्टी ने किया है, ठीक है भाई, तो उस पार्टी ने अगर development किया है, तो ये ऐसे ही नहीं किया भाई, पहले ये election लड़े, मानते हो, और election में जीते हैं, और जीतने के chances क्या थे, अभी point 3 ना लिकर में simple p even लिख दू, जब ये लोग जीत गए, जो जीत गए, हो गया, जीते हैं अब ठीक है, अब विकास होगा, होगा, उसकी probability लिखेंगे हैं, मानते हो नहीं, मानते हो, multiplication theorem लगी है, तुम्हें, यहां से तुम्हें वहां पहुचना है, इस वाले root से, तो पहले वहां जाना पड़ेगा, फिर वहां जाना पड़ेगा, सीरा यहां से चलांग मारके वहां नहीं जा सकते हैं, ठीक है दोस्ते, तो वहां जाने के लिए इन तीनों में से, उसको select करन e2, मानते हो, जब यह select हो गया तो वहां, ठीक क्या लेखेंगे, e2 हो चुका है, अब चाहिए e1, यह होना है, अब पता नहीं होगा की नहीं होगा बाई, ठीक है न, वो बात अलग है, ऐसी, फिर ऐसी, development, e3, ठीक है, e3, और फिर आगे a by e3, अरे गीतिका, गीतिका, मेरी बेन तो नाराज तो नहीं होगी न, गीतिका जाया, गीतिका नहीं होगी है, चल ठीक है, इस से कल पूछेंगे न, इसलिया से फिर, यह लग की आमाजी पार्टी की फैन है न, अब एन उनको कम नंबर दे रहे न, यहां पर, तो हो सकता है, यह बोलो भाई, यह से बोले हो, क्या बोला, होने वाले हैं मतलब, ना, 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 ऐसा है, जीत गए हैं ने, जीत गए हैं, तो जीतने के बाद, डेवलेमेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, जैसे, मैं तेरे से बलूँ, पास्ट में इंडिया और क्या बोलते हैं, माल ने पाकिस्तान के मैच, 10 मैच वेड़े, जिसमें से 7 मैच इंडिया जीती, और 3 मैच पाकिस्तान जीती, तो इंडिया के जीतने के चांसे कितने हैं, 0.7 बोलेगा probability, आरने के, 0.3 बोलेगा, अब मैं बोलतों कि आज हम इंडिया और पाकिस्तान का मैच करवा रहे हैं, ठीक है, तो बता इंडिया जीतेगा पाकिसान जीतेगा, भाहि फिर ऐसे ना अनुझा थीक है भाहि ठीक है तेश बड़क्ती है आप में, लेकिन आप ऐसे प कुछ भी हो सकता है, वही सीन यहाँ पर है, हो भी सकता है, चांसेथ ज्याता है, डेवलमेंट होने के चांसेथ लग रहे हैं, बड़ क्या पता ना हो, 0.4 चांसेथ है की डेवलमेंट ना करें, ठीक ह decisions है, mister development होने के चांसेथ है और उम्हें पुछो development ना होने के chances क्या है? No development. तो वो क्या है? वो 0.4 हो जाएका. ऐसी इनों ले वोला विकास करेंगे 0.4 chances हैं तो नहीं करने के 0.6 chances हैं. समझभारा बात को? तो यह ज़स्ट यहां पर probability है कि हाँ कर सकते हैं यह E1, E2, E3 जो हैं वो यह देखा जा रहा है कि तुम्हारे सामने total candidate कितने हैं जिसमें से तुमने किसी एक को select करना है. जब एक select हो चुका होगा तब उससे तुम्हारी कुछ expectation होगी भाई. तो वो बात की बात होगी. जो चीज़ पहले select करनी है वो E1, E2, E3 है. जब कोई एक select हो चुका होगा तो उसके बाद भी कुछ होना है. जो बाद वाली जो चीज़े उसको A के ज़रे represent करने हैं. अब देखो बचो यह जो चीज़ मैंने लिखी है ना है यहापर. इस टोटल प्रोबैबिलिटी थेवरम. यह पहली थेवरम बनी है भाई. टोटल प्रोबैबिलिटी थेवरम. अब next आती है, base जो रहाँ. क्या बोलते हैं? सुधानशो सिंगला. यहर वाकिंग डेट देखा है? किसीने वाकिंग डेट? वाकिंग डेट? उसकी जो सबसे पहला सीजन होता है, उसमें क्या ना है? रिक ग्राइम्स होता है जो, रिक ग्राइम्स. वो बंदा मलब काफी टाइम तर मलब कोमा में रहता है और अचानक से बंदा काफी सालों के बाद उठता है हॉस्पिरल में उठता है तो वो क्या देखता है कि पूरे चारों तर सब जॉंबी बने हुए है न तो क्या बोलते हैं सदानशो सिंगला तू नहीं ऐसे हमार कोई है कोई जानकार ठीक है न वो बंदा भी अचाने से कहीं सालों के बाद उठता है ठीक है और वो जैसे हॉस्पिरल से बाहर दिखलता है न वो दिखता है बहिया कि रोड एक्दम साफ एक्दम मजबूत रोड बस चल रही है वहाँ पर पूरी एकदम बढ़िया वाली एकदम मल सब्सक्रा कुछ भी नहीं है सब डस्पीन में वहाई सब डाल रहे हैं कुडा जो भी हो रहा है सारे कम्प्ली ठीक है स्कूल एकदम टकाट है कि मसमन रखे हैं हर स्कूल में मातर 33 35 35 बच्चे हैं सब को एकदम रोजगारी रोजगार मिल रखा है समझ पा रहा है हां तो मिल गया है समझ पा रहा है विकास चाहिए था विकास मिल गया है अब यह समझ में निया रहा कि विकास किसका है वाई समझ पा रहा है यह विकास आहम आदमी पार्टी ने किया है बाजपा ने किया है या कांग्रेस ने किया है बच्चो कोशिन समझ पा रहे हो क्या कह रहा हूं मैं अभी तक आप यहां से वहां पहुँच रहे थे मैं कह रहो आपको सीधा यहां लेंड करवा दिया गया आपको सीधा यहां छोड़ दिया गया अब आपको यह पता नहीं कि यह हम वहाँ पहुँचे हैं तो इस root से पहुँचे हैं इस root से पहुँचे हैं या इस root से पहुँचे हैं पर जो अभी पहुँचे हैं जो बाद वाली event अगर हो चुकी है और बाद वाली event अगर हो चुकी है तो अब अब तुम से पूछ लिया जा रहा है कि तुम इस बात के chances ब करना है तो इसका मतलब क्या में ले सकता हूँ इस इवन और एका इंटरसक्शन अपॉन में एकी प्रोबैबिटी कंडिशनल प्रोबैटी लगा रहे की बिढगा नहीं यहापर इवन और एका इंटरसक्शन इन्युम्रेटर और ए हमारा आजागा इन डेनॉमिनेटर से बात ह ऐटर e1 अपाँ ए की प्रोबैबिटी हमने अबी पीछे निकाली थे यहशद है एकी प्रोबैबिटी है यह हमने ओलरी सिकाल रखिया फ्रोबैबिटी ओफ-इवन ए बाइ-वाइ प्रोबैबिटी ऑफ-इटु-ओ-ई-टू-इद यह-बाइ-टू-बाइग-ई-दरु- ऐसी देश में अगर चार पाटियां होगी तो यह E4 A by E4 तक चलेगा मात पर अगर दो ही पाटि होगी तब यह आएगा यह आएगा वो नहीं आएगा फिर उसके बाद numerator में E1 और A का intersection है तो ज़रा सोचो E1 और A का intersection बच्चे E1 यह रहा और A यह रहा क्या मैं बूल सकता हूँ कि यह वो विकास है जो आम आगमी पार्टी देगी तो आम आगमी पार्टी से अगर विकास दिये वहिया तो पहले आम आगमी पार्टी को जिताना पड़ेगा जिताना पड़ेगा जब जब जिता दिया तब विकास भी मांगना पड़ेगा मानते की नहीं मानते हाजी तर लो जी विकास हो गया और ये जो चीज़ हमने लिखी है विटा दिस इस बेस थेरम बोल भाई बात समझे में आई कि नहीं आई क्या बोलते हैं वंचिगा राजा क्या फॉर्ना डेरिविशिन समझे बीटा वंचिगा अंजली सुमेट हरियों अक्षे अरुशियानन्द बेजे में सैट हो बाया थोड़ा सा पूरा तो नहीं आया होगा बेटा अब पूरा भी समझ में आए गई नहीं अब देखो भी क्या बात के लिए तुमने ऐसी है चुप रहे अभी सरसर लगी रहती है आदी बच्चो ज्यान पूर्वक देखे का जरा अब बच्चो ज्यान से सुन लियो बात तेरे से बात करो मैं परना मुक्का यहां से आएगा कैमेरे से ठीक है तेरे मुबाइल से बार निकलेगा फर सीरा सुन रही है अब बड़ा केता कि अब बैग कंटेन फोर रेड बॉल और फोर ब्लाक बॉल कुई एक बैग है विच कंटेन फोर रेड बॉल और फोर ब्लाक बॉल बासु भाई ठीक है अनार बैग बैग 2 चोंतेन फें फोर रेड बाल और शीको बाई रादन, यार एसे बनाते हैं Your C एक बैग 2 है जिसमें रैड बाल कितनी है दो ब्लैक बाल है छे ठीक है वन अफ दी टू बैग इस सेलेक्टेट एट रेंडम एड बाल इस द्राउन फ्रॉंग द बैग विचिस फांद तो बी रेड ओहु तुना ध्यां से अब रैडम ली तुम किसी एक बैग को सेलेट कर रहे है तो इसका सेलेक्ट होना इवन होगा इसका सेलेक्ट होना इटू होगा इस बात को बानते हो जब मानले ये बैक सेलेक्ट होता है तो वहाँ से एक बॉल निकालना है बॉल निकलने के लिए रेड भी निकल सकती है निकलने के लिए ब्लैक भी निकल सकती है ठीक है और जब ये बैक सेलेक्ट होका तो निकलने के लिए यहाँ से भी रेड निकल सकती है better black निकल सकती है कोई sesने बोल भी दिया कि जो बॉल हो सकती है हो रूप जो चीद बाद में होगी वो हमारे लिए यह हुआ करेगी सभी बात है अच्छा मेरे को बात बता तेरे सामने क्योंकि दो ही बैग है तो आख बन करके तिरे को उसको सलेट करना हो तो उसके सलेट होने के चांसिस क्या में बोल सकता हूं इसके भी चांसिस आजया थे चांसिस है कुछ नहीं बोलेगा तो 50-50 वानेंगे भाई तीन बैग रख लोगे तो 1-3,1-3,1-3 हो जाएगे अच्छा अगर मैं बोलू कि मालने यह सेलेट हो गया तो यहां से रेड बॉल के निकलने के चांसिस क्या में बोल सकता हूं 4 by 8 होंगे अगर मैं यहां से रेड बॉल निकालना चाहूं यहां से रेड बॉल तो 2 by 6 होगा यह भाई ठीक है ओ 2 by 6 हो 2 by 8 2 by 8 ऐसी रहन देते हैं बुटा ठीक है न अब मुझे एक बात बता भाई क्या रेड बॉल निकल चुकी है बोले बटा अंजली बोली है उसका वन बाई टू कैसे था बिटा बाबात उसको अंदर कुछ दिखी नहीं रहा तेरको अभी तेरे सामने दो बस्ते रखें हुए बस्ता समझती है ना बैग जोले अब बैग के अंदर गेंदे हैं बॉल्स अब वो दिख थोड़ी नहीं है आपको बद दो बैग दिखाई दे रहे हैं समझ रहे हैं अब उसके सलेट होने की चांसिस क्या मैं वन बाइटू नहीं बोलूँगा क्यों क्योंकि दो ही बैग थे उसको सलेट करना है इसके सलेट होने की चांसिस वन बाइटू बोलूँगा क्यों क्योंकि दो ही बैग है तो वन बाइटू नहीं समझी अरे, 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 यह कैसे था, यार, अरे, बाफ, अरे, आजा, ओके, तो, बच्छो मेरे, इस बैक के सलेट होने के चांसे भी 1 by 2 हैं, इस बैक के सलेट होने के चांसे भी 1 by 2 हैं, वासु भाई, इसने बोला, विचिस फांड तो बी रेड, पांड बलब, रेड निकल चुकी है, इस बात को मानते हो, रेड बाल बैक से निकल चुकी है, निकल चुकी है, नाँ, find the probability that the ball is drawn from the first bag, ये जो red ball निकली है, वो यहाँ से निकली है, तो बोले चुकी सा, निकल निकल, तो कहीं से भी निकल सकती है, चुकी red ball तो उसके पास भी थी, red ball उसके पास भी थी, तो probability किस हीच की पूची गई, that it was from the first bag, क्या यह समझे में आया की नहीं आया बच्चों यस नो आयूशी ठीक है की नहीं है वासू रोमेल हर्यों वेटा बच्चों मेरे नौ हमें चाहिए पी एवन के अपॉन में एग इसको निकालने लिए फॉर्मला क्या है इवन एबाई इवन दिनौमिनेटर में पूरे एक ही प्रोबैबिलिटी आती है इवन एबाई इवन एटू एबाई एटू जबाई ठीक है इवन की प्रोबैबिलिटी वन बाई टू है एबाई इवन की प्रोबैबिलिटी फॉर बाई एट है इवन की प्रोबैबिलिटी वन बाई टू फॉर बाई एट वन बाई टू यहाँ से एबाई इटू जिसस्टू बाई एट सबके denominator से 16, 16, 16 cancel, उपर बचेगा 4, भीच बचेगा 4 प्लस 2, 4 बाई 6 और आंसर है 2 बाई 3, यानि कि अगर red निकली है, तो जाते तर चांसे इसके ये हैं कि वो यहां से निकली होगी, उसके यहां से निकलने के चांसे 1 बाई 3 होगे, और वहां से निकलने के चांसे कितने 2 ब उसका sum 1 नहीं होता, development क्या है? मेरी बाई सुमटा, वो जो 0.6 है न, वो इसके according select की गई है, मतलब, मैं आप से बोलू, कैसे बोला जाए इसको यार, वो जो 0.6 हमने लिखाने लाए यहां पर, 0.6, वो सिर्फ इसको ध्यान में रखकर बनाए गई गई है, इसके according, उसको आप इस पूरे से compare नहीं कर सकते है भाई, हाँ अगर आप बोले हो कि इस E1, इस क्या बोलते हैं, E3 और इस E2, इन तीनों की probability को जब हम प्लस करेंगे न, तो इन तीनों की probability को प्लस करके हमेशा क्या आएगा, वो हमारा 1 आ सकता है, वो value हमारी क्या सकती है, वो बना सकती है, और आएगी, कहीं बार क्या होगा, हमें question में E1, E2 की probability देदेगा, E3 की नहीं देगा, question ऐसे missing, value, value question बनेंगे, तो वहाँ पर आप क्या करोगे अच्छिए कि 1 में से इन तीनों को आप क्या करोगे, लेकिन इन तीनों की probability हमेशा कोशिल में mention हुआ करेगी, कहीं बार आपको दिखेए कि वह जोड़के 1 नहीं आ रहा है, कहीं बार दिखेए कि 1 आ रहा है, यह 0.6 है वो किसी इसकी probability है कि इनके द्वारा development होगा अगर मैं पुछो इनके द्वारा development नहीं होगा तो उसकी probability क्या है 0.4 है ऐसी जो 0.4 है वो किसी इसकी probability है कि development इनके द्वारा हो रहा है मैं बोलू इनके द्वारे development नहीं होना तो क्या है तो आप बोलो जो 1 में से 0.4 मैंस किना पड़ेगा तो उसका इन बाकी दोस्ते कोई लेना देना नहीं होगा मेरी भेंड ठीक है एक कोशन और सेट किया जाए माइन में क्या बोलते हो अब ये बच्चो एक लास्ट कोशन फिर छुटी फिर मैं समझाऊंगा न कि हाँ भीज में पूरे एकदम बाद बढ़िया से सट है इससे फिर वंशिगा का जो डाउटन वो भी क्लियर हो जाए पूरा कंप्रीट आयुशी मेरी बेन तेरे को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है तू बोल दे यार असुरोमीन हरियों सुमेट सब हैं और श्यान दे ओके बोला या बिटा आप दे स्टुदेंट्स इनक कॉलेज इस नोन देट सिक्स्टी परसेंट डिसाइडिं होस्टल हॉस्टल में कितने बच्चे हैं 60% and 40% are डे स्कॉलर्स हॉस्टल में रहने वाले और सीधा प्लास के वाल अपने घर जाने वाले ठीक है बच्चो दो परकार के लोग हमारे पास अच्छा यह हॉस्टल में जो जाने वाले बच्चे हैं वो हैं 60% और डे स्कॉलर्स वाले कितने हैं 40% बासू यह ठीक है फिर कहता है कि प्रीवियस यह रिजल्ट रिपोर्ट देट 30% of all the students who reside in हॉस्टल attain A grade जो हॉस्टल में रह रह रहे थे क्या सब बच्चों की A grade आएगी बोलो भाई सब कितने हैं आएगी ना कुछ की A grade आएगी भी कुछ की नहीं आएगी भाई तो A grade लाने वाले जो बच्चे हैं जो बात वाली event वो A है A grade लाने वाले जो बच्चे हैं वो कितने % है वो 30% है अच्छा 20% of the day scholar attain A grade कर रहे हैं यहाँ पर जो बच्चे है यहाँ 20% है यहाँ ठीक है तो बटा प्रोबैबिट तो यहाँ पर प्रोबैबिटी पास्ट एक्स्परियंस के बेसिस पर बता रहा है ना भाई इस पुराने चीजों के आधार पर पुरानी घट्नाओं के आधार पर तो वहाँ पर भी जो प्रोबैबिटी जो लिखी गई थी पास्ट एक्स्परियंस के बेसिस पर तो लिखी गई थी ना यार जो दोस्त हाँ और ऐसा है अगर मैंने नहीं बोला तो मैं फिर से बोल देता हूं सारा पास्ट एक्स्परियंस के वेसिस पता पुरा ठीक है दोस्ते अगर माल ले यह 70 होता यह 80 है क्या 1 से कम है अब तो बोले कि सर ऐसे कुछ भी अपनी वड़ी से लिख लिए आप पका गरत लिख रहे होंगे तो एक काम करते हैं पिटा समझ गी ना फिर ठीक है अगर समझ गी है तो पता मुक्का खाती में से तीस परसंट और यहां पर दीस परसंट बलब जैसे यह समझ लो कि अगर मालो यहां 100 बच्चे हैं तो 100 में से 60 बच्चे यहां गए 40 यहां गए ठीक है उन 60 में से 30 परसंट यहांने की 18 बच्चों का A-grade मिला है और यहां 40 में से 12 20 परसंट यहांने की 8 बच्चों को A-grade मिला है तो यह सी ने बड़ा है यहां पर तो वो जो चिनी लिखी गई है यह वो इसमें जो element ने उनके basis पे वो लिखा जाता है तो यह क्लियर है सबको अब जो है अब जो है बेटा क्या बोला गया वासु भाई करकि at the end of the year one student is chosen at random साल खतम हुआ हमने किसी एक बच्चे को ऐसी इधर आ भाई तु ठीक है ना पकड़ा one student is chosen at random from the college और पूछले बदा वे तिरे मार्क्स कितने आ रखे हैं करा ए ग्रेडर रखी है अब वासु भाई तुने बच्चे से पूछे तिरे मार्क्स कितने आ रखे हैं वो भाई क्या बोल रहा है भाई मेरी ए ग्रेडर रखी है ठीक है वासु तु क्या बता सकता है कि वो बच्चा हॉस्टल वाला या डे स्कॉलर है होने के लिए वहां कभी हो सकता है क्योंकि वहां के बच्चे भी होश्यार होते हैं और ये बच्चे भी हुनार होते हैं दोने जगे की हो सकते हैं तो वट इस अच्छा यानिकी ये वाली इवेंट हो चुकी है राइट बाद वा वाले बच्चे का select होना मान लेते हैं E1 और इसको मान लेते हैं E2 यह हो गया common event एक्जाइम में याद रखेगा यह चार्ट में आपके सामने बना देता हो और आपको बड़ा मजासा आजाता है एक्जाइम में ऐसे बनाओगे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन लिखकर जरूर आन तरीके से consider the events एक event E1 एक event E2 और एक event E2 यह क्या represent कर रहे हैं यह तो बता होगे न बच्चों तो E1 represent करता है किसी hostel वाले बच्चे को E2 represent करता है किसको डे स्कॉलर को और यह represent करता है ग्रेड ए अब E1 हॉस्टलियर बच्चे कितने हैं आप बोलोगे चालिस परसेंट सॉरी इसके ते साट परसेंट E2 कितने हैं? चालिस परसेंट याद रखीगा इन दोनों को प्लस करके वन आना चाहिए है मैं बोलो AYE1 हॉस्टल वाला बच्चा उसकी है A ग्रेड कितना? तीस परसेंट है डे स्कॉलर बच्चा उसकी है A ग्रेड 20 परसेंट कोशिन में बोला गया है कि हमने एक बच्चे को सलेट किया और उसकी A ग्रेड आ चुकी है क्या मैं बोल सकता हूँ? A हो चुका है A हो चुका है, now find the probability that, what is the probability that he is a hostilier वो जो बच्चा है वो एक hostilier होना चाहिए यह आपको find करना है, इसको find करना है वही तो फॉर्मात्र को मालूम है e1, a y e1 denominator में एक ही probability आती है, total probability theorem e1, a y e1, e2, a y e2 और e1 था कितना? 60 बटे 100, ay e1, 30 बटे 100, 60 बटे 100, 30 बटे 100, 40 बटे 100, 20 बटे 100 सबके denominator से 10,000 कर जाएगा? 100, 100, 100, 6, 3, 18, 4, 2, 8, 18 कि बटे में 26, 9 by 13 चैकर बड़ा, आंसर ही है कि नहीं है, पीस देख़े स्क्रेट बट, आज चुटी नहीं थी यार, चुटी के लिए थोड़े बोला था आज संडे है, और संडे हमारी हर संडे को क्लास होती है, पढ़ने को बोला था मैंने ये बोला था कि हाँ हो सकता है कि 16, 17, 18 में मुझे शायद मुझे 2 या 3 दिन का ओफ लेना पड़े मैंने ये कहा था आपसे, ओके सो ठीक है, शुरू करते हैं फिर आज की क्लास जो भी बच्चे जोड़ चुके हैं, आज की कक्षा शुरू कर जा भाई, फिर आप लोगों की परमिशन से पिछली क्लास में मैंने आप लोगों कोई कॉंसेट सिखाया था कि हमारे पास कोई 3 या 2 इवेंट हो सकती है, E1, E2, E3 ठीक है, हमारे पास कोई 3 इवेंट है, E1, E2 या E3 इन 3 में से हम लोगों को किसी एक को चूज करना होता है, हम उसको भी चूज कर सकते हैं, इसको भी चूज कर सकते हैं, उसको चूज कर सकते हैं यहाँ पर probability of E2 यहाँ पर probability of E3 अब इन तीनों में से किसी भी एक को जो हम select करते हैं तो select करने के बाद ना हमें कोई एक और event को perform करवाना है और वो जो event है वो इन में से किसी एक को select करने के बाद ही perform करवाई जा सकती जैसे मैंने पिछली ग्लास में आप से बोला था कि कॉलेज में कुछ बच्चे day scholar भी हैं कुछ hostel year भी है day scholar वाले बच्चे भी टॉप कर सकते हैं hostel year बच्चे भी टॉप कर सकते हैं ऐसे ही आम आदमी party, BJP, Congress इन सब को जब हम select करेंगे तो इन के जरिये इन तीनों के ही जरिये हमें development मिल सकता है development सब के जरिये मिल सकता है तो जो बाद में जो event होने वाली है एक common event हुआ करेगी भाई एक common event जो हम यहां से भी achieve कर सकते हैं यहां से भी और यहां से भी इस रस्ते से वहां पहुचने की जो प्रक्रिया थी उसकी जो probability थी, it was probability of a by e1, probability of a by e2 and probability of a by e3, probability of a by e3, यह हमारे पास था भाई, ठीक है, तो हम लोग बोल रहे थे, कि this is probability of e1, a by e1, फिर प्लस में probability of e2, फिर प्लस में a by e2 and ऐसे ही, so on हम ऐसी e3, a by e3, ऐसी आगे तिक हम लोग इसमें बढ़ते रहा करते हैं, बचों इस फॉर्मले का नाम क्या था, क्या किसी को याद है, क्या किसी को याद है, इस फॉर्मले का नाम क्या था, इस फॉर्मले का नाम था भाई, total probability total probability theorem total probability theorem बल्कुल भई, total probability theorem, ओके, अब इसमें ही अगर हमसे बोल दिया जाता था कि माल लो, ये event हो चुकी है जो बाद वाली जो जीज़ बाद में होने चाहिए थी वो चीज़ हो चुकी है अब तुमसे पहले वाली event के बारे में पूछ लिया जाता है e1 by a यह आपसे पूछ लिया जाए तो यहाँ पर जो formula था denominator में तो यह पूरा आजाय करता था e1 a by e1 plus में probability of e2 a by e2 and so on numerator में जिसने यहाँ पर e1 लिखा है न तो यहाँ रहेगा probability of e1 probability of a by e1 ठीक है बस कितना ही आ रहेगा और मालनों यहाँ पर e2 होता है तो वहाँ उपर e2 a by e2 आ जाता है यहाँ e3 होगा तो वहाँ पर e3 यहाँ a by e3 आ रहेगा बस इतना ही यहाँ पर change होता है तो इसका नाम था भाई क्या इसका नाम था base theorem इसका नाम था भाई base theorem यहाँ तक सहीए की नहीं बच्चों यहाँ तक सहीए की नहीं भीटा यह ठीक है नहीं तक यही आया थीक हमने पढ़ा भी था पिछली क्लास में यस सर्च ओके अब जो है भीटा अब आज की जो क्लास है आज की क्लास में अब हम अच्छे अच्छे कुछ कोशन फटा फट से देखते हैं जल्दी से और यह topic खदम करते हैं ओके सो मैं सबसे पहले यहाँ पर कोशन उठाता हूँ कोशन नमबर कौन से उठाया जाए कोशन नमर उठा लेते हैं 8 कोशन नमर उठाते हैं सबसे पहले easy कोशन उठा रहा है सबसे पहले जिससे आप सभी बच्छे समझ भाएं कोशन नमर 8 बटा में नहीं आपके सामने तर उठा के रख दिया है कोशन आप यहाँ पर देख सकते हैं अब दखिए कहता कि a factory has two machines a and b sir one and seven में doubt है don't worry बटा मैं सब करा रहा हूँ निश्चिंत रहो sir blur आ रहा है blur कैसे आ रहा है नहीं blur नहीं होगा बटा क्या screen सही नहीं आ रही बच्छे चलिए checker के बताओ क्या screen सही नहीं आ रही है ठीक है सही है सही है बटा एक बार exit हो की दुबारा से entry करो बटा I think थोड़ा internet आपका slow है इसलिए हो सकता है कि थोड़ा blur आ रहा हो otherwise दुबार तो नहीं रहना चाहिए बटा एवर exit करके दुबारा आ जो ठीक है फिर सही हो जाएगा okay so question हम देखते है कहता कि question को ध्यान से देखेगा कोशिन को ध्यान से देखेगा बच्चे कहता कि a factory has two machines A and B factory में दो machine है एक है machine A और एक है हमारे पास machine B machine A and machine B past record shows that machine A produced 60% of the items कोई भी आऐटम अगर produce हुआ है तो समझ लो कि 60% chances यहीं कि रहे हैं कि यहां से produced हुआ होगा और 40% chances हैं कि रहे हैं कि रहे हैं gucken production अगर करना है तो जादतर प्रोडेक्शन हो रहा है वो यहां से रहा है यहां से 40% ही production हो रहा है ठीक है यहां से भी production करने के लिए machine A भी select कर सकते हूँ, machine B भी select कर सकते हूँ यहां से 60% time select होता है, यहां से 40% time कहते हैं कि further 2% of the item produced by machine A and 1% produced by machine B were defective अब ज़रा सोचो, machine A अगर कोई product बनाती है, तो बनाने के लिए वो defective भी बना सकती है और वो machine B भी defective बना सकती है, ठीक है बचो, defective product यहां से भी बन सकता है, यहां से भी बन सकता है ठीक है, अच्छा आप इसको ऐसे सोचो, non-defective product, non-defective वो यहां से भी बन सकता है और यहां से भी बन सकता है, दोनों ही situation possible है ठीक है भाई defective भी बन सकता है, non-defective भी बन सकता है तो एक प्रकार से मैं देखा जाए, तो मैं इसको भी common event A बोल सकता हूँ और इसको भी common event A बोल सकते हूं जो बाद वाली event उसको A बोलते हैं बट याद रुखे हमें A जो है ना ये quotient के according लेना पड़ता है आप अपनी मर्जी से defective non-effective नहीं ले सकते हैं हम quotient के according ही इसको select क्या करते हैं यहाँ पर क्योंकि इसने बात किसी इसकी बोली है इसने बोला कि further 2% of the item produced by machine A यहाँ से जो भी item बने हैं ना जैसे मानलो कोई 100 product थे हमारे पस ठीक है 100 में से 60 तो वहाँ चले गए और 40 यहाँ चले गए जो 60 यहाँ आए वो 60 में कितने defective निकले 2% याने कि 12% कितना हो जागा 60 का 2% यह 1.2 यह हमारा क्या बटा वो इधर आ गया यहाँ से 1.2 इतना items हमारे defective होके निकले हैं ऐसी यहाँ से कितना यहाँ से 1% तो यहाँ पे 40 आए थे थे ना तो 40 का 1% है 0.4 यह यहाँ से इतना defective होके निकले हैं तो बच्चे यह होगी defective वाली बात तो defective project दोनों ही मशीनों से निकल सकता है अब portion में देखते हैं बोला क्या गया भई कहता है कि all the items are put into one stockpile and then one item is chosen at random भई जो भी production हुआ है न जो भी production जो भी item तुम बना रहे हो production होने के बाद तुम उसको भाई सबको एक अठा कर दो ठीक है और आख बंद कर गए randomly किसी भी एक product को उठाओ check करो वो defective है या non-defective है ठीक है defective भी हो सकता है non-defective भी हो सकता है देखते कुछ में क्या बोलता है कहते कि one item is chosen at random from this and is found to be is found to be defective हमने पहले production किया यहां से भी production हुआ यहां से भी production मा जो total production था उसको हमने एक अठा कर दिया उसके defective product भी है उसके non-defective product भी है उसके द्वारा बनाएगे product भी है हमने किसी एक product प्रोड़क्ट रेंडमली उठाया और वो defective निकला defective निकल चुका है है, defective, अगर बोलता कि वो defective नहीं, वो non-defective निकला है, तब आप यहाँ पे defective नहीं, तब आप यहाँ पे non-defective लिखते हैं, कोशन के according बिटा हम लोगों को एचेंज करना होता है, बात समझ मेरी बच्चो, अब देखो, बोला गया है न, कि यहाँ से 2% defective निकलते हैं, और यहाँ से 1% defective निकलता है, मालो कोशन में बोलता, कि हमने जो एक product randomly select किया था, वो निकला non-defective, वो निकला non-defective, तो इस situation में, यहाँ से भी non-defective निकल सकता है, और यहाँ से भी non-defective निकल सकता है, तब याद रखेगा, तब यहाँ पर 2% and 1% मत लिखना, तब यहाँ पर आपको 98% and 99% लिखना पड़ेगा भाई, क्योंकि total जो इसका production था, उसका 2% defective है, तो non-defective कितना रहा होगा, 90%, इसके production का 1% defect effective है, तो non-defective कितना रहा होगा, 99%, कोशिन के according हम लोगों को इस A को change करना होता है, तो इतना मेरे ख्याल से आप लोग समझ पाए होंगे, और एसा है न, मैं यहाँ पर events लिख लेता हूँ, events E1 क्या लिख लेता हूँ, machine 1 is selected, machine A is selected, event E2 लिख लेता हूँ, machine B, machine B is selected, मैं एक common event A यहाँ पर लिख लेता हूँ, common event A जो बाद में होती है, defective item is produced, defective item produced, so बच्चे ऐसा है न, 60% यह हमारे ले काम करेगा E1 का, यह हमारे ले काम करेगा E2 का, यह हमारे ले काम करेगा AYE1 का, और यह हमारे ले काम करेगा AYE2 का, मुझे यह बताओ बच्चे, हमें question में बोला गया कि common event जो A है, जो बाद वाली event वो हो चुकी है, हो चुकी है, जो हो चुकी है, जो हो चुकी है, वो denominator में आ जाएगी, now what is the probability that it was produced by machine B, it was produced by machine B, याने की E2, क्या इस question को अब आप लोग आगे खुद से solve कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती हूँ बचा, जले ल total probability के भी question होते हैं, बिलकुल होते हैं बिटा, आपकी NCRT में total probability का सिर्फ एक ही question है, और वो भी first question है, I think, 13.3 का सबसे पहला question, एक example भी है, एक example भी है, right, okay, so ये इसको आगे घर पे खुद से कर लोगे ना बच्चे, yes no, ये, yes no बता दो बिटा, अनसर बता दो, अर्पित क्या पोच रहां बटा, क्या बता दो, आंसर बता भी दिया, अर्पित तू क्या बताना है, बढ़ा, पूरा solve करवा दो, पूरा solve करवाने के लिए के लिए बचे, हमने e2y a निकालना है, तो इसके लिए formula मैं थोड़ी पहले लिख वाया, कि denominator में आएगा P E1 A by E1 यह तो formula ही आपको याद दखना पड़ेगा भाई ठीके कैसे बना वो मैंने logic आपको सिखाया numerator में देखो E2 है तो उपर आजएगा E2 A by E2 यह लिखाया दाना मिटा कि अगर यहाँ E1 हो तो उपर E1 A by E1 आएगा अगर यहाँ पर E2 हो तो उपर E2 A by E2 आएगा So values हमारे पास है A by E1 है 2% A by E2 है 1% E2 है 40% 40% को 40 by 100 लिख लो A by E2 है 1% फिर E1 A by E1 60% इंटो 2% प्लस 40% इंटो 1% सो बच्चे नीचे से 10,000 10,000 कैंसल उपर रहेगा 40 120 प्लस 40 40 by 160 आंसर विल बी 1 by 4 कोशन नमर 9 कोशन सरको देखा देरा बच्चो काता कि सर इधर पर दोनों मशीन से 1 by 2 क्यों सलेक्ट नहीं करना है क्यों नहीं सलेक्ट करना है क्योंकि कोशन में कुछ ना मेंशन होता कोशन में कुछ ना मेंशन होता कि हाँ भई कोई प्रोडिट रैंडबली कहीं भी चले जाता है प्रोडक्शन के लिए तो उस सिचुवेशन में तब आप क्या बोलते 1 by 2, 1 by 2 नहीं कोशन में खुद यह स्पैसिफाई कर दिया गया है कि हाँ भई हमारे जितना भी हमारे पास raw material होता है उसमें 60% material यहां जाता है और 40% वहां जाता है ठीक है इतरह ओके 2 groups are competing for position on the board of directors of a corporation the probabilities that the first and the second group will win are 0.6 मैं दो ग्रूप है जो लड़ाई कर रहे हैं एक है हमारा group A और एक है हमारा group B एक group A है और एक group B है ठीक है बच्चे दोनों election लड़रे हैं भहिया ठीक है नहीं किसी इच के लिए board of directors में जाने के लिए ठीक है अब ऐसा है select ये भी board of directors में भी है ये भी select किये जा सकते हैं और ये भी select किये जा सकते हैं position उनको भी अच्छी मिल सकती है यहाँ पर भी मिल सकती है ठीक है बोला गया है if the first group win the probability of introducing a new product is 0.7 भाई अगर ये group जीता ना तो ये market में लेके आएंगे एक new product और new product ये लेकर आएंगे पड़ अगर ये जीती तो नया product तो ये भी ला सकते हैं सभी बात है बच्छो तो नया product लाने के chances यहाँ पर 0.7 probability है और नया product इनके द्वारा आएगा and the corresponding probability is 0.3 इनके द्वारा नया product देखने को मिलेगा वो है 0.3 ओके तो कहते हैं कि find the probability that new product introduced नया product introduced हुआ है was by the second group करा भाई कि अगर मानलो ये common event है A इसको मानलेते हैं E1 इसको मानलेते हैं E2 ये हमारे लिए हो जाएगा A by E1 ये हमारे लिए हो जाएगा A by E2 इसने बोला कि नया product launch हुआ है बट किसकी द्वारा it was by the second group second group it means E2 बोलो बटा क्या इस question को आप लोग खुद से solve कर पाएंगे कि निकर पाएंगे same question same formula में हमको values put करनी है yes no अब तुम चाहोगे कि मैं ये calculation करवा हूँ तो please बटा याद रिखीगा ये जो चार्टा बना रहे हूँ exam में सिब ये बना कि मत आना भाई ठीक है पता है ना कैसे करना है लिखना है proper consider the following events event even में क्या लिखोगे यहाँ पे लिखोगे group A is selected group A wins ऐसी यहाँ पे group B wins proper even क्या आगे लिखना है E2 का आगे लिखना है फिर A का मतलब क्या है new product is introduced ठीक है फिर ये question mark होगे फिर आगे formula mention करना और तब बटा values put करना इसमें बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे ये होता है question number 10 question number 10 ये जितने भी question करा रहो सब question important है कोई सा भी paper में आ सकता है अगर हम बोले कि नाना ये important है यही आएगा भाई वो गड़ बड़ है इस topic से आसान भी आ सकता है मुश्किल कोई भी question देखने को मिल सकता है आपको सारे आने चाहिए कहता कि suppose a girl throws a die if she gets five or six she tosses a coin three times देखो भाई लोग dice को throw करते हैं तो dice को throw करके उस पर one, two, three, four, five या six कुछ भी आ सकता है अब जोड़ा सोचो five, six आएगा तो क्या बोलता है या तो five आए या तो six आए इन दोनों situation में क्या करने के लिए बोल रहा है करें पांच आजाए तब भी अच्छी आजाए तब भी तुमने क्या करने you have to toss a coin three times और आपको मालू है coin को जब तीन बार toss करते हैं तो उस situation में हमारे total आठ outcomes होते हैं आठ outcomes क्या क्या होंगे चार तो ही होगे अब यसी ttt, tth, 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 h, h आजी सो यह हमारे 8 outcomes हो जाएंगे बाई अगर पांच आये तब भी यह 8 होंगे six आया तब भी यह 8 हमको देखने को मिलेंगे लेकिन अगर मालनो dice पर आया one, two, three, four dice पर आता है one, two, three, four तो क्या बोलता है if she gets one, two, three, four on the die she tosses a coin once तब उसने सिक्के को सिर्फ एक बार उचालना है और सिर्फ एक बार सिक्के को उचालोगे तब तुम्हें मालनों है या तो head आएगा या tail आएगा इन दोनों में से कोई ची जाएगा देखो मालनों कॉइन पर आया one तब भी head tail two आया तब भी head tail three पर भी head tail four पर भी head tail ये question मैं इसने बोल दिया भाई ठीक है फिर बोलता है कि भाई लोग जड़ा समझना ये हो ये है वो तन्या लड़की है कोई ठीक है नी प्यार इसी हमारी बेहन और इस बेहन ने बोला कि मैं throw करूँगी एक dice को तो dice पर वैसे तो आने को one b भी आ सकता है two b भी आ सकता है three b, four b, five b, six b तो five और six के लिए इसने एक अलग criteria रख लिया है और one, two, three, four के लिए इसने एक अलग criteria रखा हुआ है one, two, three, four के लिए भी criteria है और five, six के लिए भी इसने कुछ एक condition आ पर लगा रखी है देखो बई, आने को वो भी मिल सकता है ये भी मिल सकता है उसके आने के chances जब हैं बैस को थो करते हैं बच्चों जड़ा सोचो dice पर one, two, three, four आने के chances क्या होंगे क्या में लिए सकता हूँ ये four by six होगा बोलो बाई four by six लिए सकते हैं ऐसी dice पर five और six आने के chances हम लिए सकते हैं यापर two by six मेरे कहल से इसमें किसको कोई दिक्कत नहीं है ये बच्चों येस नो ठेंगा भी दिखा सकते हैं अक्षे साहा को clear है मेरे कहल से अब सोचे बच्चों हमने dice फेकी dice फेकी अब उस पर कोई भी number आया होगा चाहे one, two, three, four आया होगा या five, six आया होगा उसके बाद हमने coin को तो जरूर टॉस करना है या तो तीन बार करेंगे या फिर एक बार करेंगे coin तो जरूर टॉस हो रहा है क्या बोलता है she obtained she obtained exactly one head बच्चों exactly one head exactly one head उसको क्या मिला exactly one head मुझे बताओ क्या exactly one head इस situation में मिल सकता है बोलो भाई one, two, three, four आने पर भाई यहां तो exactly one ही होगा जू भी होगा यह तो exactly one head होगा यह exactly one tail होगा तो one tail वहाँ से exactly मिल सकता है यहां से मिल सकता है exactly one आचा one head बोला है nा head exactly one head exactly one head भी मिल सकता है exactly one tail भी मिल सकता है exactly one head तो one head यहां से मिल सकता है ठीक है और in situation में exactly one head मिलने के chances जो है guys वो है one upon me two मानते होंगे आप लो अब बताओ अगर dice पे five या six आया होता तो क्या यहां पर exactly one head हो सकता है exactly one head तो बोलेंगे yes one two and three तीन chances जो है three by eight तो बेटा यह हो गया हमारे ले क्या e one यह हमारे ले हो गया क्या e two यह हमारे ले हो जाएगा क्या a by e one यह हमारे ले हो जाएगा क्या a by e two exam में लिखियेगा consider the events e one का मतलब क्या है die shows one two three और four इन चार में से कुछ die ने शो किया होगा event e two क्या है die shows five और six और एक common event जो die पर जब number आएगा तो उसके बाद coin throw करना पड़ेगा और coin throw करने के से कुछ हमें मिलेगा क्या मिला exactly exactly one head और कोशिन में बोल दिया गया कोशिन में बोल दिया गया है कि she obtained exactly one head she obtained exactly one head now find the probability that find the probability that she threw one two three or four one two three four हमें exactly one head मिला है वट वो इस रस्ते से मिला है it means e1 मुलो बेटा समझ में आया की नहीं आया अरित्रो अरित्रो मैंने बोला है कि आपने बोला कि सर्फ five and six का probability one by six into one by six क्यों नहीं है पहली बात उसन बेटा ये five and six नहीं है ये five और six लिखा है मैंने डाइस पर या तो five आ जाए या six आ जाए तो सिर्फ five आने की अगर मैं बात करूँ अरे यार हलो अब सुनाई दे रहा बच्छो हलो सुनाई दे रहा आप ठीक है ना हाँ आप ठीक होगा ओके सु मैं करूँ डाइस पर सिर्फ five आने की probability will be one by six डाइस पर सिर्फ six आने की probability will be one by six और जब या आता है अंगरे जी का और आता है तब प्लस करते हैं five आने की probability प्लस six आने की probability will be two by six देख बड़ा two by six मैंने या पर लिखा है क्यो रित्रो अब तु खुद सोच ना गर डाइस को तुमने एक बार ठो किया तो five भी मिल जाया और six भी मिल जाया दोनों कैसे possible है कोई एक चीज मिलेगी या तो five में लेगा या six में लेगा तो मैं लिख दूँगा two by six आगे का काम हो जाएगा बच्चो ये बताओ जिलिस से ठेंगा दिखा सकते हैं सभी बच्चों ये खोशन अगर एक बार में समझ में आ गया भाई बहुत बड़ी उपलब्दी है मेरे ले बढ़ेंगे आगे ये भी होता है एक बड़ा ही easy सा कोशिन चलता है बड़ा famous सा कोशिन चलता है इस पर पहले value based कोशिन बड़ा करते थे इस पहला की क्या value based कोशिन अब आएंगे भाई की नहीं आएंगे इसका मालू है बोला तो है करा की an insurance company insured 2000 scooter drivers बाई कोई company है जो scooter वालों का भी insurance करते हैं कार वालों का भी insurance करते हैं और truck वालों का भी insurance किया जाता है जो insurance company थी भाई इन्होंने 2000 scooter वालों का insurance कर दिया probability नहीं दी बता दिये direct data दे दिया कि लो भाई हमने जिनका insurance किया है उसमें 2000 लोग scooter चलाते हैं 4000 लोग car चलाते हैं और 6000 लोग truck चलाया करते हैं ठीक है अब देखो ऐसा है ना scooter चलाओ, car चलाओ, truck चलाओ तुम चलाओगे भाईया, सही सलामत जाओगे, सही सलामत आओगे लेकिन कभी-कभी बिटा दुर घटनाय हो जाती हैं कभी-कभी अनहोनिया हो जाती हैं कहता है कि probability of an accident are 0.01, 0.03 and 0.015 respectively of ठीक है, बाई, scooter वाले का भी accident यहां पे हो सकता है past record के basis पे बता रहे होंगे कि हाँ हमने 1000 लोगों का insurance करवाया था और उसमें से 10 लोगों का कार वालों में कितना आजाएगा बटा कार वालों में हमारी कितने हैं 0.03 ऐसे ही ट्रक वालों में कितने भाई हमारे ट्रक वालों में 0.15, 0.15 तो accident देखो, accident तो बात की बात है आप पहले किसी एक बंदे को select करोगी या तो scooter वाले को, car वाले को, truck वाले को ठीक है और उसके बाद जिसको भी select करोगी बाद में उसका accident हो सकता है भाई, क्या बोलता है one of the insured person meets with an accident भाई, किसी एक दिन बुरी खाबर आई है कि भाई, किसी व्यक्ती का accident हुआ है accident हुआ है, हो चुका है, अब वो बंदा जिसका accident हुआ है, वो होने के लिए scooter वाला भी हो सकता है, car वाला भी हो सकता है, truck वाला भी हो सकता है तुमसे क्या पूछा गया, what is the probability that he is a scooter driver, तुम अब यह पता लगाओ, बलब इस चीज की probability find करो, कि वो एक scooter वाला होगा scooter वाले के accident होने के chances कितने हैं, हम यह जानना चारे हैं भाई, तो यहाँ पर भाईया, यह अपना risk management आ गया भाई जिनका accident के chances ज़्यादा, उनका insurance premium भी उतना ही ज़्यादा, हाजी बच्चो, scooter वाला, हम यह आप लिख लेंगे, E1 रिप्रेजेंट करता है किसको, scooter वाले को E2 रिप्रेजेंट करता है कार वाले को, E3 रिप्रेजेंट करता है हमारे रख वाले को, और चाहे कोई भी बंदा हो, बाद में, बाद में क्या होगा, accident, ऐसा भी हो सकता है कि accident ना हुआ हो, बट हाँ, बहुत रेर चांसे दे कि accident हो भी सकता है, अब देखो भई, मैं अगर वाले कितने हैं, दो हजार, कितने में से, छे, चार, दस, और दो, बारा हजार, दो हजार के बट्टे में, बारा हजार, ऐसी कार वाले कितने हैं, बाद में, बारा हजार, ऐसी ट्रक वाले कितने हैं, इनकी संक्या काफी जादा है, छे, बट्टे में, बारा हजार, बाकी, बोलो बच्चे ये ठीक है की नहीं है ये ठीक है की नहीं है बच्चो इसको आगे कर लोगे घर पे खुच से अब लोग लोगे ना आपका डाउट किस कोशिन में था यार एट बच्चे आपके डाउट कौन कोशिन में था एक बढ़ बताओगे प्लीज वन ए फोड ओ हुँ ठीक है बच्चे भीकवासे के आख कर जखा घृफ़ एंचर में बेज़िता हूँ मैं गुरूप में भेझ दूँ गया Россर असमें था ओके ये भी हो जाता है भाई insurance वाला हो गया 6 देखते हैं 6 के बाद फिर चलेंगे 5 पर so guys question हमारे सामने है there are 3 coins team से क्या हमारे पास पहला सिक्का दूसरा सिक्का तीसरा सिक्का करकर one is a two headed coin यान की इस सिक्के के दोनों तरफ क्या लिखा हुआ है बेटा दोनों तरफ headed ठीक है ठीक है another is a biased coin यानि यह पक्षपात आ गया है हो पे ठीक है ना पक्षपात क्या है कि head इसमें 75% डाइब आता है head इसमें है पर कितनी बार 75% जगा तुम इसको 100 बार toss करोगी तो 75 बार head आएगा यह तो गलत है ना भाई ऐसे कैसे तो tail की आने के chances यहां 25% है इसमें कम chances थे जातर chances head की रहते हैं and third is an unbiased coin तीसरा जो coin है this is a normal coin head और tail इसमें कोई दिखकत नहीं है यानि 50-50 जांसे थे हैं यहाप head and tail की अब आप select करना अगर आपको किसी एक को select करना हो तो आप इसको भी select कर सकते हो randomly select करोगे तो इसको भी select कर सकते हो इसको भी select कर सकते हो ठीक है सिर कहते कि one of the three coin is chosen at random हमने randomly इन तीनों में से किसी एक coin को select किया select ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है तो एक बात तो समझ गे होंगे तीनों की जो probability है it will be one by three जब equal है भाई तो one by three लेते इसको ठीक है रेंडमनी किसी को select किया and then it is tossed अब सोचो इसको toss करूँगा तो बताओ क्या आएगा इसको toss करूँगा तो क्या आएगा obviously head ही मिलेगा इसको toss करेंगे तो head भी मिल सकता है tail भी मिल सकता है इसको toss करेंगे तो head भी मिल सकता है tail भी मिल सकता है यहाँ पर head और tail के मिलने के 50-50% chances है यहाँ पर head के मिलने के ज़्यादा chances है, tail के मिलने के कम chances है, बढ़ हाँ, head के मिलने के chances है, यहाँ पर भी head के मिलने के chances है, तो question में देखते हैं, कि बाद वाली event क्या है, क्योंकि कुछ तो एक बाद वाली event होगी, तभी बेस तोरम है भाई, तो क्या बोलता है, कि one of the three coin is using it random and tossed, it shows heads, बताओ भई, हमने आख बंद करके किसी एक सिक्के को उचाला, और उचाला हमको क्या मिला बटा, हमें मिला head, head मिला है, तो भाई, अब मुझे यह नहीं पता कि वो कहां से मिला है, पलट के बाद देख लेना, कि क्या है, हाँ, head मिला है, तो यहाँ से भी मिल सकता है, head, तो आप बोलेंगे, head यहाँ से भी मिल सकता है, head यहाँ से भी मिल सकता है, बाद वाली event देख बेटा, A, this is A, ओके, सो, even में क्या लिखोगे, even में क्या लिखोगे, बेटा, two-headed coin, e2 भी क्या लिखोगे, biased coin, e3 भी क्या लिखोगे, unbiased coin, common event A, coin shows head, अब जड़ा सोचो, यहाँ से head मिलने के chances, will be 1 by 2, यहाँ से head मिलने के chances, A, Y, E, 2, it will be 75 by 100, percentage है न बेटा, percentage है, तो इसलिए 100 से डिवाइट करना पड़ेगा, लेखने को आप इसको 3 by 4 लिख सकते हो बाद में, और यहाँ से बच्चे, यहाँ से head मिलने के chances, बोलने जड़ा, यहाँ से head मिलने के chances कितना लिखो भाई, सीज़ा, 1 ही लिखते हैं, 1, 1, 1 ही आएगा, ठीक है, उख, sure head ही आएगा, sure event है, okay, so, क्या बोलता है भाई, क्या find करो, कहरा कि, head मिल चुका है, मिल चुका है, now, what is the probability that it was the two-headed coin, वो अब यहाँ से मिला है, even, बोलो भाई, क्या यह काम घर पे हो पाएगा, कि नहीं हो पाएगा, क्या यह quotient आप कर सकते हों कि नहीं कर सकते हों, बच्चे, कर लोगे, ठेंगे, ठेंगे, yes, done, okay, fine, बढ़ेंगे आगे, quotient देखेंगे, 4, quotient देखेंगे, 4, quotient आपका 4, quotient number 4 भी हमारे पास, हमारे सामने, हमारे समक्ष प्रस्तुत किया जाता है, quotient number 4, करकी, in answering a MCQ, in answering a question on a multiple choice test, okay, a student either knows the answer, और he makes a guess, देखो, ऐसे हैं न, परिक्षा भावन में, जब बच्चे जाते हैं, तो दो परकार के बच्चे जाते हैं, एक वो बच्चे हैं, जिन्होंने पढ़ाई कर रखी है, जिसने पढ़ाई कर रखी हैं, और उसको सब आता है, सब कुछ आता है, उसको, पर कुछ बच्चे ऐसे हैं कि उन्होंने पढ़ाई करी हैं, बच्च कोशिन का आते हैं तो लिक देते हैं सही जबाब, जिनके आंसर नहीं आते हैं, महाँ परें तुक्ये मारते हैं, मिक्स अग गैस, तुक्का लगाते हैं, तुक्का, करें कि in answering a question on a multiple choice test a student either knows the answer or he makes a guess let 3 by 4 be the probability that he knows the answer बच्चे बोला गया अगर बच्चों की बात की जाए तो जादतर chances क्या है कि बच्चे को आंसर मालूम होगा 3 by 4 be the probability that he knows the answer तो समझ जाओ बच्चे को answer नहीं मालूम होगा और जब answer उसको नहीं मालूम होगा तो तुक्का मारेगा, guess मारेगा, guess करेगा तो guess होने के chances बटा guess करने के chances ऐसे बच्चे कितने हैं हमारे पास? 1 by 4 ऐसी situation, 1 by 4 इसमें किसको दिक्कत है? इसमें किसको दिक्कत है? जैसे हमारा यहां पर एक student है अरित्रो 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 के सामने जो है मैं MCQ रख देता हूं कहीं सारे पहला question मैंने अरित्रो से पूछा उसको जवाब मालूम था, उसने जवाब दे दिया दूसरा question मैंने उसको पूछा उसको आंसर मालूम था, उसने जवाब दे दिया तो भाई, जैसे हम क्या देख रहे है अरित्रो को प्रश्णों के जवाब आते है पर फिर मैंने उसे एक और question और पूछा बता भाई, इसका जवाब क्या है तो अरित्रो नहीं बता पाया अब क्योंकि negative marking है नी ABCD चार option है किसी पे तो तुक्का मारेगा ना वो किसी पे तुक्का मारेगा क्योंकि गलत आंसर देने के marks कट नहीं रहे है पर हाँ, तुक्के में उसका जवाब सही जरूर हो सकता है और उसको marks मिलने के chances हैं बाई तीन प्रशनों के जवाब अरित्रों को आते हैं और हर चार में से एक प्रशन के जवाब अरित्रों को नहीं आता है यह पस probability की बात दुरी है आने के तो तुम्हारे भाई को सब कुछ आता है अब ऐसा है अब ऐसा है भाई कि let 3 by 4 be the probability that he knows the answer and 1 by 4 he makes a guess अब बच्चों मुझे बताओ अगर मैं कभी आप लोगों से ऐसा MCQ पूछूँ जिसका आंसर आप लोगों को मालूम है जैसे मैं आपसे एक बड़ा आसान सा कुशन पूछता हूँ कि आपके tuition वाले mathematics teacher का नाम क्या है tuition वाले mathematics teacher का नाम क्या है आपके सामने option अगर दिया जाता है A, B, C, D ठीक है बच्चों अब यहाँ पर एक है अनुराग सिंग, चोहान, महंदर सिंग, धोनी, नरेंदर, दामोजरदाज, मोधी ठीक है जी और यहाँ पर ले लेते हैं बराक ओबामा हाँ जी बच्चों चार महान लोगों के नाम बेड़ा तुमारे आगे नहीं आपर लिख दिये गए हैं ठीक है जी तो अब तुम में से कौन गधा है कौन नालायक है कौन निकवमा है जो यहाँ पर MSD, NDM या B.O पर क्लिक करेगा बताओ जो रफटाबट से यह हमारे प्रतिक शुकला हो गया एक डक हार्ट, और कोई है नहीं और कोई है आपके सुदाष्ण चु इस सिंगला हो गया अनुराग सिंग चोहान है बहाई पुरा रा मेरा ठीक है अनुराग सिंग चोहान है भाई मैंने पूछा तुम्हारे टूशिंटीजर का नाम क्या है तुमने जवाब दिया अब बताओ तुम्हें मार्क्स मिलेंगे की नहीं मिलेंगे तुम्हें मार्क्स मिलेंगे की नहीं मिलेंगे भाई येस या नो येस मिलेंगे क्यों मिलेंगे क्यों मिलेंगे क्योंकि उसी तरह से सोचो, if a student knows the answer, then obviously its answer will be correct, answer will be correct, बोलो भाई, इस बात को मानते हो और नहीं मानते हो, बोलो मेरे बच्चों, अगर किसी बच्चे को answer मालूम है, तो क्या उसका answer correct होगा कि नहीं होगा, क्या हम लिख सकते हैं कि इसकी probability 1 होगी, yes या no, मैं तुमसे पूछू, भारत की राजधानी क्या है, भारत की राजधानी क्या है, तो बताओ तुम मैंसे कौन गधा है, जिसको नहीं मालूम इसका answer, कोई है यहाँ पैसा, क्या answer, ऐसी सी बाते मत बोलो, गधा मत बोलो, मम्भी पापा भी सुन रहे हैं, वो भी answer हैं हमारे पर यह कौन से चेप्टर का question है, तो obviously probability बोलोगे सभी, कोई ऐसा जो है आप इंटिग्रेशन बोलेगा, हाजी, कोई है तुम्हें से ऐसा जो इंटिग्रेशन बोलेगा, तो जब किसी सवाल का जवाब हमें मालूम होगा, तो answer will be correct, तब हमारा जो answer है, वो इस situation में क्या हुआ कर का एग हो या, okay, ठीक है, okay, so यह हो गया भाई, लेकिन अब बच्चों ऐसा है न, हाजी बच्चों, he knows the answer, answer is correct, अब सोचो, he makes a guess, बच्चों, मैं तुम से कोई ऐसा सवाल पूछलू भाई, जिसका जवाब तुम लोगों को नहीं आता है, बच्चों, मैं तुम से कोई एक ऐसा सवाल पूछ लिता हूँ, जिसका जवाब मान लो बेड़ा, तुम लोगों को उधर नहीं आता है, ठीक है, अब paper में question पूछलिया गया है, तुमारे सामने चार option है, A, B, C, D, A, B, C, D, जैसे मैं तुम से बोल दो कि भाईया, binomial में mean निकालने का formula क्या है, mean, चार option रख दिये जाते हैं, N plus P, N minus P, N into P, none of the above, चुप रहे हैं ना लैक, हाँ, वही मैं करूँ, deleted topic तो यहने तिरको answer नहीं मालूँ, अब बचा तिरे सामने चार option है, paper में फिर भी आ गया, तिरको अगर तू जवाब देगा, तो answer नहीं कटेंगे, बट सही जवाब दे दिया, अगर तूने गलत दिय है A, फिर अंजली भी बोल रही है A, ठीक है, सब answer करो, सुमित कर रहा है शायद C, नीरज कर रहा है C, ठीक है, और कोई, जवाब सब को देना है, मैं सब के नाम पढ़ रहा हूँ भाई मैं, ठीक है ना, यह जो सोचने हैं नहीं हम तो नहीं करेंगे जवाब, चुप चाह आ है यहाँ पर, binomial distribution में, binomial distribution में mean find करने का formula क्या होता है, सो A, C, A, C, ठीक है, और right answer है C, right answer है भाई, C, और जिसने C बोला है, अगर इन बच्चोंने इस topic को पढ़र का होगा, तो उन्होंने सही बोला भाई, ठीक है, और अगर इन्होंने पहले इस topic को नहीं पढ़ा था, तो उन्होंने तुक्का मारा, आरुशी आनंद, मैं कोन कर अरुशी, तुन्हें topic पढ़ रखा पहले, तुन्हें तुक्का मारा, यह सर, तुक्के में सही हो गया, सही हो गया, सो बिटा, अब ऐसा है ना, इस तरह की जो कोशन से तुम सोचो, तुम्हारे सामने option कितने है, तो बोलो कि सर, हमारे सामने चार option है, उन चारों में से correct कित तुक्का है भाई, तुक्का, क्या पता सही हो जाए, क्या पता ना हो, बहुत कम chances है, अलगी सही होने के, बट 1 by 4, क्या पता है, लग बहिया, अल्ला महरवान तो गदा पहलवान वाली बात ना भाई, तो ठीक है, सो बिटा, कोशनर खुद भी बोला हुआ है, कोशनर क्या है, his answer will be correct with probability, तब उसका answer correct होगा, chances क्या है बच्छो, 1 by 4, बोलो बाई, सही है की नहीं है, सर मैंने भी तुक्का मारा था, बहुत बढ़िया बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया, शाबाश, सो बच्छो मेरे, कोशन को पढ़ते हैं बढ़िया, बोल बढ़िया, 3 by 4, 1 by 4 क्या है, बढ़िया, तुन्हें इंटिकेशन पढ़िया है, बढ़िया, साइनल का इंटिकेशन क्या होता है, माइनस, कॉस एस प्लस में के, बता, टैनाष, का इंटिकेशन क्या है, ठीनाष छो जांटो दिदेखेज़ लिए, अशन सब पता, कॉस का इंटिकेशन क्या है, कॉस का, साइने, बता, टैनेक्स का क्या है, log seconds अच्छा पता 0 से πाई वाई 2 sin square x का intuition क्या है करना पड़ेगा तो यह नहीं पता कह सकता हूं तो यह नहीं पता कह सकता हूं करने लग गया क्या पता नहीं है तो अक्षे मैंने तीरे से कितने कैसिन पोछे कितने प्रश्नों की जवाब तुने तुरन्ट दे दिए कितनों की तुन नहीं दे पाया और मैं तीरे से अगला कॉशन पोछेarlा तू क्या मैं कह सकता हूं कि जादतर चांसेस यह लग रहे हैं कि तो इस कोशिन के जवाब दे सकता है मैं अगर तेसे एक और कोशिन पूछना चाहूं ठीक है और मैं अगर चांसेस की बात करूँ कि तो अगले परशन का जवाब दे पाएगा या नहीं दे पाएगा तो अपने पास्ट एक्सपिरियंस की बेसिस पर अपने प्रवल्टी लगाऊंगा ना भाई मैं कि चार परशन मैं तो उससे पूछे तो तू तीन के से जवाब दे पाया और एक का नहीं दे पाया ती वही बात है धितो अगर किसी बच्चे से कोई कोई पूछ रहे हो ना तो हो सकता है वह बच्चे मालूम हो या अगर हो स Dubai तुक्का मारे जो चीद पूछी जाए वो find करनी है, the student knows the answer given that, given जो चीद हो चुकी है, given that he answer it correctly, he answer it correctly, common event का बच्चे ने, common event हो चुकी है, बच्चे ने प्रशिन का सही जवाब दे दिया है, अब वो बच्चा ये वाला है या ये वाला है, मुझे ये पता गरना है, तो क्या बोलते है, what is the probability that the student knows the answer, student knows the answer, यानि E1 बाएगा, बोल भाई, कर लोगे इस question को, बोल बच्चे, yes या no, E1 का मला दे रखाए, E1 का मला बाए, he knows the answer, E2, he makes a guess, ठीक है बच्चे? and answer is correct, E, आपको हमेशा exam में लिखना है लगसे सीच को, आगे कर लोगे भाई, आपका RTP, मेरे खाले आपका doubt clear हो गया होगा? RTP, yes, no? 1 by 4 की correct होने की probability 1 by 4 क्यों लिखी? 1 by 4 की correct होने की probability का लिखी है भाई मैंने, यह 1 by 4 तो, नहीं, यह 1 by 4 का मतलब क्या है? अई भवाण, यह calculation बता रहा है मेरे को, अभे भाई, वैसे actual meaning क्या है? कि अगर हम किसी बच्चे से कोई सवाल पूछेंगे, तो उस बच्चे को उस सवाल का जवाब नहीं आता होगा? उसकी probability 1 by 4, 1 by 4, ठीक है? अब मालने भाई, चलो ठीक है, बच्चे को सवाल का जवाब नहीं आता है, तब भी उसे कोईशन तो पूछोगे ना? तो कोईशन पूछोगे, तो कोईशन जो उसके सामने रखोगे, चार आप्शन रखोगे? भाई, चार आप्शन है, A, B, C, D, A, B, C, D, चार आप्शन है तेरे पास, कौन बेने का करूरपती देखता है? अब इसमें मेरी भी वो नहीं है, भाई, कोशन में खुदी 1 by 4 बोल रखा है ना? जैसे कौन मेरी का करूरपती में भी चार आप्शन होते हैं, पहले A, B, C, D, तो 50-50 वाले में क्या करते हो? दो आप्शन काट देते हैं ना? दो गलत वालो गहटा दो, अब C और D बसता, तब यहां पे तुम 50-50 से ले बोलते हो, जब 4 होंगे तब वो 25-25 होगा भाई, ठी यह भी दन, चलो अब देखते हैं, एक और कोशन, कोशन में दिया बिल्कुल वाइस तो में, कोशन में दिया होगा हो तो यार, चले, अब यह थोड़ा ध्यान से समझना भाई, करा कि, A lab blood test which is 99% effective in detecting a certain disease when it is in fact present, देखो, ऐसा होता है न, दुनिया में दो परकार के लोग हैं बच्चो, कि इस बात को आप जानते हूं बटा, कि दुनिया में दो परकार के लोग हैं, एक वो हैं, जो क्या हैं, healthy हैं, और कुछ वो हैं, person disease, disease की spelling देखो, चेक करो, सही लिखे भाई मैंने, सही मेरे करो से न, DI होता है, अरे अरे भाई यार, यह बेस्ती करवादी मैंने भी यार, ठीक है, अब ठीक है, disease, हाँ देख लिए अब तो देख गया है, ठीक है, ठीक है, सो बच्चे, कुछ दुनिया में कुछ लोग ऐसे हैं, जो एक्दम स्वस्त हैं भाई, उनको कोई बीमारी नहीं है, ठीक है न, अपना RT-PCR, टेस्ट करवाते हैं भाई, टेस्ट करवाएंगे भाई, तो हमारा जो सेंपल है वो लैब में जाता है, अब लैब में वहाँ पर भाई होता क्या है, जातर तो रिपोर्ट वो लोग सही देते हैं, बर क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे सेंपल होते हैं, और positive, positive result का आना मतलब बनदा healthy है या बिमार है, Not healthy, unhealthy कह सकते हैं, और जो healthy लोग है बाई उनकी report negative भी आती है और उनकी report positive भी आती है बाई यह healthy person की report negative आनी चाहिए यह positive आनी चाहिए negative आनी चाहिए ठीक है negative आनी चाहिए लेकिन अगर healthy person की positive report आ जाती है तो समझे लो वो false positive result है इस बात को बादते हैं वो false positive result है अब ऐसे ही कई बार क्या होता है जिस बंदे को बिमारी है वाई तुम्हें बिमारी है तो तुम्हारी रिपोर्ट काईदे से कैसी आने चाहिए पॉसिटिव ठीक है पर आपने देखा होगा बहुत सारे कोविट पेशिंट ऐसे थे जिनको कोविट था लेकिन उसके यह भी संबस है की ने बच्चों, healthy person की positive report आ सकती है negative report भी आ सकती है, ऐसी person who is having disease उसकी भी positive report आ सकती है और उसकी negative report भी आ सकती है दोनों situation possible है, अब यह देखना पढ़ेगा कि question में उसकी बात कर रहा है या इसकी बात कर रहा है तो परते question में कहते हैं कि a lab blood test is 99% effective in detecting a certain disease when it is in fact present इसका मुलब क्या बच्चों कि इनसान के अंदर भहिया बिमारी present है ना सही है अलो हलो बंदे को बिमारी है बिमारी यानि वो ये वाला बंदा है person has disease और वो बंदा जब अपना test करवाएगा तो उसकी report आनी चाहिए positive तो बोला भी किया lab blood test 99% effective है detecting a certain disease उस बिमारी को detect कर लेगा कितने percent chances है भई या 99% यह बाठीक है बच्चों तो सोचो 1% cases में क्या होता है वो बिमारी undetected रह जाती है इस बात को मानते हूं कि नहीं क्या इतनी बात आप लोग समझ पाए कि नहीं समझ पाए यह समझो जैसे मैं बोलूँ कोई सौ बहुत ही बिमार लोग हैं बहुत बिमार लोग है हज से ज्यादा इनका सब का टेस्ट हुआ 99 लोगों को बोल दिया भाई अब कुछ नहीं हो सकता ठीके ना अब तुम्हें दुआ की जुरुरत है लेकिन एक बंदे को बोल दिया भाई कि तुम घर चले जा तो बाई व लेकिन 1% लोगों को गलती से हमने घर बेज दिया भाई कि तुम ठीक हो चुके हो यह ठीक है बच्चों ठेंगा दिखा बड़ा बच से फिर उसके बाद पढते हैं आगे However, the test also yields a false positive result Test also yields a false positive result for 0.5% of the healthy person tested Healthy person का test हुआ तो report आनी चीये थी negative But गलती से कितना? 0.5% 0.5% लोगों को हमने गलती से positive report दे दिया भाई सुदानशु भाई ये ठीक है गलती से हमने 0.5% लोगों को पॉस्टिव रिपोर्ट दे दिया यानि कि 99.5% लोगों को हमने नेगटिव रिपोर्ट भीजिये उसमें कोई दिक्कत नहीं वो ही जानी चाहिए थी पर गलती से इन लोगों को इन लोगों को अब पढ़ते हैं आगे अच्छा यहाँ पर एक्स्प्लेनेशन देर कि if a healthy person is tested then with probability 0.005 उसने सीरा 100 से डिवाइट कर दिया इसको the test will imply he has the disease चढ़ो इसको आगे पढ़ते हैं कर आए if 0.1% of the population 0.1% में ध्यान देन ना भाई 99.9% लोगों को है ठीक है तो समझ जाओ 99.9% लोग जो है वो कैसे हैं वो healthy है कैसे हैं के ने कैसे हैं आगे लिखाया कुछ ऐसा नहीं लिखाया नहीं लिखाया भाई आगे क्या इतना आप लोगों समझने आए कि नहीं आए भाई yes no ठेंगा yes sir okay so अब जो है वेटा अब देखते हैं कोशिन में किसकी बाप कर रहा था कर कि what is the probability that what is the probability that person has the disease person has the disease given that his test result is positive क्या given है क्या हो चुका है test result is positive वेटा ये मेरे लिए common test test report जो है वो कैसी आई है वो positive आई है ये हमारे लिए इधर इटू है ठीक है और ये जो 99.9% है इसको probability में convert करने के लिए 100 सी डिवाइट करना पड़ेगा इसको भी 100 सी डिवाइट करना पड़ेगा ये जो value है ये वाली ये अमारे लिए होजागा A by E1 और ये हमारे लिए हो जाएगा A by E2 ये है A by E1 और ये हमारे लिए क्या है A by E2 इसका कोई रोल नहीं है यह बस ऐसे ही दे रखा है तिक है आप देखो यह तो आपके NCRT के कोशिन हो गया एक्जैम में घुमा के देखो जिस बच्चे ने यह रट रखा होगा वो एक दम सारी डिजिट सक रट के जाते हैं कुछ बच्चे वो यह से इसका से निकाल के आएंगे गलत गलत एक्जैम में घुमा के क्या बोल देगा वाट इस दा प्रुएट क्या पतानी क्या पूछ लिया जाए आपसे ठीक है सो कोई दिक्केत वाली बात है यह समझ में आया की नहीं है बच्चों जल्ली बताओ यस नो वन से पहले आप लोग देखो कोशन नमट इग्जामबर 21 कद की a man is known to speak truth 3 out of 4 times कोई आदमी है कोई आदमी है बच्चे जो की चार में से तीन बार सच बोलने के लिए जाना जाता है 75% परशन टाइमस वो सच बोल रहा है 25% परशन टाइमस बंदा जोट भी बोलता है करें he throws a die भाई लोग यह हमारा कोई दोस्त है जो की चार में से तीन बार जोट बोलता है सच बोलता है और एक बार जोट बोलता है इस बंदे ने एक dice को थ्रो किया he throws a die ठीक है dice पर क्या क्या आ सकता है बटा 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 6 possibility है की निया बच्चों जली बताओ dice पर कुछ भी आ सकते है and he reports that it is a 6 और उस बंदे ने क्या बोला की dice पर क्या आया है जैसे क्या तुम अनुवाग वहिया को जानते हो थोड़ा सा हमेशा सच बोलते हैं तो ठीक है कभी-कभी जूट भी बोलते हैं कभी-कभी कि बच्चों electricity नहीं आ रही ठीक है न आज class नहीं उपाएगी पिर पता है न बच्चों समझ पा रहे होंगे बच्चे ठीक है so जी सर समझ रहे हैं ओके so बच्चे मैं कभी-कभी सच भी बोलता हूं ठीक है बच्चे मैंने एक दिन ग्रूप में मेसेज किया कि बच्चों आज न इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही है इसलिए आज class नहीं होगी अब बताओ बच्चों क्या मैं क्या actual में इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही है ये एक्षुल में अरही होगी बताओ क्या हो सकता है अरियार ये तुमने बंचि को जूटा साविट कर दिया ये पिर मेट वीटकी तिर को भी वरोज़े नहीं नहीं बैन मैं बोल रहा है अपने नहीं आपने पताने कैसे हैं अब तुम ने बोला जूट बोल रहे हैं जूट जूट भी बोलते रहते कहीं बार क्या बता सच बोल रहे हूं कि जातर तो सच भी बोलते हैं तो वही सीन बड़ा यहां पर अरे ऐसी बोलना था मैं यार मैं अभी मजे भी नहीं ले सकता है मैं तुम लोग से मजाक भी नहीं कर सकता हूं क्या मैं बोलता हूं कि एकदम हट टाइम बैठके पढ़ाई किया करो मुबाइल पर मत लगे रहा करो मान तु मेरी वाली बात आपने वहले था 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 बच्चे यार तो यह बंदे ने थो किया है एक डाइस अब अधा डाइस थ्रो किया तो क्या पता डाइस पर क्या आया हो 6 ऐसी क्या पता डाइस पर क्या आया हो अधर देन 6 आधी पंचिका मेरी बेहना पांतीयस बात को लेकिन वह बंदा क्या बोल रहा है यानि कि अगर सोचो डाइस पर अगर 6 आया होता तब तो क्या बोलेगा कि actual में डाइस पर 6 आया है यानि कि बंदा सच बोल रहा है कि जूट बोल रहा है सच बोल रहा है लेकिन अगर मानलो डाइस पर आया other than 6 और वो बंदा तब भी क्या बोल रहा है कि 6 आया भाई बता इस बार सच बोल रहा है कि जूट बोल रहा है जूट बोल रहा है तो बच्चे find the probability that it is actually a 6 अब तुम ये probability पता लगाओ कि वह या actual में डाइस पर 6 ही आया था नहीं थी तो वो तुम्हें खुद अपने दिमाग लगाना ना बेटा बटा डाइस को त्रो करोगे तो e1 ये 1 by 6 हो जाएगा e2 ये 5 by 6 हो जाएगा डाइस पर भी 6 आया और तुमने भी 6 बोला तुमने सच बोला सच बोला और सच बोलना a by e1 सच तुम चार में से तीन बार बोलते हो बहीं चार में से तीन बार अगर तुमने बिटा डाइस शोज अदर देन 6 इस पर जूट बोला भाईया जूट बोला है a by e2 यहाँ पर क्या आएगा भाई यहाँ पर आजएगा 1 by 4 अब a तो हो चुका है find the probability that it is actually a 6 e1 बोलो भाई कर लोगे की नहीं कर लोगे आगे आगे कर पाओगे बच्वाँ क्या बोलते हूँ चलो बड़ा अगे कोशिंगी तरफ चल रहे है आपने बोल रहे कुछ भी तुमने क्या क्या बोल रहा है तुमने यहार कुछ भी अब चलो बड़ा बच्वाँ हाँ भी अरित्रो कोशन मेर्थ थर्टीन देख पड़ा पटसे बोल दोना ना लाए कोशन मेर्थ थर्टीन यह भी शाद कुछ ऐसी लग रहा है a speaks truth 4 by 5 chances यह दे रहे हैं सच बोलने की chances यह हैं ठीक है जूट बोलने की chances बरन वाइपाई है ना करा a reports that a head appears लोग है coin is tossed वही बात आगी इस भाई साब ने coin को toss किया coin toss करोगे तो head भी आ सकता है और आने को tail भी आ सकता है head भी आ सकता है tail भी आ सकता है but वो क्या बोल रहा है a reports that a head उसने क्या report किया a reports of head यह होगी बाद वाली event तो बाद वाली event ना हो चुकी है क्योंकि इस ना अल्रीड रिपोर्ट कर दिया है now probability that there was a head actually वहाँ पे head था तो यानि e1 बोलो भाई e1 की probability कितनी बच्चो और e2 की probability कितनी 1 by 2 1 by 2 a y e1 a y e1 बता हो भाई कितना head आया और उसने भी head बोला coin पर भी head आया उस भाई ने भी head बोला सच बोला 4 by 5 coin पर आया tail लेकिन भाई ने head बोला जूट बोल रहा है भाई जूट है तो कितना 1 by 5 आगे का कारिक्रम जानते हो भीटा an earn contains 5 red and 5 black ball quick container है भाई जिसके अंदर bag समझे लो जिसके अंदर 5 red और 5 black ball रखी गई है 5 red ball रखी गई है और 5 black ball रखी गई है यानि कुल में इलाके इसके अंदर 10 गेंदे हैं a ball is drawn at random एक गेंद को randomly निकालो यह निकी देखके निकाल रहे हो randomly draw करना है its color is noted and is returned to the earn gain निकाली जो gain निकली है उस gain का रंग देखो उस का रंग देखो और उस gain को दुवारे से earn के अंदर डाल दो container के अंदर डाल दो अब यश क्या मैं कह सकता हूं कि जब आप पहली ball निकालोगे तो वह ball निकलने के लिए red निकल सकती है red is drawn और वह ball अगर निकलना चाहे तो black भी निकल सकती है red is drawn black is drawn ऐसा भी हो सकता है या वैसा भी हो सकता है मैं bag में से एक ball निकालने वाला हूं मैं पहली ball निकालने वाला हूं और पहली जो ball निकलेगी वह red भी निकल सकती है वह black भी निकल सकती है जो भी gain निकले उस gain का रंग देखो और दुबारा उसको अंदर डाल दो moreover two additional ball of the color drawn are put in the earn बच्चों यहां से एक ball निकाली आँख बंद करके निकाला एक ball रेंडम निकाल रहो हूं माल लो वह निकल गी red ना उसका रंग देखोंगा कि हाँ रेड बाल निकली है वह red बाल को अब बैक के अंदर डाल दो तो इस बैक के अंदर जितनी भी ball है उस पे परक नहीं पड़ेगा पहल black ball रहेंगी 5 कब अगर पहली gain निकली होती red अगर ऐसा होता तो अगर ऐसा होता तो पहली gain अगर तुमारी black निकली होती तो पहली gain अगर black निकली होती तो तो उस situation में क्या होता मैं उस black ball को तो अंदर डालता ही बड़े एक्स्ट्रा दो black ball और भी back के अंदर डाल देता यह जाएंगे साथ, यश, क्या यहां तक कोई गड़बढ है, सिंगला यहां तक कोई गड़बढ है, सुमिट, आयुशी, यहां तक कोई गड़बढ है यहां तक मैंने सही, बताया की नहीं बताया है, वंची का मेरी भेन, यहां तक कोई गड़बढ है, नहीं सर, ओके, कहते कि and then a ball is drawn at random आप फिर से बैग में से एक बॉल निकाला ठीक है बच्छो बैग में से पिर से एक बॉल निकालना है बैग ये भी हो सकता है, बैग वो भी हो सकता है बैग ये कब होगा? जब पहली बॉल रैट निकली होगी Bag में इतनी ball एता भोँगी जब पहली ball black निकले होगी कि कहरें bag में से फिर से एक ball निकला अब बता भी कौन सी ball निकलेगी ? red निकलेगी या black निकलेगी दो recruiting कि दर रेट बॉल भी है black ball है कोई सी ball निकल सकती है इसने किया बोला what is the probability that the second ball is red बता भई क्या यहां से रेड बॉल निकल सकती है क्या वहां से रेड बॉल निकल सकती है क्या रेड बॉल बाद वाली इवेंट है बचों बाद वाली इवेंट को हम लोग क्या बोलते हैं कॉमन इवेंट ए रेड यहां से भी निकल सकती है यह हमारे लिए हो गया A तो अब मुझे बताओ मैसेज करके बताएंगे हमें A find करना है या E1 by A find करना है या E2 by A find करना है A, B, C तीन option अब आपके पास यह E1 है यह E2 है यह A by E1 है यह A by A2 है हमें find करना क्या है मैसेज लिए लिए बताएंगे बाज बढ़े बिए बटाएंगे बाज बटाएंगे बाज बटाएंगे बाज़ुनारत गढ़े टाव इस रेड या फर्स ब्राउन बॉल इस ब्लैक इन दोनों में से कोई एक ही चीछ होगी जब मैं इस बैग में से एक बॉल निकाल लूँगा तो या तो वो रेड निकलेगी या ब्लैक निकलेगी या बानते हो कि ये दोनों mutually exclusive है ठीक है या तो ये होगा या फिर ये होगा अब चाहे ये हो या ये हो अगर पहले रेड निकले तो मैं बैक के अंदर दो रेड बॉल डाल दूँगा पहली ब्लैक निकले तो मैं बैक के अंदर दो ब्लैक बॉल डाल दूँगा जब दो black ball या दो red ball में इसके अंदर डाल चुका होंगा तो मैं अब फिर इससे एक ball निकाल लूँगा second ball draw करनी मुझे अब second ball पहले ball एक ball पहले और लिडे में निकाल चुका हूँ अब मैं second ball निकालने वाल लूँँ जो बाद में होता है उसे a बोलते है बाद में क्या होना चाहिए red ball second ball is red second ball is red तो बच्चे क्या second ball red क्या second red ball निकल चुकी है या उसकी probability पूछी गई है आजी बच्चो बेलकुल वाई समयते हर्ष्मीत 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 ये जब तो बैग में से दूसरी ball निकालेगा तो क्या वो red ball निकल चुकी है तो तूने तो बोला c e to y a कि हाँ वो निकल चुकी है अब हमको उसकी probability find करनी है अजली ad अभई अजली बेटा क्या second red ball निकल चुकी है बेटा अभी निकालनी है निकालनी है मेरे खास से अभी है ना second ball is red what is the probability that the second ball is red तो उसे इसकी probability पूछी गई है बेटा यहाँ पे यह event हुई नहीं है अभी हो नहीं है तो यहाँ पर p a लग जाएगा बेटा हमारे पस e1 a by e1 e2 a by e2 so guys e1 बेटा सोचो यहाँ से red ball निकालनी है यहाँ से red ball निकालनी है कितना 5 by 10 और यहाँ से black ball निकालनी है तो यहाँ से red ball निकालनी है 7 by 12 और यहाँ से red ball निकालनी है तो 5 by 12 5 by 10 7 by 12 5 by 10 5 by 12 so e1 बेटा 1 by 2 यह बेटा 7 by 24 1 by 2 5 by 24 क्या answer उसका 1 by 2 है बच्छो देखना प्लीज इक पर कितने बच्चे ऐसे थे जिन्होंने इस कोशिन को ट्राइ करने के कोशिश करी बच्छो उनसे हुआने एक बार हेंडरेस करके बता सकते हो यह फिर मैसेज लिखके बता सकते हो प्रती यश अभजीब स्दान्शू काफी बच्छे से हैं ओके सो अच्छा मैं कर रहा हूं कोशिन को चेंज इहान से सुनना इहाँ लिखवाँ बस औरली सुना त्यान से esthi बस अन इन फैड वाल पैर बाल लॉ पाल樁 है डॉन यो शर्ट हैंबर्ट अजное फैड ए बव लॉन नहीं घंखे-अकि बाल press Now what is the probability that the first ball was red? क्या find करना इस question हम लोगों को? इसके according बताओ जल्री से The second drawn ball was found to be red. Now find the probability that the first ball was also red. Message में बताईए फटावट से, क्या लिक में करना? Message में लिके बताईए message में Even by A, बिल्कुल Even by A, मैंने बोला Second ball red निकल चुकी है, जो हो चुका है वो denominator में आ जाएगा Now find the probability that the first ball was also red तो Even by A, तब आपको यह find करना होता बाई सबको समझ में आया है, एक बार फटावट से ठेंगे दिखाओ नीरज, आपका कुछ बोलना भी आपको कुछ? Okay बढ़े, ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे बड़ते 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 हैं बड़ते हैं diamond, find the probability that lost card is also diamond. बच्छोब अग्रेजी गलत तुने लिगे कहीं कुछ? बच्छोब बच्छोब पेकों फिफिटेदि पानी की चुपर हें तुना मत क्या कर इस दोबार लिग दिया मैंने वाही इतने इंगल इन पीना बढ़ गया मेरे को ठीक है किसी बात कर दी है चलो, स्टार्ट करें बताओ ओके टोटल 52 काट्स है हमारे पास ज्यान से देखो यह पूरा कोशन डायमंड के इर्द गूर्द घूम रहा है बच्चों, पूरा जो कोशन है यह डायमंड के ही आसपास घूम रहा है भाई और यह लॉस्ट कार्ड वाले कोशन में ऐसे ही होगा या तो कभी-कभी डायमंड के ज़िए हर्ट दे देगा कभी स्पेड दे देगा, कभी क्लब दे देगा यही चलता रहेगा अरित्रो टोटल कितने काट्स है आपके पास पता अब उसमें डायमंड कितने है और अधर कार्ड अधर दें डायमंड 39 बोल दे ना लाइक सी था ठीक है एक कार्ड खो गया ठीक है बता कौन सा कार्ड खोया होगा अबे कौन सा कार्ड खोया है यह पुझारों तेर से डायमंड खोया है पक्की बाले डायमंड खोया है अधर दें डायमंड नहीं खो सकता स्पेड, हार्ट क्लब, वोगे तख हो सकते है भाई, तो डाइमंड इस लॉस्ट और एक सिट्वेशन क्या हो सकती है, अगर मान ले 52 में से डाइमंड खोया होता, तो अब डाइमंड बचेंगे कितने हमारे पास, त्वेल, तेरा थे एक हो गया, डाइमंड लॉस्ट, अधर कितने बचेंगे, वो तो 39 ने रहेंगे, अगर अधर देन डाइमंड खोया होता, तो अब डाइमंड कितने बचेंगे हमारे पास, अधर कितने बचेंगे, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, बलाइमंड के खोने के चांसिस, यहां से डाइमंड के खोने के चांसिस क्या में हो सकता हो, 13 के अपॉन में 52 होंगे जानेगी 1 by 4 और other than diamond खोने के chances यहाँ पे वो हो जाएंगे 39 3 by 4 12 by 52 क्यों होगा यह जो अरित्रो ने बोला है कि यहाँ पे आपने 13 by 52 क्यों लिख दिया 12 by 52 नहीं होना चीए यह बहुत से बच्चों का doubt रहता है और मैं चाहता था कि कोई तब बोले अरित्रो ने बोला अरित्रो सुनेगा red ball है 4 black ball है 4 मतला red ball के खोने के chances क्या है तुने 3 by 8 क्यों नहीं बोला समझिया अभी खोया नहीं है अभी खोएगा खोया नहीं है ऐसी यहाँ पे total diamond 13 है other 39 है diamond के खोने के chances 13 by 52 होंगे other के खोने के chances 39 by 52 होंगे इस बात को बानता है अब बात में क्या हुआ from remaining from the remaining cards one card is drawn which is found to be diamond भाई देख एक card खो गया तो मेरे पास अब card बचे कितने एक card खो गया मेरे पास card बचे 51 51 51 क्या इस situation में हम एक diamond निकाल सकते हैं क्या इस situation में एक diamond निकाला जा सकता है चाहे diamond खोया हो तब भी हम दुबारा से diamond निकाल सकते हैं चाहे diamond के अलावा कोई और card खोया तब भी एक diamond ड्रॉ किया जा सकता इस बाद को मानते हैं बच्चो अरित्रो बोल दिया from remaining card one card is drawn निकाल दिया which is found to be diamond और वो diamond निकल गया है एक पत्ता जब खो गया था तो जो 51 card बचे थे पहले 52 card थे एक card हो गया lost बचे कितने 51 फिर हमने एक card किया draw और वो क्या निकला क्या निकला वो निकला diamond निकल चुका है जो बाद में हुआ है बता मेरे भाई diamond निकलने की probability कितनी diamond निकलने की probability कितनी क्या इसको हम बोल सकते हैं A by E1 E1 से और E2 से अब क्योंखी कोशिन के कोडिंग diamond निकल चुका है find the probability that the lost card is also diamond the lost card is diamond it means we have to find E1 upon A क्या ये बात आप लोग समझ पाएं या नहीं समझ पाएं सब को समझ में आया बच्चों कॉमेट में फटा फट से ठेंगो की पहचार कर दो स्क्रीन पर बहुत पीपढ़ बहुत पीएं बहुत पीएं शाबाश सबास पीठा सबास अई शी मिश्रा चल रहा है बटा साही सुमिच शर्मा कहने से diamond कैसे आया समझ नहीं आया diamond कैसे आया समझ नहीं मतलब में इटा सुमिच यह देख diamond question में बोला है ना जो हमारे पास starting में जो 52 cards थे एक diamond खो गया या फिर other than diamond खो गया तो तब भी हमारे पास टोटल 13 diamond होते हैं अगर एक diamond खो भी गया तब भी 12 diamond तो बचेंगे ठीक है यह तब की बाद है जब diamond खोया हो जो remaining 51 cards बचेंगे उसमें से हमने एक card निकालना है और वो card कौन सा निकला है वो diamond का निकला है 51 cards जब मेरे पास थे तो उसके बाद हमने एक card निकालना हो diamond का निकला तो कोशिन में बोला हुआ है अच्छा ओके सर मैंने कोशिन नहीं देखा तो ओके भाई ठीके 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 पता नहीं बिटे मुझे इसका अंजर बताना भाई इसलिए ठीके ठीके यश यश a card from a pack of 52 card is lost ठीके 52 cards होते हैं मारे पस पहले देखते हैं किस चीज़ के इर्द गुर्द गुम रहा है from the remaining card of the pack two cards are drawn that are found to be both diamond now find the probability that जो पहले खोया this is also diamond तो भाई diamond के इर्द गुम रहा है diamond है 13 और अधर होते हैं 39 खोने के लिए diamond भी हो सकता है diamond is lost या फिर other than diamond is lost वो भी हो सकता है ये भी हो सकता है अगर diamond खोएगा तो तब भी हमारे पास 12 diamond बचेंगे और अधर बचेंगे 39 but अगर other than diamond खोएगा तब हमारे पास 13 diamond बचेंगे और other than diamond बचेंगे 38 this is E1 from the remaining card of the pack और यहास दो तो 1 ्यां से काकू सकते हैंplan तो वो जो 2打 दो निक्ले हैं तो निकले हमारे तो बही रहें यहाह से याह से है यहां से अब लगन दो रहे से संभब है तो find the probability find the probability देख ये चीज हो चुकी है ये हो चुका है find the probability that lost card being a diamond the lost card is also diamond e1 upon me तो सब कुछ पता चुट चुका है बस e1 भी पता है e2 भी बता है हमें बस यहाँ पे ay e1 पता करना है और ay e2 पता करना है अरे तरव ध्यान से सुनेगा बेटा a by even का मतलब क्या है मतलब बताओ मुझे even हो चुका है और a find करना है probability of event a where event even is given probability of drawing two diamonds probability of drawing two diamonds when lost card is diamond right दो diamond निकालने भाई दो diamond और diamond है कितने मेरे पास 12 और total कितने है back के अंदर 51 cards हैं जिसमें 12 diamond हैं अब मुझे दो diamond निकालने दो diamond निकालने मलब एक के बाद पहला diamond फिर दूसरा diamond राइट पैक में हाट डालोगे एक diamond बाहर निकालना चाहोगे निकलेगा diamond ही ठीक है 12 बटे 51 लिख दू निकल गया अब diamond बचे कितने दूसरा भी diamond होना चाहिए 11 बटे 50 लिखता हूँ या सही क्या मैंने बिल्कुल वही होगा हमारे दोस्ते ने बोला कि सर ये क्या कर रहे हो इस situation में आप एक काम कर सकते हैं जो class 11 पे आपने पढ़ा था हमारे पास total card कितने हैं आप बोलेंगे 51 निकालने कितने हैं? 2 यह represent करेगा total outcomes को ठीक है? अब वो जो 2 card आपने निकालें वो दोनों के दोनों diamond होने चाहिए तो पक्की बात वो जो 2 card निकलेंगे 12 में से निकलेंगे तो favorable आ जाते हैं numerator में 12C2 इसको solve करोगे तब यही आएगा तो आप सीधा यही लिख लो क्यों हो दोस्ते? देख सौल करोगे इसको अगरे पेच में 12 12C2 है अपन में 51C2 है 12 factorial 2 factorial 10 factorial 51 factorial 2 factorial 49 factorial तो यह से कट जाएगा 12 into 11 10 तो इससे cancel ऐसे 51 50 49 से cancel देख वही बात आ रही है फिर भी ठीक है? सो यह हो गया अब ऐसी A by E2 इसका मलब क्या है? कि अगर जो पत्ता खोया था वो diamond नहीं, diamond के अलावा कोई और पत्ता lost हुआ था तो diamond हमारे पास अभी 13 है और other card 38 है हमें निकालना है A by E2 अब हमें 2 diamond draw करने पहला भी diamond, दूसरा भी diamond पहला diamond विल भी 13 upon 51 निकल गया, अब दूसरा diamond दूसरा diamond विल भी 12 upon 50 बोलो बटा, सही है की निए E1 upon A इसमें values put करने बटा आप लोगों को क्या ये काम आप खुद से किया जा सकता आप लोगों की द्वारा चले, ठीकी शुरू करते है बच्छे, आप आप सही है न, ठीक है, ओके सो वासू, आपके माध्यम से हम पुरी कक्षा को यहाँ पर ये concept संगाना चाहेंगे ठीक है सो आपका सहयोग चाहिए हमें क्या बटा independent event वाले करेंगे मतलब random variable करेंगे, बिलकुल class कहां लगेंगे, सुमित बता दूँगा बले, डोंट बरी, बता दूँगा ओके, सो देखें बटा, यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, टॉपिक है हमारा probability distribution बच्चे देखो, यह जो probability हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे ना भाई यहाँ पर discrete probability बटा यहाँ पर पढ़ी जा रही है discrete, ऐसी जब आप gradation level पर जाएंगे तो वहाँ पर एक continuous probability पढ़ी जाएगी discrete में हम लोगों को पढ़ना होगा binomial distribution binomial distribution या फिर probability distribution भी हम इसमें कह सकते हैं वही जब continuous distribution की बात करते हैं तो वहाँ पर एक हमारा poison distribution आ जाता है और वही पर ही एक हमारा normal distribution नाम की चीज़ आया करती है तो इसकी तो फिलाल हम लोग ने बात नहीं करनी है पर हाँ जो हमारे commerce stream के, science stream के, stats honors वाले बच्ची होंगे उन्हें ये topics पढ़ने होंगे वही बात में फिलाल बात करेंगे probability distribution की नाम बोला गया है, probability को करना है distribute ठीक है? अब distribution की जब हम यहां पर बात करेंगे यानकी probability को बाटना है बाटने के लिए कोई basis हमारे पास होना चीज़ खी कोई आधार हमारे पास यहां पर होना चाहिए भाई हम probability को distribute करेंगे किसी basis पे तो उस basis को बोला जाता है random variable, random variable का मतलब एक ऐसा variable, a variable on the basis of which, on the basis of which probability, probability will be distributed, distributed, okay. यह होता है random variable हर्चवधन करें, सर यहाँ पर नया chapter स्टार्ट कर रहे हो क्या, नया chapter स्टार्ट नहीं हो रहा है चैप्टर 13 probability चल रहा है यहाँ पर उसमें 13.3 तक मैं करवाचकों, 13.4 चल रही है यहाँ पर, 13.4 ओके, सो यह topic आपको समझ में आ जाएगा पूरा अगर आपने पहले का नहीं भी पढ़ रहा है क्योंकि एक दम ही अलग है भाई यह topic, जैसे बचे मैं आप लोग उससे एक बहुत ही सिंपल सा एक्जांपल पिड़ा है मैं आप सकते हैं सामने रख रहा हूँ, a dice, a dice is thrown twice, याश हमने एक dice को throw किया दो बार, ठीके दोस्तों, आपको मालू में total जो इसमें outcomes बनेंगे वो होंगे 36, ओके, अब देखिये, हम करते की, find the, या फिर make the probability distribution, make the probability distribution, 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 up mic, off the loop, probability distribution table of number of sixes also find mean variance and standard deviation ये विटा हमारे सामने question है, अब बच्चों, आप सभी से मेरा सवाल है, भाईया, मैसेज में आप लोगों की reply फटा फट से आने चाहिए हैं, मैसेज में सब की reply, फटा फट से आने चाहिए, जो भी बच्चा समझ पा रहा है, dice को throw किया गया है twice, dice, दो बार हमने dice को throw किया बच्चों, बोलता है, make the probability distribution table of number of sixes, number of sixes, हमने probability distribution करना है, और किसी basis पे ही probability distribution होता है, यहाँ पर वो basis क्या है, number of sixes, जिस भी basis पे probability को distribute किया जाता है, उसे बोला जाता है random variable which is denoted by x, यह x कोई number हुआ करेगा, 1 हो सकता है, 2 हो सकता है, 10 हो सकता है, minus 3 हो सकता है, minus 1 हो सकता है, 0 हो सकता है, यह कोई भी number हो सकता है, अलग-अलग question में, इस x की value different हो आ करेगी, यहाँ पर हमारे लिए number of sixes है बटा क्या, random variable, random variable, x, और वो क्या है, number of sixes, मेरा सवाल, आप सभी बच्चों से हैं बच्चों, सुमिक, कबीर, आयुशी, रितेश, विवेक, हर्चपर्दन, जितने भी बच्चे मारे साथ में यह आपे हैं, बच्चे मैं आपसे बोल रहा हूँ, एक डाइस को अगर दो बार फेका जाता है, दो बार हमने डाइस को थ्रो किया, पहली बार भी थ्रो किया, दूसरी बार भी थ्रो किया, बताओ, आपको कितने कितने six, मिल सकते हैं, छे, आपको कितनी कितनी बार मिल सकता है, मैसेज में जवाब दीजिएगा मैसेज में जवाब दीजिएगा कुछ बच्चे बोल रहे हैं 11 जो दो थ्रो आपने किये हैं डाइस को आपने दो बार फेका तो छे बार कैसे 6 मिल जाएगा ग्यारा बार कैसे 6 मिल जाएगा हाँ वही ग्यारा बार 6 में प्रिख से जा गए कि तुम लो को तुमने DICE को पहली बार फेका फिर दूसरी बार फेका फेका ही दो बार है तो 11 बार 6 कहां से आ जाहेगा भाई जरत सोच के बोर sistemas पहली बार DICE को थो किया दूसरी बार भी हमने DICE को थो किया मान लो इस डाइस पर आया 3 और इस डाइस पर आया 2 बताओ कितने 6 मिले कितने 6 मिले तो आप बोलेंगे सर एक भी नहीं मिला ना तो यहां मिला ना ही वहां मिला मैं बोलता हूँ यहां 6 आया वहां पर 3 आया कितने 6 मिले भाई कितने 6 मिले आप बोलेंगे सर यहाँ पर 1 मिला है हम बोलते हैं यहाँ पर 4 है वहाँ पर 6 है अब बताओ कितने 6 मिले है तो सर आपका जवाब क्या होगा सर अगें इट इस 1 तो वो औलेडी मैं लिख चुका हूँ तो बारा नहीं लिखूँगा लिख दिया है ओके और हम बोलते हैं सर दोनों पर 6 मिल गया तो आप बोलेंगे कि नमबर ओप 6 इस जो दो बार जो एक्सपेरिमेंट हुआ है बच्चो एक्सपेरिमेंट यहाँ पर दो बार हुआ है पहले तुमने एक बार फेका फिर तुमने दूसरी बार फेका ओके बच्चो इहाँ पर एक्सपेरिमेंट दो बार हुआ और उन दोना एक्सपेरिमेंट पर हो सकता है या तो एक भी बार 6 ना मिला हो या एक बार मिला हो या फिर दो बार मिला हो कितने 6 ते दो सर हाँ बहुत बढ़िया बेटा हाँ ओके चलो ठीक है अब क्या करना ना भाई अब इसकी और इसकी probability find करनी है probability अर्थाथ आपसे पूछा जाए की probability of x equal to 0 x equal to 0 आपसे पूछा जा रहा है इसका मतलब क्या है when dice was thrown two times we got 06's 6 कितने मिले पहले पे भी 6 नहीं मिला and दूसरे पे भी 6 नहीं मिला पहले पे भी 6 नहीं मिला दूसरे पे भी 6 नहीं मिला बच्चों बताओ जब dice को दो बार throw किया जाता है तो total कितने outcomes होते है बोलो बो total कितने outcomes होते है आप बोलेंगे सब 36 outcomes होते है उन 36 outcomes में से ऐसे कितने outcomes होते हैं जिसमें 6 आता ही नहीं है उन 36 में से ऐसे कितने outcomes होते हैं जिसमें 6 नहीं आता तो आप बोलेंगे सर 6 किस किसमें आता है 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 11 cases में बिटा आप लोगों को 6 मिलेगा 36 में से इन 11 को हटा दौ आप बोलेंगे सर हमें 25 केस अभी में हमारे ऐसे हैं जिनमें 6 नहीं आता होगा इन 11 में 6 है बाकि के बचके में 25 केस में 6 नहीं आता होगा बोलो भाई इस बात को मानते हो को कि नहीं मानते हो yes या no बोलो भाई यस या नो सामझे की नहीं सामझे यस सर नो सर जल्दी से बता दो सर रितेश नाएक कारण नहीं समझा सर रितेश तु नहीं समझा न सामझ गे सर सामझ गे हा सामझ गे ओके और अगर गाईस multiplication theorem यूज करो हमें पहले थ्रो पे 6 नहीं चाहिए डाइस पे का या अल्ला सुदानचू को तो क्लियर ही नहीं हुआ सुदानचू ना लाइक तो को समझ में नहीं आया डाइस को दो बार थ्रो करते हैं तो क्या क्या हो सकता है 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ऐसे ही 2 1 ले बढ़े टाइम पास करो बहुत बढ़िया सिक्त है यह मेरा भाई है तो इसमें 6 है इसको हटा दे ऐसे 3 6 को हटा दे 4 6 को भी हटा दो 5 6 को भी हटा दो 6 6 को भी हटा दो यहाँ पर 6 1 रहा होगा 6 2 रहा होगा 6 3 रहा होगा 6 4 रहा होगा 65 रहा होगा हटाए इसको एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, ग्यारा 36 में से इन 11 को हटा दे कितने बच गे भाई सुधानशू बावू, ये बावू 36 में से 11 को हटा दे कितने बच गे बावू, 325 हम क्या लिख रहे हैं, 25 by 36 क्लियर है भाई है मैं बता रहा था कि अगर डाइस को थो कर रहे हैं, पहली पर भी 6 नहीं चाहिए दूसरे पर भी 6 नहीं चाहिए, 0 सिकस चाहिए तो पहले पर 6 ना आना डाइस को फेकोगे, 6 आने की probability 5 by 6 होती है इंटू, दूसरे पर भी 6 नहीं चाहिए 5 by 6, तो 5 by 6 इंटू 5 by 6 विल भी 25 by 36 ये समझे की नहीं समझे भाई बोलो भाई, सही है की नहीं है बोलो बोलो यस सर, ऐसे ही बच्चे P x equal to 1 P x equal to 1 मतलब हमें कितने 6 मिले, जो 2 बार थो किया था, किसी 1 पर 6 मिला है किसी 1 पर 6 मिलने का मतलब 6 and no 6 या या no 6 and 6 बोलो भाई, मानते को नहीं मानते हो 6 and no 6 या फिर, no 6 and 6 तो देख सकते हैं से कितने कैसे होते हैं किसी 1 पर 6 जीए तो 1, 2, 3, 4, 5 ये नहीं चलेगा 6, 7, 8, 9, 10 10 के 10 by 36 न 5 इन टेन 10, 10, 10, 10, 10 10 विटा 10, 10, 10, 10, 10 1, 2, 3, 4, 5 इन 5 केसिस में 6 पहले नमबर पे हैं और इन 5 केसिस में 6 दूसरे नमबर पे हैं 10 नहीं हो गए बोलो भाई, सही है बिलकुल ये भी मल्टिप्लिकेशन से हो जाएगा पहले पेची ही 6 1 by 6 दूसरे पेची ही 9 6 5 by 6 प्लस 9 6 6 5 by 36 5 by 36 बोल बढ़े सही है की नहीं है बच्चे जो बच्चा मारा 5 by 36 बोल रहा है हर्ष बर्दन क्लियर है बिटा हर्ष बर्दन बढ़े आगे बढ़े ऐसी ही P X इकोल टू 2 हमें दोनों ही थ्रोप बेटा दिल से आ गया है यही तो चाहिए दिल से सुनना जरूरी है बेटा है ना दिमाग तो लोगा थोड़ा चलता नहीं इतना दिल से सोचो फिर हाँ कहीं सिर्थ सोचो भाई आजी चलो ठीक है यह सही है आप ठीक है ना ओके बढ़े ओके ओके सरा फिर दिल से आप दिल से बोल फिर आएंगे अरे दिल से बोलता हूं मैं तो यार मैं तो दिल से ही होता हूँ भाई आजी एक सिक्टो टू जो दो बाल डाइस को थ्रो किया दोनों ही थ्रो पे 6 चाहिए पहले पर 6 चाहिए दूसरे पर 6 चाहिए पहले पे 6 आना 1 by 6 दूसरे 5 आना 1 by 6 यह बन जागा 1 by 36 बॉलो मेरे बच्चों ये ठीक है की नहीं है 1 by 36 ये ठीक है की नहीं है तो बच्चे अब मेरे को ये बात बताओ ये हटा देता हूं यार हमने x लिखा हमने उस x की probability भी लिखी x था 0, 1 and 2 0 पे probability थी 25 by 36 10 by 36 and 1 by 36 बोलो भाई ऐसी था ना जड़ा इनका total करके देखना है भाई total करो इसका गड़ा 1 आ रहा की नहीं आ रहा है 1 आ रहा है अरे बिटा क्या बात है यार आजी so total भी आ गया ये बेलकुल बिटा probability distribution table बच्चे मैंने आप से बोला था की x equal to 1 x का मतलब था number of 6s when dice वस रौण twice जब dice को दो बार पीका गया था तो हमें 6 कितनी बार मिलना चीये एक बार मिलना चीये तो इसका मलब क्या है या तो पेहले वाले पह थो पर 6 मिला होगा दूसरे पर नहीं मिला होगा या पहले पर 6 नहीं मिला होगा, दूसर बे 6 मिला होगा, क्यों भाई, ये ठीक है कि निया है, yes, no, शुबराम क्या बिटा अपका, आकाश, बहुत बड़े बिटा, शाबाश, ओके, so, ये बन गया, बोल ये अश, हाँ, बिलकुल, ठीक है, हाँ, बिलकुल, बिलकुल, हाँ, ठीक है, में चले, एक्सक्लोसिब भी होगे, बिलकुल, ठीक है, बच्चे, क्या ये probability distribution table बनाने में आप लोग को कोई दिक्कत हुई है, ये बताओ जरा, yes, no, क्या probability distribution table बनाने में आप लोग को कोई दिक्कत हुई है, no, sir, a coin, is tossed thrice, make probability distribution table of number of heads, कोईशन, यहां से सुनना भी डफ, अभी इस कोईशन में मैंने mean, variance, standard deviation भी पूछा था, यहां पर अभी मैंने निकाला नहीं, बताओंगा थोड़ दिर में, थोड़ सा वेट करना उसके लिए, a coin is tossed thrice, make probability distribution table of number of heads, सिक्के को बच्चो तीन बार उछाला गया, सिक्के को हमने तीन बार थ्रो किया, पहले सिक्के बे भी कुछ आएगा, दूसरे भी कुछ आएगा, तीसरे भी कुछ आएगा, इसने बोला probability को distribute करो, यानि on the basis of number of heads, बच्चे number of heads इसने यहाँ पर बोल दिया है, यानि इस आधार पर बिटा आप लोगों को probability करनी है distribute, यानि कि अगर मैं आप से पूछू कि इस question में random variable क्या है, random variable x, तो आप बोलेंगे number of heads, और number of heads, जब coin to 3 बार throw किया जाएं, तो number of heads क्या क्या हो सकते हैं, जल्ली से comment करके बताइए, number of heads क्या क्या हो सकते हैं, 0, ओके आकाश, ठीक है, 0, 1, 2, बेड़ा, अक्षिस साहा, बेड़ा 0, 1, 2 बोल रहा है, 3 बार हमने throw किया dice को, thrice बोला है ना, 3 बार, बता कितने head मिल गए, बाई, कितने head मिल गए, 3 मिल गए, बता बाई, अब कितने head मिले, आप बोलेंगे sir, 2 head मिले है, अब बोलो, अब बोलें sir, 1 मिला है, और अब, आप sir, आप 1 भी नहीं मिला, तो heads की जो संक्या है, वो 0, 1, 2, and 3 हो सकती है, 0.2 and 3 अब एक ही करके आपने इनकी probability निगालनी है पहले x equal to 0 x equal to 0 का मुलब क्या है कि जब dice को 3 बार throw किया था तो उस पे हमें 0 heads मिले head एक बार भी नहीं मिला एक बार भी head नहीं मिला 0 head मिलना मुलब 3 बार हमको tail मिला है तो dice को 3 बार throw करते हैं तो total आपको मालू है 8 outcomes होते हैं और ttt उसमें से capable एक ही बार आता है multiplication theorem लगाओगे तो 1 by 2, 1 by 2, 1 by 2 करके आपका answer 1 by 8 आजाएगा यश सही है की नहीं है x equal to 1 guys x equal to 1 हमें 3 throw में सिर्फ 1 पर ही head मिला हमें सिर्फ 1 पर ही head मिला है अब ज़रा समझो यहाँ पर combination बनाने पड़ जाएंगे 1 पर head मिलने का मिला या तो htt हो सकता है या tht हो सकता है या फिर tth हो सकता है बोलो भई क्या इसके लाब और की possibility है बोलो ड़ा आप बोलेंगे सिर्फ यह तीन ही case बन रहे है इसका अंसर आजाएगा 3 by 8 1 by 8 1 by 8 1 by 8 यह बन गा 3 by 8 ऐसे ही x equal to 2 यहाँ पर हमें चीए 2 head 2 head में बिटा यहाँ पर हमारे आजाएगा h h t h t h t h h this is also 3 by 8 then last x equal to 3 x equal to 3 यहाँ पर तीनों पर head चीए तीनों पर head तो यह तो एक ही case बनेगा बटा इसमें c बन जाएगा हमाना 1 by 8 बोलो बटा यह बात आप लोगों समझ में आ रही की नहीं आ रही है yes, no अंजली कुमारी समझ में है बिटा अंजली कुमारी yes, sir 0, 1, 2, 3 1 by 8 3 by 8 3 by 8 1 by 8 total है इसका 1 कोई दिख्या तो इसमें वैभब पर टारी करसर 1 and 2 वाल नहीं आया बिटा वैभब समझ रहा बात को वैभब, एक बार mic वान को लो एक बार वैभब बिटा, x equal to 1 में बोल रहा हूं हमने coin को 3 बार throw किया ना दोस्त हमने coin को 3 बार throw किया है head सिर्फ आपको एक में चीए बता भई, इस पर head आजए बागी दो पर टेल आजा, यह possible है कि नहीं है क्या यह समभब है और यह टोटल आठ possibility है favorable एक, दो, तीन ही है 3 बाई है x equal to 2 में दो head चीए थे तो hht हो सकता है, hth हो सकता है 2 head दे इन ही 3 cases में बनते है क्यों दोस्त बच्चों यह हमारी बंच्चो के probability distribution table mean variance mode अभी थोड़ देर में सीखते हैं अभी mean middle mode okay, quotient करते है चीज a dice is thrown twice फिर से dice लियाते हैं आपर, ठीक है बच्चों dice लियाते हैं फिर से sir mean वाला delete है, हाँ वो slaves में नहीं है वो slaves में नहीं है but में भी बताऊंगा फिर भी, चिंता मत करो a dice is thrown twice let x denote the sum of the number sum of the number obtained on two dice okay make probability distribution of random variable x eight dice को throw किया जाता है दो बार अभी तक पिछले question में x नाम की चीज कोई directly बोली नहीं है, question में इस बार अब खुद ही बोल जा कि x का मतलब यह है पहले अप तरी directly नहीं बोला थी, पहले indirectly नहीं बोला गया था, but अप directly दे दिया है कि x का डिरोट करता है sum of two numbers याना की हमने डाइस को थ्रोग किया है दो डाइस को थ्रोग किया है यश पहली डाइस पे भी कोई number आएगा दूसरी पे भी कोई number आएगा मानले पहली पे आया one और दूसरी पे भी आया one इन दोनों को प्लस करना पड़ेगा बिटा इन दोनों को प्लस करके क्या आएगा two यह x है मानले यहाँ पर आया two यहाँ पर आया one sum three हो था ऐसी sum क्या four भी हो सकता है बच्चो यह summation कितने तक जाएगा यह summation maximum कितने तक जाएगा बटाए 36 36 नहीं जाएगा 36 नहीं होगा 36 नहीं होगा 36 नहीं होगा इस पर भी six आ गया उस पर भी six आ गया थिक है तो 12 हो जागा रोमी नहीं अकर इस पर 18 आ गया और उस पर 18 आ गया तब पक्की वाद है न पेपर में तु लिखके आ रहा 36 नहीं भरोसा नहीं होगा फिर कोई यह अगले पेच पर करते हैं थोड़ा इसको तरीके से करेंगे एक्स अरे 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 प्रोड़िड़िशन रहान है एक्स का प्रोड़िशन रहान है और क्या जानना चाहता है है भाई शायद अब थोड़ा से पर टाइम पास कर रहा हूं जा बात कर दी जा बात कर दी अब थोड़ा सा में टाइम बस कर रहा हूं बाप रे अब बात दी पर अचले है मैंने गलत बना दिया फिर यहां पर भाई डारेट बना रे टेबल क्या चीज और क्वसना ना जी जरूर नहीं है तो तुमारे लिए भाई अब ही सिंगला मेरा भाई एक्स का मतलब क्या था सम अब दी नंबर्स ऑप्तेंड ऑन टो डाइस ठीक है मेक प्रोबैबिटी डिस्टिपिशन ऑफ रेंडम वेरेबल एक्स बोलतो दिया कुशिन में अब मेरी बास हो डाइस पर कभी वन तो आएगा नहीं यह मैंने गलत बना दिया भाई ठीक है दोनों डाइस का सम कभी वन तो हो नहीं सकता शुरुवाती कहां से होगी शुरुवाती टू से होगी ना तो भाई यह मैंने गलत बना दिया था ठीक है दोस्ति उसके लिएम उसके लिएम माफी चाहते है अब लो भाई अब बता समेचन टू का बात है जब पहली पर भी वन आए और दूसरी पर भी वन आए यह बात है तो थर्टी सिक्स में से सिर्फ एक यही ऐलिमेंट है यह यह ठीक है समेचन थ्री का बात है टू पाई थर्टी सिक्स लिखते है फोर कब आएगा वन थ्री थ्री थर्टी सिक्स यह बढ़ता जा रहा है सुधान्चू अगले में क्या आएगा सुधान्चू पक्की बात है देख ले बात में मना मत करती हो अगले में क्या आएगा बात बेड़े बेटा साबास पेटा हमरा नाम रोशन करती हो तह में यह मत बूल बटा प्लीज यह ऐसे क्रेडिट बड़ा इन गलत चीज़ों के क्रेडिट मत देगा मुझे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाइप मा थड़े सीज आएगा है यहाँ पे ठीक है लालू वे याद थ्री सिक्स, पूर फाइव, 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 सिक्स, त्री भाई देख, आज कुछ नए बच्चों ने भी जॉइन कर रखा है, अब तो उनकी पहली गलास है, तो तू न, यह मत बुलकि आप से सीखा है, ठीक है भाई ओके, तो यह हो गया कितना, फोर सिख, शाबाज बिटा फाइव, सिक्स, सिक्स, फाइव, अरे लड़के क्या बात है, सब को जोड के जरह पता न, चेकर के बना रहा है कि नहीं आ रहा है वैभव, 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 कटारिया, किसके पीछे करूँ वो पोच्छरा बटा दू, कोई रूल नहीं है भाई, इसको गिन रहे हैं हम लोग, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, उसको देकर लिखा है मैंने, और कोई रूल नहीं है तुका नहीं है, यह लिखना पड़ेगा तेर को यार, तुका, नहीं बिना देखने लगाएगा बटा तो, ठीक है, अगर लगाना ही हो ना तो रट के चले जाओ कि यह एक से छे तक जाओंगा तो फिर उल्टा होंगा, ठीक है, संकर्ट मोचन कब से 21 तारीक से चुरू करूंगा भाएगा, 21 तारीक से, क्या दिया है, इस कोशिन को, ठीक है, यह भी ठीक है, ओके, यह समझ में आगया, बड़े आगये बड़े, बैग है, रेड़ बॉल है, तीन, ब्लैक बॉल है, चार, तू बॉल्स आर द्राउन, वन बाई वन, विदाउट रप्लेस्मेंट, कोशिन दिखरा भी सबको, बैग में तीन लाल रंकी गेंदे है, चार काले रंकी गेंदे है, कुल मिला के, सेवन बॉल्स बैक के अंदर है, कहता कि, दो गेंदो को निकालो, वो भी वन बाई वन और वन निकाला जाता है, विदाउट रिप्लेस्मेंट, विदाउट रिप्लेस्मेंट वोले तो, बॉल निकाली, तो उसको द्वारा अंदर मत डाल दैनो, साइड में रख दो, यह है without replacement, यह आपको मालूम है भाई, पहले अब तक हमने यही पढ़ा है, 11 में यही पढ़ा है, करब probability distribution, probability को बाटना है, किस आधार पर, on the basis of number of black balls, याद रखिए, random variable हमेशा कोई number हुआ करेगा, number of black balls, तो random variable इस question में क्या है, random variable को x से represent करते है, number of black balls, आप लोगों से मेरा सवाल है, message में जवाब देना है, x की क्या क्या values, message में जवाब देना है, x की क्या क्या values हो सकती है, X की क्या-क्य values हो सकती है जो दो गेंदे आप निकालोगे पहली गेंद निकालोगे फिर दूसरी गेंद निकालोगे या तो एक भी black नहीं निकलेगी 0 black box पहली भी red निकली दूसरी भी red निकली या तो कोई एक ही black निकलेगी या फिर दोनों की दोनों ब्लैक निकल जाएंगे मेरे खाल से इसमें किसी को दिक्कत नहीं है क्या इसमें किसी को प्रॉब्लम में बचो X किसी को भी दिक्कत नहीं बटा सकते हैं हम लो शिवेन, yes sir, no sir अब बेटा, अब यहाँ पे बात करनी है X equal to 0 X equal to 0 It means 0 black balls 0 black balls 0 black balls, एक भी black ball नहीं चीए ना तो पहले चीए ना बाद में चीए यानि पहरी भी red निकली होगी दूसरी भी red निकली होगी इस बात को मानते हो भाई पहली भी red, दूसरी भी red multiplication ठोरम लगनी है बचों हैं आपे अंजली करी सार एक बार repeat करते हो बिलकुल अंजली में repeat करते हैं तो हमीटा question में बोला किया है कि bag में 3 red ball है 4 black ball है 3 red, 4 black हमें 2 ball निकाल लिए bag में से 1 by 1 वो भी without replacement आपको probability को distribute करना है on the basis of number of black balls number of black ball आपके लिए यहाँ पे random variable है random variable को x से denote करते हैं और x की value या तो दोनों ही पहली ball भी और दूसरी ball भी या तो दोनों red होंगी या तो पहली red दूसरी black होगी या फिर पहली black दूसरी red होगी या फिर दोनों ही दोनों black होंगी तो इस situation में एक भी black ball निकली इन दो situation में एक black ball निकली और इस situation में दो black ball निकली तो black ball जो है वो 0, 1 और 2 हो सकती है पहले हम निकालेंगे x equal to 0 याने की एक भी black ball नहीं निकली दोनों की दोनों red ball निकली पहली red ball निकलेगी 3 बटे 7 into एक red निकल चुकी है ठीके बच्चो ये हो चुका है अब एक red क्योंकी निकल चुकी है तो अब निकालनी है दूसरी red दूसरी red याने की 2 बटे 6 तो ये बन जागा 3 दोनी 6 बटे 42 जिसे की आप 1 by 7 भी लिख सकते हो yes या no वेब भाई जैसे यहाँ आप देख रहे हैं ये दोनों चीज़े आप उसमें जुड़ी भी है तो जब भी इनकी probability find करनी होगी तो situation में क्या करना है हमने इसकी probability निकालनी है into इसकी probability निकालनी है यही हमारी multiplication जो रहा है यही चीज़ मैंने यहाँ पर करा भी है अगरा सोचो इस bag के अंदर 3 red wall थी और total 7 walls थी तो red wall निकलने की जो probability वो क्या हो जाएगे 3 by 7 अब जब क्योंकि एक red निकल चुकी है तो अब red यहाँ पर 3 नहीं बची होगी अब red इसके अंदर 2 बची होगी तो दूसरी भी red होनी चीज़े इसलिए 2 by 6 ठीक है भाई अब बात करते हैं x equal to 1 x equal to 1 number of black ball एक होनी चीज़े एक black ball अब वो एक black ball या तो पहली red दूसरी black होगी या पहली black दूसरी red होगी अब देखिए red है हमारे पास 3 total है कितनी 7 into black black हमारे पास 4 है पर total ball अब 7 नहीं है एक red पहले निकल चुकी है तो total ball बची होगी 6 या ये ठीक है पहली black पहली black black है 4 total है 7 into अब black निकल की दूसरी चीज़े red red है 3 so 4 थी है 12 बेटे 22 और 12 बेटे 22 ये ठीक है then x equal to 2 जो number of black ball है वो दो होनी चीज़े यानि दो black ball पहली भी black दूसरी भी black पहली भी black दूसरी भी black पहली black probability 4 upon 7 जब एक black निकल की अब दूसरी black black अब 4 नहीं बची अब बची है 3 अपान में 6 चेल नहीं 12 बोलो भाई कोई दिख्या था इस पे x px कितना था है 1 by 7 4 by 7 बोलो बड़ा ये ठीक है चेक करके देखलो आंसर अमारा एड करके वनाना चीज़े अच्छो सो ये हमारा हो जाता है भाई आगे बढ़ा जाए आंसर नहीं 12 1 झाल झाल Okay, guys, so guys, two numbers are selected, two numbers are selected from first five positive integers. जैसे क्या बोलते हैं, सिंगला, अंकुष सत्थिजा ऐसा कभी भी नहीं होता, एक साथ निकालते हैं, एक साथ नहीं होता कभी भी, एक के बाद एक ही हुआ करेंगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, इन पांच में से ना, मैंने अपने माइड में दो नंबर सोच रखें, अगर तुने उन दो प्रशनों के सही जवाब दी ना, बिटा, तो तुझे इनाम मिलेगा, तुने उन दो नंबरों को select कर, तुने उन दो नंबरों को select कर लिया ना, जो मैंने अपने माइड में सोच रखें हैं, तो तुझे कुछ इनाम मिलने वाला है, ठीक है, बता उन दो नंबर कौन से, दो नंबर select करने हैं, ठीक है, ठीक है, बिटा, सुमित इन पांच में से select करना है, पांच में से, यश वो दो नमर कौन से हो सकते हैं जो मैंने अपने मैंने में सोच रखे है अक्षे साहा करें बोलना कौन से हैं पूछ रहूँ है तुमसे और अक्षे साहा करें 4 and 5 ठीक है समित को क्या लग रहा है 1 and 2 कटारिया तेरे को लग रहा बड़ा कुछ कटारिया वो दो नमर क्या होने चीज़ एं कोई जुवारी बेढ़ा या आप जो नमर अगठा है कोई है तो नहीं हापे अब जुवारी हो कोई हो सट्टा बच्चे आपे चलो यहाँ बच्चे है कोई मतका वाला तो निन्यकों होगा बाइ, मैंने को नंबर सोच रगये था, एक नंबर सोच रगया था, एक नंबर सोच रगया था, पाइव, बहुत बढ़ीया, बहुत सही बोला तुने, तो सही जिवाब, जो है, अब देखो, ऐसा है न, RTV ने बोला, RTV फाइव एन फोर बोला न तुने? और यह और हमारे अक्षिस रहा ने बोला 4 & 5 मैंने आपसे कोई दो डिजिट्स यहां पर सेलेट करने के लिए बोले थे कोई दो नंबर यहां पर सेलेट करने के लिए बोले थे क्या दोनों को इनाम मिलना चाहिए या किसी एक को इनाम मिलना चाहिए किसको 4 & 5 वाले को ना दू आर्टीव भाई तुझे इनाम दू की ना दू बिटा जो आपको ठीक लेगा अवे लड़ो भाई नाम लो यार किसी बात कर रहे हो भाई विड़ा 5 & 4 & 4 & 5 दोनों को ही मिलेगा भाई लॉट्री का जो है लॉट्री इस नंबर पे भी थी और इस वाले नंबर पे भी थी जो 4 सेलेट कर लेगा किसने 4 सोचा पहले फिर वादम 5 सो हिखता कि एक उडर में है भाई कोई 2 डिजिट का नंबर है पहले 5 मेंसे पहली 5 जो हमारे पांस से 12345 इनसे आपको कोई 2 डिजिट का कोई नंबर बनाना है तो उस situation में 45 एक अलग number हो जाता और 54 एक अलग number हो जाता इस बात को मानते हो कि नहीं मानते हो तो यहाँ पर एक प्रकार से देखा जाए order यहाँ पर important नहीं है भाई इस बात को मानते हो order यहाँ पर important नहीं है अब देखो बात अगर करी जाए combinations की हमारे हमें अगर दो डिजिट्स सेलेक्ट करनी है तो जो सेलेक्शन है हमारे पास जो हमारी यहां पर पॉसिबिलिटीज है सेंपल स्पेस जो हमारा बनेगा वो क्या बनेगा पहले नहीं वन एंड टू यह दो नमबर हो सकते है भाई यस या नो वन एंड ट्री वन एंड फोर वन एंड पाई ऐसी माल लो मैं टू सेलेट कर लिता हूं क्या टू एंड वन द्वारा लिखेना चाहिए बच्छो मुझे तो थ्री लिख सेंटा हूं टू एंड फोर लिख सेंटा हूं टू एंड वाइग सकते हूं 2 and 6 लिख सकते, अले 6 तो ही नहीं, 6 तो ही नहीं, तो 3 and 2 भी आ चुका है गार, 3 and 4 लिख ले, 3 and 5, फिर और क्या जाएगा, तो अरे भाई, दो नमबर सेलेट करने थे, सेम नमबर थोड़ी सेलेट करेगा, ठीक है, so 3, 5 हो जाएगा, 3, 4 हो जाएगा, ऐसी 4 and 5, क्या इसके ला क्या इसके लाब, इसके लाब और कोई possibility नहीं बन रही है, हाँ, save नमबर नहीं लिए ना बटा, तो यहाँ तक कोई दिक करने है मेरे कहल से, अब देखिए, इस question में x का मतलब क्या था, x denotes smaller of two number selected, जो दो number हमने सेलेट किये हैं ना बच्चों, smaller of two selected number, देखो definition को देखिए, बता, one और two में smaller कौन है बच्चों, one और three में one, one और four में one, one और five में one, two और three में, two और four, यहां फिर सब में two है, फिर three, फिर four, इस बाद को बांगते हो, अगर मैं बुलता smaller नहीं है, larger, तो larger यहां पर आ जाए, तब one नहीं आएगा, two, three, four, and five आ जाएगे, तभी हमारे x की values होंगी, बांगते हो, तो बात अगर करिए है probability की, x, x के आउस बतार two, three, four, and five, outcomes, और यहां लिकले लेते हैं उसकी probability, तो two कब-कब बढ़ा है, एक one, two में, क्या इसके लाब और कहीं में बढ़ा है पिटे, one by fifteen, one by ten लिखता हूँ, one by ten, एक, दो, तीन, चार, पांच, वे साथ, आट, नौ, दस, ऐसी, three कब-कब बढ़ा है बच्छों, एक तो one, three में, दूसरा, two, three में, one and three, two and three, यहां two by ten आ जाएगा, then four कब-कब बढ़ा है, one and four, two and four, three and four, यहां three by ten आ जाएगा, five, one and five, two and five, three and five, four and five, जड़ा सब को प्लस करके देख लो, वहां one आ रहे है, को दिक्केत वाली बाग, आगे बढ़ा जाए, आंसर तब यह चीन जाता ना, तब उल्टा हो जाता मेरे खाल जास में, बोल बटा, वाट इस दे प्रोबाइबिटी उप सेलेक्टिंग टू नमबर्स, देख, देख, तूने कोशिन ही तेरे गलत है बीटा, अरितरो, तूने कोशिन पे पहले बोला, कि फर्स्ट फाइब में से दो नमबर्स सेलेक्ट करना है, फिर तू बोल रहा है कि वट इस दे प्रोबाइबिटी ऑफ सेलेक्टिंग टू नमबर्स फॉम फर्स्ट फाइब नमबर्स, तो वो तो करी रहा कोशिन में तो, नमबर तो उसी चीज की पूच रहा है मैं तेरसे बोल रहा हूं कि हिंदी में ठीक है पहले 6 नमबर में से मैंने कोई 1 नमबर सलेट करना है ठीक है अब probability बताओ कि मैंने पहले 6 में से 1 नमबर सलेट किया है अब बता ये question कहाँ सथीख कि अन्हेरा तो ने मैं ना बोला मैं 6 मैं से एक नमबर कर रहा हूँ आप अब प्रॉयर्यबिटी कर रहा हूँ मैं 6 में रहा हूँ यह क्या बाद भी भाई संहेहिं नहीं होगी दो तहरे भी दो कोशन भाई है जातर समझेंगे सभी ब 되면 पर फिस्ट जो हमें 50 है कोशिंग क्लियर है सबको प्रोबैबिटी डिस्टिबिशिन टेबल अल्लेटी है यहाँ पर दे दी गई है करेगी पताओ के क्या होना चाहिए तो तुम्हें मालूप होना चाहिए इनमें कोई भी प्रोबैबिटी डिस्टिब नहीं होने चाहिए यह बाद धान रखना जीरो हो सकती है नेगिटिब नहीं होने चाहिए और इन सब को जब प्लस किया जाएगा तो प्लस करके क्या आएगा इन सब को जब मैं प्लस करूँगा बिल्कुल ये कोल्टो हमारा रहा करेगा वन प्लस करो तीन दो पांच छे सेवन क्या आ रहा है और के के बलू कितने है आगे मेरी खालच इसमें दिक्कत नहीं किसी को श्रिवेन आयुशी समेथ हाँ और कुछ भी यहां अब यहां पर कुछ भी हो रहा है कुछ भी मदल के दे तो क्या दिक्कत है ठीक है याद रखो उपर एक्स यहां एक्स में तो कुछ भी आ सकता है नेगेटिव पॉस्टिव पॉइंट कुछ भी चलेगा था बैट यहां प्रोबैबिटी उसकी नेगेटिव नहीं होने चाहिए ठीक है प्रोबैटी के नहीं होने चाहिए कहां मानेस आगिया तो यहां पर अगर यहां मानेस आगिया बच्चों तो समझ जाओ कि प्रोबैबिटी डिस्टिपिशन टेबल जिसने भी बना के देर की उसने गलत बनाई है प्रोबैबिटी नेगेटिव कहा होगी तो सब को प्लस करके उस सिच्वेशन में फिर वन आना चाहिए ठीक है असा पॉस्टिब हो जाएंगे हाँ हाँ यह 10 तो आप सीधा फाइब सी टू लगा लो पहले पात में से दो नमर सेलेट करने थे तो टैन आए जागा न तो टोटल आउटकम्स तो आप कैसे ने कर जाएंगे बट हाँ आउटकम्स के लिए आपको यह बनाना नहीं पड़ेगा फिर यह देखने हाँ ठीक है सेंबल स्पेस पुरा बना लो बना सकते हो तो बिलकुर सही बना रहे हो आप नहीं है कर डूिएो प्योसके का। झार में टो बनाना सकते हो नहीं है अधогन्स कर दो आपके कर दो आप दो कर दो हागा पका ही बना हाँ कर दो नहीं है यह आपकी यह वाला कुशिन आपके इंसियाटी में नहीं है और यह बहुत इंपोर्डेंट नहीं है probability distribution है बच्छो x की जगह 0 भी रख सकते हो 1 भी रख सकते हो 2 भी चलेगा 3 भी चलेगा 4 भी लिख सकते हो 5, 6, 7 भी लिख सकते हो negative minus 1, minus 2, minus 3 भी लिख सकते हो लेकिन उन सब पर probability क्या है 0 तो उसको लिखने के जरूत नहीं है इन सब को plus करके 1 लिख दो यह स्टब ठीक है yes, no कौन तो सर्फेस कभी भी नहीं आएगा बस यही है बस आपको परिशान करने के लिख दिया कि कोई probability distribution है भाई जिसमें x की value कुछ भी हो सकती है अगर 0 हुई, 1 वी, 2 वी, 3 वी, 4 वी तब तो तो तुमारी probability इतनी इतनी होगी लेकिन इसके अलावा तो अगर x की कोई और value बोलोगे तो probability 0 होगी यह परिशान करने के लिख दिया वससे और कोई ने पर ठीक है अब x equal to 0 पर answer है k x equal to 1 पर answer है kx बड़ x की जगे पर 1 पुट करोगे x equal to 2 पर भी answer kx है बड़ x की जगह पर 2 पुट करोगे x equal to 3 पर answer 2 kx है 2 k x की जगह पर 3 पुट करोगे ऐसी x की जगह पर 4 पुट करोगे और इन सब को प्लस करके आंसर आएगा 1 चार दुनी 8, 6, 14, 2, 16, 17, 18 18 k equal to 1 और k की value आजाएगी 1 by 18 यहाँ पर तुमसे पूछ सकता की find बताव probability of x equal to 3 कितना है अब यह पूछ लिया तुमसे तो x equal to 3 पर आंसर क्या था 2 k x और अगर 2 k x x अमाले 3 है कि 6 k हो जाएगा और k की value है 1 by 18 बता भाई समझा की ने समझा बचो पूरी exercise 13.4 तुमारे हवाले है बहुत सारे questions तुमसे नहीं होंगे और और अभी नहीं करने चलो बता तो चलो सीख लो वह भी सीख लो mean अगर बोले mean को हम expectation के नाम से भी जानेंगे expectation की spelling क्या होती है ठीक है इसको सही लिए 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 लिखने में दिक्कत हो जाती है तुमको नहीं होती है मेर को हो जाती है e x तो formula है p x की multiply कर लो x के साथ और इसका कर लो summation और short वलब p x और उसका summation बस यह है formula जैसे अभी बिलकुर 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 जैसे यह हमाले p है ना बचो और यह x है तो p की multiply x के साथ कर लो p की multiply x के साथ कर लो 0 into this 1 into 10 by 36 2 into 1 by 36 सबका ज़र प्लस करो भाई सबको add करो add करो सबको किना 12 by 36 बनना है 1 by 3 मुझसे बोले की expectation क्या है यानि e x क्या है तो आप बोले कि सिग्मा एक्स पी एक्स और सिग्मा एक्स पी एक्स एक्स पी एक्स की add करके सबको कितना आया 1 by 3 यह न एक प्रकार से जैसे आप लोगों ने बच्चो मीन निकालना सीखा है न यही तो करते हो सिग्मा एक्स की मुटिप्लाई एक्स से करके उसको सिग्मा एक्स से डिवाइड कर देते हो मीन ऐसी निकलता है सही है? डिस्क्रीट सीरीज में तो यह आपके लिए एक्स है और यह जो है यह आपके लिए एक्स है एक्स की मुल्टिप्लाई एक्स से कर रहे हो जोड के कितना आया? आपने बुला 1 by 3 आया अपउन है फ्रिक्वेंसी का टूटल इनको जोड के कितना है? 1 आया इसलिए ही बेटा हमने वहाँ पे सिर्फ अपॉन में वह नहीं लिखा सिर्फ भाप पी एक्स नहीं लिखा तो अब यह जो चीज है ना यह सब स्टैट्स में आएगा भाई पूरा आपका जो आपके C.A.Foundation है नो आपको सिर्फ यह चीज देखने उदर देखने को मिलने वाली है जो हमारे फिलाल यह हमारे इस पे नहीं है भाई ठीक है? और इसका बस आपको इतना ही करना है और वो भी स्लेबर से अठा दिया गया है यह है मील यह है मील ऐसे ही नेक्स आता है variance यहाँ पर फॉर्मला है जैसे यह e x यह था न सिग्मा पी एक्स इस पर फॉर्मला है e x स्क्वेर से मानस कर लो e x का होल स्क्वेर मतलब e x स्क्वेर x स्क्वेर का एक्स्वेक्टेशन e x स्क्वेर p x x का एक्स्वेक्टेशन x p x यह फॉर्मला बच्चे आपको क्लास 11 में याद आ रहा होगा variance ऐसी निकलते थे sigma x स्क्वेर sigma f x स्क्वेर upon में n रहता था sigma f x upon में n पूरे का whole स्क्वेर रहता था सुनना बचो जब मैं लिखता हूँ na e x तो इसका मतलब है x की multiply p x से करनी है जब मैं लिखता हूँ e x square तो इसका मतलब है x square की multiply p x से करनी है अगर मालनों मैंने कभी लिखता हूँ e x का cube इसका मतलब x cube की multiply p x से करनी है फिर उसका summation करना है मैं कभी लिखता हूँ e 2 x जिसका मतलब क्या है 2 x की multiply p x से करनी है और उसका summation करना है ठीक है तो फिलाल इसकी ज़र्वत हलगी पड़ेगी नहीं observation जो है वो mean से कितने division पे है average average division हाँ वो भी योई है standard division variance का square root है ठीक है ना यह expectation हो गया अब मैं बात करता हूँ अब हम बात करते है क्या बोलते है variance की तो variance के लिए formula था e x square minus e x का whole square मतलब sigma x square p x sigma x p x अब देखो यह तो तुमने अल्रेटी निकाल रखा है 1 by 3 का square इसको निकालना पड़ेगा तो यह क्या था? यह था x p x एक नया column बना लो x square p x बच्चे यह जो x है x इस x की multiply इस x p x के साथ कर दो x की multiply उस x से कर दो तो x square p x बन जाएगा 0 x 0 1 x 10 by 36 2 x 2 by 36 10 और 4, 14 बट्टे में 36 4 x 36 minus 1 by 9 10 by 36 बोल बड़ा, कोई दिख्यत वाली बात है और मैं बोलतो standard deviation, तो इसकी value निकाल दो, जो भी answer आगा point में, वही आपका क्या है, standard deviation है, ऐसी ही हमने ये question किया था, तो मैं बोलतो x की multiply px से कर लो, 0 into 1 by 8, 1 into 3 by 8, 2 into 3 by 8, 3 into 1 by 8, सब को plus करो, 6, 3, 9, 2, 12, 12 by 8, 1.5 आजागा, mean बोलो या expectation बोलो, दोनों चीज़े same है, ex form ला क्या है, sigma x px, x px का submission आपने निकाल दिया, 1.5, यह बाए ठीक है बच्चो, अब आलको, यह ठीक है, अब, अब x square px, इस x की multiply उस x से कर लो, 0 into 0, 1 into 3 by 8, 2 into 6 by 8, 3 into 3 by 8, केला बनेगा, 12, 21, 24, केला आगा 3, हमें चीज़े ना, variance, so formula is sigma x square px, minus sigma x px, पूरे कपने होल square, x square px निकला तीन, और x px 1.5 का square, so 3 minus 2.25 will be 0.75, और सिम अब लो, standard deviation, बोलो डा आज की क्लास सफल मानी जाए भाई